इस वीडियो में आप जिस पुस्तक के वारे में सुनेंगे उसका नाम है लासा का डॉक्टर, डॉक्टर फ्रॉम लासा, मूल लिखक है, टी लोपसांग रमपा, हिंदी रुपांतरन करता है, डॉक्टर वेद प्रकास गुपता जी इसे निसुल्क वितरन के लिए लिखा गया है, सुधकारियों के लिए, अगर आप इसे प्राप्त करना चाहते हैं, तो प्राप्ती स्थल भी दिया गया है, यहां पे वेबसाइट भी दिया गया है, इमेल आइडी भी दिया गया है, अगर आप एक बार में पूरी पुस्तक नहीं सुनना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन में मैंने पार्ट वाइज टाइम लाइन का लिंक दिया है। आप वहां से पार्ट वाइज सुन सकते हैं। इस वीडियो में हम लूबसांग रंपा की दूसरी पुस्तक लाजा का डॉक्टर के बारे में सुनेंगे। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, लूबसांग रंपा की पहली पुस्तक थी तीसरी आँख, जिसे 1956 में उन्होंने प्रकासित करवाया था। तीसरी आँख पुस्तक के बारे में मैं संचिप्ट में कुछ बातें बता देता हूँ। इसकी सुरुवात ऐसे हुई, एक जवान आदमी के चिकित्स के लामा बनने और अपनी तीसरी आँख खुलवाने के लिए ऑपरेशन कराने के सफर के बारे में आत्मकत था। इसमें हमें बहुत भिख्शों के जीवन के तिब्बती तरीके की एक जलक मिलती है और उस जीवन में अंतर नहीं अध्यात में ज्यान के गहन समझ प्राप्त होती है। इस समय तक भिख्शों के जीवन अग्याद था उन गिनी चिनों लोगों के लिए भी जिनोंने वास्तों में तिबबत की यात्रा की थी और सब को जानने का दावा किया था लोब सांग रंपा चाक पोरी मठ में प्रवीश करते हैं और विद दिबती गुप्त विज्ञान का सबसे महान रहसे ही नहीं बलकि और विबहुत विश्यों के संबंध में ज्ञान प्राप्त करते हैं डिस्क्रिप्शन में मैं सभी पुस्तकों के लिंक दे दूँगा अगर आप चाहें तो उन्हें खरीद के भी पढ़ सकते हैं लासा का डॉक्टर 1959 में प्रकासित किया गया था इसमें मैं संचिप्ट में कुछ बाते बता देता हूँ बाद में हम पूरी पुस्तक सुनेंगे कहानी जारी रहती है और लोबसांग के लासा छोड़ कर चंग किंग चीन तक की यात्रा का व्रतान प्रस्तुत करती है यहां उन्होंने पश्चमी विध्यों के साथ अपनी चिकित्सा संबंधी अर्धन में प्रवधी की उन्होंने हवाई चाहज उड़ाना सीखा लेकिन जापानियों ने उन्हें बंदी बना लिया और उन्हें याद नाई दी लोबसांग ने अपना बहुत सारा सब बंदी सिविरों में आधिकारिक चिकित्सा आधिकारी की रूप में बिताया जब तक कि वे वहां से पालायन करने में सफल नहीं हुए थे लोबसांग उन गिने चुने व्यक्तियों में से एक थे जो हीरो सिमा पर पहले परमानू बं की गिरने के बाद भी जीवित बच गए थे साथ ही उन्होंने नीची कल्यान में बहतरी लाने के लिए क्रिस्टल बॉल की उप्योग का तरीका और स्वसन प्यायां सीखे तो आईए लासा का डॉक्टर पुस्तक को सुनते हैं अगर कुछ बाते आपको समझ में ना आए तो उसे रिपीट करके सुनें तो आपको समझ में आ जाएगा फिर मैं यही बात बोलूँगा कि इस पुस्तक को तिबती भासा से हिंदी में अनुवात किया गया है लासा का डॉक्टर त्यूजडे लोबसांग रंपा लेखक का प्राकथन जब मैं इंग्लैंड में था मैंने एक पुस्तक द थर्ड आई यानि तीसरी आँख लिखी थी जो सत्य है परंतु इस पर अधिधिक टीका टिपनी होई पूरे विश्व से पत्राय और उन प्राथनाओं के जवाब में मैंने यह पुस्तक डॉक्टर फ्रॉम लासा यानि लासा का डॉक्टर लिखी मेरे अनुभव जो तीसरी पुस्तक में बताये जाएंगे उस सीमा से अत्यन्त परे रही हैं जो अधिकांस वक्ती छेल सकती है अनुभव जिनकी मिसाल इतिहास में मिलना कीवल कुछ प्रक्रणों में संभव है यद पी ये इस पुस्तक जो मेरी आत्मकथा के संबंध में निरंतर्ता में लिखी जा रही है का विसे नहीं है और मैंने उन सभी परशानियों को जो पूरों में बता दी गई थी जेला दुर्भा के वश पश्मी लोगों ने मुझे कलाकृती के रूप में देखा अज्यात से आय हुए एक ऐसे नमूने के रूप में जिसको कटगरे में बंद कर दिया जाना चाहिए और अनूठे ढंग से रंग बिरंगा विकृत करके दिखाया जाना चाहिए मुझे यह सोचकर आशर्य होता है कि मेरे पुरानी येती मित्रों का क्या होगा यदि पश्मी लोग उनको पकर सके जैसा कि वे प्रैत्न कर रहे हैं नीसंदी येती को गोली मार दी जाएगी उसमें भूसा भर कर किसी अजायब घर में रख दिया जाएगा तब भी लोग तर्क करेंगे और कहेंगे कि येती जैसी कोई चीज नहीं होती मेरे लिए ये विश्वास से भी अधिक अजीब है कि पश्मी लोग दूर दर्शन में आकासिये रोकेट्स में जो चैंद्रमा के परिक्रमा कर वापस लोट सकते हैं विश्वास कर सकते हैं परन्तु येती को अज्यात फ्लाइंग सौसर्स यानि उडन तस्तरियों को या वास्तों में कोई भी अन्यवस्तो जो उनके हाथों में पकड़ी ना जा सके और जिसको वे देखने के लिए ये कैसे काम कर सकती है खीच तान कर टुकड़ों में तोड़ना दे स्रे नहीं दे सकते परन्तु अभी मेरे सामने अपने प्रारंबिक बच्पन के विस्तार को जो कि इससे पहले पूरी पुस्तक के रूप में आ चुकी है केवल कुछ प्रिस्टों में सब्मेटने का खठिन कार है मैं तिब्बत की राजधानी लासा के राजनेताओं के उच परिवारों में से एक में पैदा हुआ हूँ मेरे माता पिता कादेश की नियंतरन विवस्ता में अच्छा हाथ रहा है और चुकी मैं उच वर्ग से आता था मुझे कठोर प्रसिक्शन दिया गया ताकि ये समझा जाता था कि मैं अपना स्थान लेने के लिए उप्युक्त बन सकूँ तब जब मैं साथ साल का होता उससे पहले अपने स्थापित रिती रिवाजों के अनुसार तिब्बत के राज जोतिस से ये जानने के लिए कि मेरा भविश्य और भविश्य का रोजगार मेरे लिए ख्याल आता है परामर्श किया गया कुछ दिन पहले सुरू की गई इन तयारियों में काफी दिन गुजर गय तब एक भूज का आयोजन किया गया जिसमें अग्रणी नागरिक लासा के सभी भदर पुरुष मेरे भागे को सुनने के लिए बुलाए गये अंत में भविश कथन का वह दिन आया हमारा परीशर लोगों की भीड से भर गया जोटसी, अपनी कागजी, साजो सामान, चाटो तथा उन सब आवशक साधनों से जो उनके व्यवसाय से सम्मंदित हो सकते थे सू सजित होकर आये तब उचित समय पर जब हर आदमी उच्च अस्तरिय उत्तीजना के लिए तयार हो चुका था मुख्य भविश्यवक्ता ने अपने निसकर्शों को सुनाया दिढ़ता पुर्वक ये घोसना की गई कि मैं साथ साल की आयू में लामा मठ में प्रवीश करूँगा और मुझे पुजारी तथच कित्स किये पुजारी के रूप में प्रशिक्षन दिया जाएगा मेरे जीवन के संबंध में अनेक भविशकतन किये गए वास्तों में मेरे पूरे जीवन की रूप रेखा ही पता दी गई गंभीर दुख या बड़े अपसोस के साथ मुझे कहना पड़ा है कि उसमें जो कुछ भी कहा गया था वो सभी सत्य हुआ मैं इसे दुख कहता हूँ क्योंकि इसमें से अधिकांस, दुरभागे, परिसानिया और कस्ट रहा है और उसे कुछ सरल नहीं बनाया जा सकता जबकि ये ग्याद था कि मुझे ये सब झेलना है जब मैं साथ वर्स की आयू में था, उस रास्ते पर अकेला ही चलते हुए मैंने चाक पोरी लामा मठ में प्रवीश किया ये परखने के लिए कि मैं काफी कठोर हूँ, काफी मजबूत, उतना जितना की प्रसिक्षन के लिए आवश्चक है मुझे प्रवीश द्वार पर रखा गया, मैं इसमें सफल हुआ, तब मुझे प्रवीश के लिए स्विकार किया गया निपट अनारी नौसीख्ये से सुरुवात करते हुए, मैं सभी चर्णों से होकर गुजरा और अंत में लामा और उसके बाद एक मठाधीस बन गया, दवाएं और सल चिकित्सा मेरे विसीज पक्के विसे थे, मैंने इन्हें उत्सा के साथ पढ़ा, मुझे बृत सरीरों का अध्यन करने के लिए हर सुविधा दी गई पश्चिम में ये माना जाता है कि तिबबत के लामा सरीरों के साथ यदि इसका आस है, सरीरों को खोलने से हो तो कभी कुछ नहीं करते, इस पस्ट रूप से ये विस्वास कि तिबबत का चिकित्सकिये विज्ञान अभी आरंभि, अल्पविक्सित अवस्था में है, क्यों पाने लामा मैं मानता हूँगी, सरीर को कभी नहीं खोलते, ये उनका अपना विश्वास है, परन्तो विसीस लामाओं का एक केंद्रग भी है, मैं उनमें से एक था, जिनको ऑपरिशन करनी और सल चिकित्सा करने का प्रसिक्षन दिया गया था, ऐसे ऑपरिशन जो संभौत पश्व में विज्ञान के लोगों के बूते के बाहर हो, चलते चलते पश्व में ये भी विश्वास है कि तिब्बती चिकित्सा ये सिखाती है कि आदमियों का हर्द एक तरफ होता है, और औरतों का दूसरी तरफ, इससे अधिक हासास पल दूसरा कुछ नहीं हो सकता, कि कुछ शाट जिनका वे संदर्भ देते हैं, वे सुक्ष्म सरीरों से संबंधित है, जो अलब मामला है, तथा पि इस पुस्तक से उसका कोई संबंध नहीं है, मेरा प्रसिक्षन वास्तों में बहुत ही गहन था, चुकि मुझे केवल अपने विश्ष्ष्ट विश्यों का दवा और सल चिकित्सा मातरा का ही नहीं, बलकि सभी प्राचिन धर्म ग्रंधों का भी अध्यन करना था, क्योंकि चिकित्स की लामा होने के साथ साथ पूरी तरफ प्रसिक्षित पुजारी के रूप में स्थापित होने के लिए मुझे धार्मिक आधार पर भी सफल होना थ अता एक साथ दो साखाओं का अध्यन करना आवश्चक था, इसका अर्थ ये था कि मुझे औसत विद्यार्थी की अपेक्षा दो गुना पढ़ना पड़ा इस संबंध में मेरी प्रती किसी ने पच्छ बात नहीं किया, परंतु वास्तों में ये कोई कठोरता नहीं थी, मैंने तिब्बत के उचे इस्थानों के लिए लासा समुद्र तल से 12,000 फुट उपर है, जड़ी बूटियों को इकठा करने के लिए कई आत्राएं की, क्योंकि हमारा चिकित सिकी प्रसिक्षन जड़ी बूटियों के इलाज पर आधारित है, और चाक पोरी में हम कम से कम 6,000 प्रकार के विभिन जड़ी बूटियां सदेव भंडारित रखते थे, हम तिब्बती विश्वास करती हैं कि हम जड़ी बूटियों के इलाज में दु तिब्बत के उचे भागो वाले इस्थानों में अनेक यात्राय करने के बाद, जिनमें मैं आद्मियों को उठाने वाली पतंगों में उड़ा, जो उची उची परवत स्रेनियों में पहारों की चोटियों के उपर होकर उड़ती थी, और जिनमें से मैं मीलो मेल दूर तक फैले दिहात को देख सकता था, मैंने तिब्बत के उन इस्थानों के लिए जो अधिकांस लोगों को अनुपलब्द है, चांग तांग के उच्चितम इस्थानों के स्मर्णिय अभियान में भी भाग लिया, यहां हम अभियान में जाने वाले लोगों ने पूरी तरह से प पानी बुलबुलेदार और गर्म था और नदी की रूप में बहरा था, वहीं हमें एक बहुत बड़ा सहर भी मिला, जो छिपी हुई घाटी में गर्म हवा से आधा गर्म और दूसरा आधा जो हिमनदों की साफ बर्फ के बीच जमा हुआ धंड था, इतनी साफ बर्फ जिन इसमें से उस सहर के दूसरे आधे हिस्से को इस पश्ट देखा जा सकता था, मानों की वह स्वक्षतम जल में होकर दिख रहे हो, सहर का वभाव जहांके पूरी बर्फ पिघल चुकी थी, लगवग ठीक ठाक था, वास्तों में वर्सों ने उनके भावनाओं के साथ नर्म व निशान नहीं थी, जिससे उसके अंदर के भवन किसी भी प्रकार के नुक्सान अध्वा छरन से बचे हुए थे, हम जो हजारों हजारों साल में गुजरने वाले पहले इनसान थे, उसी गलियों में होकर गुजरे, हम अपनी इच्छानुसार उन घरों में जो ऐसा लगता कि अपने स्वामियों के लिए प्रतिक्षा कर रहे हैं, तब तक घुमे जब तक कि थोड़ा और अधिक नजदीक जाकर देखने पर अजनवी कंकालों को देखकर जडवत नहीं हो गये, हमने ये अनुभो किया कि ये एक मृतनगर था, यहां तमाम तरह कि अवकल्पनी यु का निवास रही होगी, अन्त में हमें ये सिद्ध हुआ कि हम उन लोगों के तुलना में लगभग असब या जंगली ही हैं, परन्तो मैं इस दूसरी पुस्तक में इस नगर के बारे में लिखूंगा, जब मैं पूरी तरह जवान था, मेरा एक विसिस्ट ऑपरिशन किया गय जिसे तीसरे नेत्र का खोलना कहा गया, इसमें लकड़ी की एक कड़ी, पचड़, जिसे जड़ी बूटियों की एक विसिस्ट गोल में डुबा कर रखा गया था, मेरे माथे के केंदर में होकर अंदर घुसाई गई, ताकि एक ग्रंती को उत्तेजित किया जा सके, जो मैं आसामाने रूप से अतिंदरिये ज्यान रखने वाला हो गया, मैं लोगों को उनके प्रभा मंडल के साथ देख सकता था, मानों की वे कापते वे रंगों का गजरा, जिसमें ज्वालाएं उठ रही हो, पहने हो, मैं उनके प्रभा मंडलों से उनके विचारों को भाप ल मैं पश्मी डॉक्टरों में एक यंत्र के विशे में रूची जागरत करना चाहता हूँ, जो डॉक्टरों और सल्य चिकित्सकों को आदमियों के प्रभा मंडल को वास्तविक रूप से उनके रंगों के साथ दिखा सके भी, मैं जानता हूँ कि यदि डॉक्टर और सल्य च दिखा को देखते हैं, कोई विशे सग्ये, ठीक ठीक ये बता सकेगी वास्तों में व्यक्ति किस बीमारी से पीडित है, इसके अतरिकते ये भौतिक सरीर में पहले से दिखा जाने वाला लक्षन है, क्योंकि आभा मंडल से वास्तों में करक रोग यानि कैंसर का छै रोग य इस प्रकार डॉक्टर को इन विमारियों के आकरमन की पूरुए चेताउने मिल जाती है, जिससे की डॉक्टर इन सिकायतों का और अधिक अचूप तरीके से इलाज कर सकता है, मेरे आशरे और गहरे दुख के लिए पश्चमी डॉक्टर इन सब में बिलकुल रोची नहीं उन्हें ऐसा लगता है कि ये सामान ग्यान होने के बजाए जादू जैसा कुछ है, कोई भी इंजीनियर ये जानता है कि उच्चे दाब वाले तारों में उनके चारों और एक प्रभा मंडल होता है, ठीक इसी प्रकार मनुझे सरीर का भी होता है और ये एक सामान भौतिक घ जाता हूं और वे इसे रद्द कर देती हैं, ये एक दुखवरी बात है, पर उन्तु ये समय आने पर दिख जाएगी, दुखान बात ये है कि तब तक, जब तक कि ये सामने नहीं आता, अनेक लोग पीडित होंगे और अनावश्चक रूप से मरेंगे, दलाई लामा, तिर उन्होंने निर्दिशित किया था कि मुझे हर चीज बढ़ाई जाए और सामाने जुबानी सिक्षा के अतरिक्त दूसरे अन्य तरीके से भी, जिनको यहां बताने की आवशक्ता नहीं है, हर चीज मुझे पूरी भर दी जाए, मुझे समोहित अवस्था में भी सुझाओ द बताने के लिए, अभी समय पूरी तरह पका नहीं है, अप्ती अतिंद्रिय ज्यान की सक्तियों के कारण मैं गहंतम के लिए अतधिक सहायक सिद्ध हुआ, विभिन आउसरों पर मैं लोगों के बीच कमरे में छिपा रहा, ताकि मैं किसी व्यक्ति के वास्तुएक विचारों को बता सकूँ और उसके प्रभा मंडल से उसकी नियत को जान सकूँ, यह यह देखने के लिए किया गया था कि क्या उस व्यक्ति की वानी और विचारों में में मेल है, विसी सुरूप से तब जब की वे विदेशी राज की व्यक्ति थे, जो दलाई लामा से मिलने के लिए जब जीन के सिस्ट मंडल का महान तेरह वे दलाई लामा द्वारा स्वागत किया गया, तब मैं एक छिपा हुआ प्रिक्षक था, जब अंग्रीज लोग दलाई लामा से मिलने के लिए गए तब भी मैं छिपा हुआ प्रिक्षक ही था, बात की किसी दूसरी आउसर पर उस पोसाग के कारण, जो वा आदमें पहने हुए था, मैं अपने कर्तवे से गिर गया, क्योंकि तब मैंने पहली पहली बार ही यूरोबिय पोसाग को दीखा था, प्रसिक्षन लंबा और दुसकर था, साथ साथ, पूरी रात और पूरे दिन, मंदर में होनी वाली परता था, हमारे लिए बिस्तरों की कुमलता नहीं थी, हम अकेले ही अपने कमरों में फर्स पर लुढ़क कर सोजाते थे, सिक्षक वास्तों में बहुत कठोर थे, हमें अध्यन करना परता था, सीखना परता था और हर चीज को कंठस्ट करना परता था, हमें कॉपियों पर लिखने की छूट नहीं थी, हम हर चीज को कंठस्ट करते थे, मैंने अमूर्द भौत की सम्मंधी विश्यों को भी ठीक से पढ़ा, मैंने उनमें गहराई तक प्रवीश किया, अतिंद्रिय ग्यान, सुक्ष्म सरीर से यात्रा करना, दूरान उभूती और ऐसी तमाम चीजो बिल्कुल नहीं जानता अंदर गया, ये पुराने जमाने की सबहता के खंडर हैं, जो लोग इस मृतियों से लगबख पूरी तरह बाहर हो चुके हैं, गुफा के दिवारों पर कुछ अभिलेग थे, उन चीजों के चित्रित अभिलेग जो हवा में बहती थी, चीजे जो जमीन के अंदर चलती थी, दिक्षा के दूसरी चरण में मैंने साउधानी पूर्वक संरप्षित किये गए मृत्यत्याकार सरीरों को देखा, जो 10 फुट और 15 फुट लंबे थे, मुझे मृत्यों के दूसरी और ये जानने के लिए कि वास्तों में मृत्यों नहीं होती, भ इसी लामा मट के साथ बंधा नहीं रहना चाता था, मैं घूमने फिरने के लिए और दूसरों को मदद करने के लिए स्वतंत्र जैसा कि मेरे ले भविश्य कतनों में कहा गया था, लामा होना चाता था, इसलिए मुझे स्वैम दलाई लामा द्वारा लामा की स्रीनी में इस इत्याओं को सिखाया गया, ओप्टिक्स और दूसरे सम्मंधित विशै, लेकिन अंत में वह समय आया, जब मुझे दलाई लामा द्वारा एक बार फिर बुलाया गया, और निर्दीस्त ये कह, उन्होंने मुझे कहा कि मैं तिब्बत में जितना सीख सकता था, उतना मैंने स उन्होंने मुझे बताया, मुझे चिकित्सा और सल्ले विज्ञान में चीन के सहर में नामांकित करने के लिए, चुंकिंग के लिए विशी संदीस वाहक भीजे गये थे, जब मैंने गहनतम की सरन को छोड़ा, मैं दिल से दुखी था, मैं अपने गुरू, लामा मिंग्या डोंडूब के साथ चला, और मेरे संबंध में, जो निरने लिया जा चुका है, उन्हें बताया, तब मैं अपने माता पिता के घर, उन्हें यह बताने के लिए, कि क्या हो चुका था, और यह भी कि मुझे लासा छोड़ना था, गया, दिन उड़ गये, और अंतिम दिन आया जब मैंने चाक पूरी छोड़ दिया, जब मैंने लामा मिंग्या डोंडूब को हाड मांस के सरीर में अंतिम बार देखा, और मैंने लासा सहर, जो उचे परवतिये दरों में इस्थित, एक पवित्र सहर है, के बाहर के तरफ अपना रास्ता पकड़ा, जब मैंने पीछे को अज्यात की ओर गर में रहता था, वो उस भयानक ठंड, जिसे मैं हर्दय में अनुभव करता हूँ, जितनी कटू नहीं थी, मैं अपने प्रेल लासा को छोड़ रहा था, जैसे ही मैं मुड़ा और मैंने अपने पीछे, पोटाला की सुनहरी छटो पर, छोटी आकरतियों को देखा, और उन विदा हो, आपके पतंग उड़ाने के दिन अब समाप्त हो चुके हैं, अब और अधिक कंभीर विश्यों के और सोचो, मेरे लिए ब्रिहद नीले आगास में उपर एक पतली डोरी से अपने ग्रह में ठहरे हुई ये पतंग एक संकेत थी, अपने लासा प्रेम की पतली सी दोर के सहारी, बंधा हुआ मैं तिबबत के बाहर दूसरी विश्यों के दुनिया में जा रहा था, मैं अपनी सांतिप्रिय दीस के बाहर एक अंजान भयानक दुनिया में अजनभी होने जा रहा था, जब मैंने पीछे मुड़कर अपनी घर की और देखा, मैं दिल से बहु मिली हुई थी, कि मुझे एक हजार मिल दूर चुंकिंग में छोड़कर आने के बाद वे फिर घर वापस आ सकते हैं, वे अपनी वापसी यात्रा पर सांत्वना के प्रतीक चरण, जो उन्हें घर के समीप लाता जाएगा, को ध्यान में रखते हुए वापस लोटेंगे, ये भविश्य के बारे में की गए भविश्यवानी में कहा गया था कि मैं एक लामा मठ में प्रविस्ट होंगा, और पहले चेले की रोप में प्रसिक्षित होंगा, उसके बाद ट्रापा के पत पर पहुँचोंगा और उसके बाद जब तक की समय पूरा होते होते, मैं लाम की परिक्षा पास ना कर लू आगे इसी प्रकार उस स्थिती से आगे जैसा जोट्सियों ने कहा मुझे तिबबत छोड़ना था अपना घर छोड़ना था वह सब जिसे मैं प्यार करता था छोड़ना था और जिसे हम बर-बर चीन कहते हैं उसमें अंदर जाना था मुझे चुंकिं की यात्रा करनी थी और डॉक्टर और सल्य चिकितसक बनने के लिए अध्यन करना था जोट्सी पुजारियों के अनुसार मुझे युद्ध में उलशना था अंजान लोगों का बंदी बनना था और उन लोगों की जो आवसकता में हैं सभी कस्टों में मदद क करने के लिए सभी प्रकार के लालचों से लालसाओं से उपर उठना था उन्होंने मुझे बताया था कि मेरा जीवन का ठोर होगा कि दुख दर्द और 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 करतग्यता मेरे हमेशा के साथी होंगे वे कितने सही थे इसलिए अपने दिमाग में इन विचारों के जाथ जो क कि हम लासा के परिदृष चेतर से बाहर थे हम अपने घोडों से उत्रे और यह सुनिश्शित क्या की वे भी आराम में हो और ये भी की उनकी काठी ना तो अधिक तंग हो और ना ही अधिक धेली हो हमारे घोडे इस यात्रा में निरंतर हमारे मित्र होनी वाले थे और हमें Him उनकी कम से कम वैसी, जैसे कि हम अपनी करते देखवाल करनी थी, ये तैह हो जाने के बाद और इस सांत्वनाओ को जानते हुए कि हमारे घोड़े आराम में हैं, हम दृशंकल पित होकर फिर से घोड़ों पर सवार हुए, और अपने निकाह आगे की ओर रखते हुए, आगे च किया, हमने सबसे सुविधाजनक रास्ते के लिए कई-कई बार विस्तार से चर्चा की, और नदी और कातिंग के साथ-साथ होकर जाने वाला रास्ता हमको सबसे अधिक उप्युक्त लगा, ब्रह्म पुत्र वह नदी है, जिसे मैं अच्छी तरह जानता हूँ, इसके सुरो में हम नदियों को आदर की दृष्टी से देखती हैं, लेकिन दूसरी किसी भी जगह ये उतनी आदर से नहीं देखी जाती, सैक्रो मिल दूर जहां ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तब तक पवित्र मानी जाती है, उतनी ही पवित्र जैसा की बनारश में, ये ब्रह से निकल कर ये गहरा निसान बनाती हुई, लगबख सीधी रेखा में तेजी से दौरती थी, इसने अशर जनक महिमा मैं खाड़ी बनाई, हम परवत के दर्रों में से सीकॉंग के बीच होते वे नदी के साथ चले, पुराने दिनों में, खुसी के दिनों में, जब मैं बहु बढ़ गया, जिससे उन्होंने सीकॉंग को अपने कबजे में ले लिया, विघा तक बदनियती के साथ मारते हुई, बलातकार करते हुई, लूट मार करते हुई, हमारे दीश के उस हिस्से में घुसे, और उन्होंने सीकॉंग को अपने कबजे में ले लिया, उन्होंने पुछ अधिकारियों का अनुमोदन ना पाने के कारण दंड स्वरूप सी कांग भेजे कैए थे यहां नियुक्ति की दुरभाग वस उन्हें चीनी सरकार ने कोई समर्थन नहीं दिया उन्हें स्वता ही अपने ढंग से अपनी विवस्था करनी पड़ती थी हमने देखा कि य हम उससे में चीनी अधिकारियों का हुक मानने का नाटक करते थे परन्तो उसमें कोई नमर्ता नहीं थी जैसे उनकी पीठ फिरती हम अपने धर्रे पर चल पड़ते दिन प्रते दिन हमारी यात्रा जारी रही हमने अपने रुखने के स्थानों को लामा मठ में जाने को जहा की भिच्छुक विवस्था कर सकते थे इसकी अतरिक्त मैं दलाई लामा के व्यक्टिकत संरक्षन में यात्रा कर रहा था और ये वास्तों में बहुत महत्वरकता था हमने कातिंग के तरफ रुख किया ये अत्यंत प्रसिद्ध वैपारिक नगर है याग के बिखरी के लिए सूप्रसिद्ध और विसीस रूप से चाय जो हमें तिबबत में इतनी मजेदार रूचिकर लगती थी कि इटों के नर्यातक केंद्र के रूप में मसूर ये चाय चीन स लाई जाती थी ये सामानित चाय पत्ती नहीं थी परन्तु कामोवेस एक रासायनी काढ़ा जैसा था इसमें थोड़ी सी चाय पत्ती कलमी शोरा, सोडा, नमक और कुछ दूसरी अन्य चीचे होती थी क्योंकि चीन में खाना बहुत आयात में नहीं था जैसा कि विस्वे के दूसरे भागों में है और इसलिए हमारी चाय को और एक पेई के रूप में होना होता था कातिंग में चाय को मिस्रित किया जाता है और जैसा कि इस आमानिता कहा जाता है खंडों और इंटों के रूप में बनाया जाता है ये इंटे आकार और वजन में ऐसी होती थी जिससे की उन्हें घोडों के ऊपर और बाद में याक के ऊपर जो कि उन्हें उची परवत शरीनियों में होकर लासा में पहुचाएंगे आसानी से लादा जा सके वि उनको बाजार में बीचा जाता था और पूरे तिबबत में बीचा जाता था चाई की इटे एक विशिस्ट आकार और सकल की होती थी और उन्हीं एक विशिस प्रकार से पैक किया जाता था तक यदि कोई घोडा ठोकर खाकर या लड़ खडाकर पहाड के मोड में फस जाए और चाई नदी में गिर जाए तो भी कोई हानी ना हो ये इटे हरी कारण कहते थे और तब उन्हें जल्दी से पानी में डुबा दिया जाता था उसके बाद ये चटानों पर धूप में सूखने के लिए रख दी जाती थी जब ये सूख थी तो सिकुड़ती ये आशरजनक रूप से सिकुड़ जाती और इनका माल बहुत अधिक दबा दिया जाने पर भी बिना अनुकसान पहुँचाए सुरक्षि ढंक से जमीन पर गिर सकता था इनको नदी में भी बहाया जा सकता था और सायद ये कई दिनों तक नदी में रह सकता था जब इनको बाहर निकाला जाता और सुखाया जाता तो हर जीज पूरी तरह से सही सलामत होती पानी अंदर नहीं घुश सकता था और कोई भी चीज खराब नहीं हो सकती थी हमारी इंटे चाय की इंटे सुखाये वे अपने बंडलों में दुनिया में सबसे अधिक स्वास्तकर स्थिती में होती थी चाय बहरहाल मुद्रा के रूप में भी उपयोग में लाई जाती थी कोई वैपारी जिसके पास धन नहीं हो वो चाय के टुकड़ों को तोड़कर उनसे अधला बदलिक कर सकता था जबकि किसी के पास चाय की इंटे हैं नगद रखने के परिशानी और जंजट मोल लेने की आवशक्ता नहीं थी कातिंग नहीं हमको वैपारियों की भाती वैवहार से बेचैन करते वे प्रभावित किया हम किवल अपने लासा के ही अभ्यस्त थे परन्तु यहां कातिंग में तमाम देशों के लोग थे बहुत दूर जैसे जापान, भारत, बर्मा और ताकला परवत स्रीनियों के आगे के असब जंगली दिहाती लोग भी, हम बाजार में घूमे वैपारियों के साथ मिले और विभिन भासाओं के अंचान आवाजों को सुना, हमने जीन वर्ग की और दूसरे अन्य विभिन धर्मों के भिक्षों के साथ कंधे रगडे, तब हमने इन सब के भालीपन के उपर अश इस पारे में जादा चिंतित थे कि हम अभी तक पहुंचे क्यों नहीं, हमने जल्दी उन्हें बताया कि हम बाजार में घूमते रह गये थे और बाजार की गपशप को सुन रहे थे, प्रभारी मठादीश ने हमारा स्वागत किया और उत्सुक्ता के साथ हमारी तिबबत की कहानियों को सुना, उन सारी खबरों को सुना जो हमने उन्हीं दी, क्योंकि हम विद्वानों की नगरी पोटाला में थे, हम उन लोगों में से एक थे जो चांग तांग जैसे उच्च इस्थानों में जा चुके थे और जिन्होंने अच्छी अच्छी चीजों को देखा था हमारी प्रसद्धी वास्तों में हमसे पहले पहुँच गई थी जल्दी सुबा मंदिर में अपनी प्राथना सभा में सामिल होनी के बाद हम फिर अपने घोडों पर सवार होकर थोड़ा सा खाना तसंपा अपने साथ लेते वे सडक पर चले सडक वास्तों में एक पहाडी में उठी हुई तंग घाटी की तरह संकरी एक निसान भर थी उसमें नीची की और उससे कहीं ज़्यादा जो हमने इससे पहले साइधी कभी देखे हो पेड थे उन में से कुछ जरने के उड़ती हुई छोटी छोटी बूंदों से आंसिक रूप से ढगे हुए द्यात्याकार सदा बहार उस घाटी को ढगे हुए थे जबकि उसके जमीनी भाग पर विभिन रंगों के फूल, छोटे छोटे पहाडी फूल, खुसबुतार कलीचे की रूप में बिछे हुए थे हम यदि पी उत्पीडन अपने घर को छोड़ने के खयाल के कार, उदास और हवा के घनत्व के कार, दबे और ठके हुए थे हर बार हम नीचे और नीचे चलते चले जा रहे थे और हम इसमें सांस लेना कठिन से कठिन तर पा रहे थे, एक और कठिनाई थी, जिससे हम परिसान हुए तिब्बत में जहां हवा विरल होती है, पानी कम ताप पर उबल जाता है और उचे स्थानों पर हम चाय को जब वो वास्तों में उबल रही होती थी, पी सकते थे हम चाय और पानी को तब तक आग पर रखते थे जब तक कि सारे बुलबुले ये जेताउनी ना दे देगी चाय पीने के लिए तैयार है पहली बार इस मिचले देश में जब हमने पानी के ताप को नापने की कुशिस की हम जले वे होट महसूस कर रहे थे चाय को सीधे आग से उतार कर पी लेना हमारी आदत थी हमें तिब्बत में ऐसा करना पड़ता था अनिथा कटू सीथ हमारी चाय में से सारी उस्मा लूट लेता उस समय हमें ये जानकारी नहीं थी कि घनी हवा उबलने के तापकरम को प्रभावित करेगी और ना ही हमें ऐसा पता चला की हम उबलते वे पानी को ठंडा होने के लिए इंतिजार करें क्योंकि यहां उसके जमने का कोई खत्रा नहीं है हमारी चाती और फिफ्रों के उपर हवा का अधिक भार होने के कारण दबाव से सांस लेने में कठिनाई के कारण हम गंभीर रूप से और व्यवस्थित थे पहले हमने सोचा की यह हमारे प्रियतिब्बत को छोड़ देने का कारण हमारी भावनाएं हैं परन्तु बाद में हमने पाया की हवा में डूप जाने के कारण हमारी दम घुट रही थी हमें से कोई भी लासा से जो खुद समुद्र तल से बारह हजार फुट के उपर है एक हजार फुट नीचे नहीं गया था अकसर हमको और अधिक उचाईयों पर रहना पड़ता था जब हम चांग तांग उचाईयों पर गए वहां की उचाई बीस जार फुट से जादा थी हमने भूत काल में तिबबतियों के बारे में जिन्होंने निचले स्थानों पर जाकर अपनी किस्मत को आजमाने के लिए लासा को छोड़ दिया था तमाम कहानिया सुनी थी अफवाएं कहती थी कि ये महीनों की परिशानी के बाद मर गए उनके फेफ्रों के हालात खराब हो गए पवित्र नगर की बुढ़ी औरतों की कहानिया और ये कथन की जिन्होंने निचले स्थानों पर जाने के लिए लासा छोड़ा वे अत्यंत दुखपरी मौत मरे निश्चित रूप से काफी बखेडा खड़ा करती थी मैं जानता था कि इन सम्मे कोई सत्यता नहीं है क्योंकि मेरे माता पिता संगाई में रह चुके थे जहां उनकी काफी संपत्ती थी वे वहां रहें और सुरक्षित वापस आएं मैं अपने माता पिता के साथ बहुत कम रह पाया क्योंकि वे इतने व्यस्त व्यक्ती थी और इतने अधिक उचे पत पर थी कि उनके पास बच्चों के लिए कोई समय नहीं था मेरी जानकारी नौकरों से बटोरी गई थी परन्तु मैं उस भावना के लिए जो हम अब अनुभाव कर रहे थे गंभीर रूप से विचिप्त था परिसान था हमारे फेफडे ठुजे हुए से लगते थे हमें ऐसा लगता था कि लोही की पट्टियां हमारे चाती पर बान दी गई है जो हमें सांस लेने से रोक रही है हर सांस रूंक्टे खड़े करने वाला एक प्रयास था और यदि हम बहुत तीजी से चलते तो दर्द जैसे की आग से जलने का दर्द हमारे अंदर गोली जैसा चुपता हम जैसे जैसे यातरा करते वी नीचे और नीचे आते गए हवा सघन होती गई और ताप गर्म होता गया हमारे लिए ये दुखताई जलवायू थी लासा में तिब्बत में वास्तों में मौसम बहुत थंडा रहता था परन्तु एक सुस्ख थंडा होता था एक स्वस्थ थंडा होता था सीमा में आ गये थे एक समय दूसरे लोगों ने मुझे पीछे लोटने के लिए ये कहते हुए कि यदि हम अपनी उतावली और जोखिम भरी यात्रा में चलते रहें तो हम सब मर जाएंगे वापस लासा आने के लिए दबाव देना सुरू किया परन्तु मैं अपने भविश्य कथन के प्रती पूरा नेस्ठावान था कि ऐसा कुछ नहीं होगा इसलिए हम यात्रा करते रहें जैसे जैसे तापकरम गर्म हुआ हमें चक्कर आने लगे हम लगभग नसे में धुथ हो गये और हमें अपनी आखों में तकलिफे होने लगी हम सामान अवस्था में जितना देख सकते थे उतना नहीं देख पा रहे थे और नहीं उतना स्पष्ट देख पा रहे थे और दूरी के संबंद में हमारे अनुमान गलत हो रहे थे बहुत बाद में मैंने इसके इस पस्टी करण को देखा तिबबत में जहां दुनिया के सुधतम और साफ हवा है कोई भी पचास मिल या उसे अधिक दूरी तक ऐसी इस पश्टता के साथ जैसे कि हम यहां दस मिल दूर देख रहे हो देख सकता है या निचले स्थानों में सगन हवा में हम इतनी दूर तक नहीं देख सकते थे और जो कुछ भी हम देखते थे वह हवा की सघंता और उसकी असुधता के कारण विक्रित हो जाता था हमने कई दिनों तक नीचे और नीचे घहने पेड़ों से भरे जंगल में होकर जैसा के कोई स्वपन में भी नहीं सोच सकता होगा लगतार यात्रा की तिब्बत में जंगल अधिक नहीं है पेड़ भी अधिक नहीं है और कुछ समय के लिए हम स्वैम को घोडों से उतारने में और अन्य प्रकार के पेड़ों को देखने उनको छूने और उनको सूंगने से स्वैम को रोक नहीं सके हमारे लिए ये जबी इतने अजनबी और इतने अधिक भहतायात में थे सदा बहार बोरुंस वास्तों में हमारा सूपरीचित था क्योंकि तिबबत में हमारे पास अनीक सदा बहार थे बोरुंस का फूल यदि ठीक से पकाया गया हो तो वास्तों में खाने से संबंद्ध विलासिता की एक वस्तू थी हम सवार हुए चलते गए और जो कुछ हमने देखा उस पर आशर चकित होते गए और अपने घर और यहां के बीच अंतर को दीख कर आशर चकित हुए मैं कह नहीं सकता कि हमें कितना समय लगा कितनी दिन अथवा कितने घंटे क्योंकि ये सारी चीज हमें बिल्कुल भी लुभा नहीं सकी हमारे पास काफी समय था हमें कोई जल्दी नहीं थी सभेता के कोई हडबडाहट नहीं थी अथवा ऐसी कोई चीज नहीं थी जिसकी चिंता की जाए हम रोजाना आठ या दस खंटे सवारी करते थे और रात को अपने सुविधा जनक लामा मठों में रुखते थे ये हमारे प्रकार के बौध मठ बिल्कुल नहीं थे पर अंतो कोई बात नहीं हमारा सदेव स्वागत किया गया हमसे पूर्व के सचे बौधों से यहां कोई प्रतिदवंदिता, कोई मतभेद, अथवा विद्वीस नहीं है और किसी भी यात्री का यहां सदेव स्वागत किया जाता है जब तक हम यहां थे तो जैसी हमारी परंपरा थी उसके अनुसार हमने सभी प्राथना सभाओं में भाग लिया हमने भिख्ष्वों के साथ जो हमारा स्वागत करने के लिए पूरी तरह ततपर थी समवाद करने का कोई अवसर नहीं गवाया उन्होंने हमें चीन की बदलती हुई परिस्थितियों के बारे में विभिन आश्चरेजनक कहानिया सुनाई बताया कि पुराना सांती का महौल किस प्रकार बदल रहा था भालो के दीज के लोग, रूसी लोग अपने राजनैतिक आदर्सों के साथ जो हमारे अनुसार पूरी तरह से गलत दिखता था कैसे हम चीनी लोगों को समझानी और सिक्षा देनी का प्रियत्न कर रहे थे हमें ऐसा लगता था कि जो रूसी लोग हमको सिखा रही है वह है जो तुम्हारा है सो मेरा है और जो मेरा है सो तो मेरा है ही जापानी ठीक इसी तरह से हमको बताया गया कि चीन के विभिन्न भागों में कस्ट पैदा कर रहे थे ये वास्तों में जनसंक्या के बाहुले का प्रश्न प्रतीत होता था जापानी बहुतायात में बच्चे और कम से कम मात्रा में खाना पैदा कर रहे थे इसलिए विसांते प्रे लोगों को अतिक्रमित करने के कोशिस कर रहे थे उनसे कुछ चुराने के कोशिस कर रहे थे मानों की किवल जापानी ही इस मैदान में है अंत में हमने सिकॉंग छोड़ दिया और स्वीजवान में सीमा पार की और कुछ दिन बाद हम यां अंगस्ते नदी के किनारे पर आए यहां हम देर साम एक छोटी से गाउं में रोके यहां हमने खरीदारी की इसलिए नहीं कि हमें अपने निर्दिस्थ स्थान पर रात में प हमें से जादा तर चुकि थोड़े भारी बदन के थे इसलिए हमें अपने समुहों में अपने से आगे जाने वालों को धक्का देकर आगे निकलने में दिकत नहीं हुई वहां एक लंबा सफिद आदमी था जो बैल गाड़ी पर खड़ा हुआ हाथ फैक फैक कर इसारा करते वे किसानों को भासन देते वे प्रोचाहित करते वे ताकि वे खड़े हो और भूस्वामियों को मार डाले सामेवाद के चमतकारों को आशरियों को बता रहा था वह कुछ कागजों को और कुछ चित्रों को हवा में हिला रहा था वह एक तीखे नाक नक्ष वाले दाड़ी वाले आदमी को दुनिया का तारग उद्धारग कहता था परंतु हम तो लेनिन के इस चित्र से और नहीं उस मनुष्य की बातों से प्रभावित हुए हम उपता कर दूसरी और घूंग गये और कुछ मिल दूर लामा मठ की और जहां हम रात को रुखने वाले थे चल दिये चीन के विभिन्न भागों में विभिन्न प्रकार के लामा मठों के साथ साथ बौध मठ, विहार और मंधिर भी थे चोकि कुछ लोग विशेज कर सीकॉंग, सेजवान, अथवा, संगाई में तिब्वती बौध मठ को प्रात्मित्ता देते थे इसलिए हमारे लामा मठ, जो हमारी साहिता के आवसकता महसूस करते थे, उनको सिखाने के लिए वहाँ विद्धिमान थे हमने कभी धर्मांत्रन नहीं कराना चाहा हमने कभी जनता को अपने धर्म में आने के लिए नहीं कहा क्योंकि हमारा विश्वास था कि मनुष्य अपना चुनाव करने के लिए स्वतंत्र है हमें उन मिश्णर्यों से कोई प्रेम नहीं है जो सेखी बगहारती हुई कहती है कि किसी को बचाने के लिए अमुक धर्म को अपनाना चाहिए हम जानते थे कि यदि कोई व्यक्ती लामा बौध होना जाता है तो हमारे त्वारा पीछा ना किये जाने के बावजूद भी वो ऐसा करेगा हम जानते थे कि तिबबत में उन मिशनरियों के उपर जो चीन में आती थी हम किस प्रकार हसते थे ये एक सूस्थापित मजाग था कि लोग केवल कुछ उपहार और तथाकथित लाप प्राप्त करने के लिए जो कि ये मिशनरियां बाट रही थी कोई आदमी धर्मांतरन का बहाना कैसे करता है और दूसरी बात तिबबती और चीनियों के पुराने धर्रे के लोग कुछ नम्र प्रवर्ति के थे वे मिशनरियों को प्रसन्न करने का प्रयतन करते थे उनको ये विश्वास दिलाने का प्रयतन करते थे कि उनको कुछ सफलता मिल रही है परंतु उन्होंने एक जण भर के लिए भी उन पर विश्वास नहीं किया जो कि वे उन्हें कह रहे थे हम जानते थे कि उनका अपना विश्वास है परंतु हम अपने हे विश्वास को बनाए रखना पसंद करते थे हम यात्रा करते गए और यांगस्ते नदी वह नदी जिसे मैं बाद में इतनी अच्छी तरह जान सका क्योंकि ये बहुत मजिदार रास्ता थी कि रास्ते का अनुसरन किया हम नदी के ऊपर चलते नौ वाहनों को देखकर मोहित होते थे हमने इस से पहले इस प्रकार की नावे नहीं देखी थी यदि भी उनके चित्र अवश्य देखी थे और अतिंद्री दर्शन के एक विशिष्ट सत्र में जिसे मैंने अपने गुरू लामा मिंग्या डोंडूब के साथ किया था मैंने एक पर भाप के जहाज को देखा था परनतु ये इस पुस्तक में बाद में विस्तार से वर्णन किया गया है तिब्बत में हमारे नावे बांस से बनी हुई एक विशिष्प्रकार की नावे जो चमड़े से धकी हो उप्योग में लाते थे इनके ढाचे बहुत हलके होते थे जो याक की खाल से ढके जाते थे और इनमें सायद नावे के अलावा चार या पांच यात्री ही जा सकते थे बहुदा भाड़ा न देने वाला यात्री एक भेड होती थी जो नाविक के पालतु होती थी परंतु वह भी अपना अंसदान तेज दिहात में दे देती थी क्योंकि जब वह नाविक नदी के तेज उतार को टाल देने के लिए जो अने था उसकी नाव को तोड़ देता नाव को अपनी कंधे पर डाल कर चटान पर चल रहा होता अपनी निजी सामान बंडलो अत्वा कंबलो को उसकी पीठ के उपर लाद देता था कई बार कोई किसान जो नदी को पार करना चाहता था भेड अत्वा याक के खाल जिसमें टांगो और दूसरे खुले सिरों को बंद कर दिया गया हो का उप्योग करता वो अपनी इस युक्ती का उप्योग करता ठीक वैसे ही जैसे कि पश्चमी दीसों के लोग जल पंखों का उप्योग करते हैं परन्तु अभी हम वास्त्विक नाओं को पाल तिकोनी आकार के हवा में फर्फडाते वे पाल सही दीखने में रूची रखते थे एक दिन हम कुछ उथले स्थानों पर रुके हमारे साथ छल किया गया था दो आदमी नदी में अपनी बीच एक लंबा जाल साथ में लेकल चल रहे थे उनके आगे दो अन्य व्यक्ति भयानक रूप से चिलाते हुए पानी को छड़ियों से पीट रहे थे पहले हमने ये सोचा कि ये लोग पागल हैं और जो जाल लेकर चल रहे हैं वे उन्हें अपने कबजे में लेने की कोशिस कर रहे हैं हमने ध्यान से उन्हें देखा और तब एक आदमी ने संकीत की रूप में सोर मचाना बंद कर दिया और जाल पकड़े हुए दोनों आदमी एक साथ चलने लगे ताकि उनका रास्ता रोक लिया जाए उन्होंने अपने बीच में जाल के सीरों को तान दिया और उसे किनारी के और खीचा नदी के रेतीले किनारों पर सुरक्षित रूप से उन्होंने जाल को धटका दिया और उन्होंने चमकती हुई संघर्स करती हुई कई पांड मचलियों को जमीन पर पटक दिया हमें इससे धखका लगा क्योंकि हम कभी हत्या नहीं करते हम विश्वास करते थे कि किसी वी जीवित प्रामनी को मारना अनुचित है दिब्बत में हमारी यहां के नदियों में मचलियां आती और पानी में फैलाये वे हाथ को जो उनकी तरफ होता छूती वे हाथ में से खाना ले ले थी उन्हें आदमी से किसी प्रकार का कोई डर नहीं था और वे बौधा पालतू होती थी परन्तु यहां चीन में वे खाना मातर थी हमें आशरे होता था कि चीनी लोग किस प्रकार बौध होने का दावा कर सकती है जबकि वे इतनी बेरहमी से केवल अपने फाइदे के लिए उन्हें मारती है हम काफी धेर तक मन बहलाते रहे समय गबाते रहे हम नदी के किनारे एक घंटी साथ दो घंटी तक बैठे और हम उस रात लामा मठ तक महोचने में आसफल रहे हमने इश्वर इच्छा धीनता में अपने कंथों को जग छोरा और रास्ते में किनारे से कहीं पढ़ाओ करने के लिए तयार हुए थोड़ा बाई तरफ तथा पी पीडों का अलग थलग एक छोटा जर्मुट था जिसमें से नदी बह रही थी हमने उस तरफ को अपना रास्ता लिया और घोडों से उतर गए घोडों को पगहें से बान दिया ताकि वे घांस चारा चर सके हमारे खयाल से उनके चरने के लिए वहाँ प्रचूर अच्छी हरियाली थी लकडियों को एकठा करना और आग जलाना आसान काम था तब हमने चाय को उबाला और अपना तसंपा खाया हम घेरा बना कर तिबबत के संबंध में बाते करते भी और रास्ते में यात्रा में हमने जो कुछ देखा है उसके संबंध में बात करते भी और भविश्य के संबंध में अपने विचारों पर चर्चा करते हुए, थोड़ी समय के लिए आग के पास बैठे, एक एक करकी मेरी साथियों को जम्हाई आने लगी, वे दूर होते गए और लुढकते लुढकते अपने अपने कंबलों में घुश कर नीद में घिर गए, अं मैंने उस सभी परिशानियों के संबंध में सोचा, जिन से मैं गुजर चुका था, मैंने साथ साल की आयू में अपने घर को छोड़ने के संबंध में, लामा मत में प्रवेश करने के संबंध में और गंफीर प्रसक्षन की तमाम कठिनाईयों के संबंध में सोचा, मैंने उ बंध में भी सोचा और तब और परिहारे रूप से अपने सिक्षक निर्दीशक लामा मेंग्या डोंडूप के बारे में सोचा मैं डर के मारी घबरा गया मेरा दिल तूट गया और ऐसा लगा मानों की दो पहर की इस धूप में गाउं दीस दिहाद सब जल उठे मैं आशरे से देखने लगा और अपने सिक्षक को अपने सामने खड़े हुए पाया लोबसांग लोबसांग वे चिल्लाएं तुम इतना उदास क्यों हो क्या तुम भूल रहे हो लौ एस्क अपनी बारे में भीकार में ही ये सोच सकता है कि मुझे भटी में तकलीफ दी जा रही है प्रताडित किया जा रहा है परन्तु पानीदार स्टील के तलवार जब मुड़कर अपने पीछे देखती है तो वो इस सब को अच्छा मानती है तुम्हारा समय बहुत गुजरा है लोबसांग परन्तु ये सब एक अच्छे उद्दीश के लिए है ये जैसा कि हम अक्सर चर्चा करते रहते हैं ये मात्र माया का संसार है सपनों का विश्व तुम्हें अनेक परिशानिया होंगी जिने अभी झेलना है अनेक कठिन परिक्षाएं होंगी परन्त इन सब में तुम फलोगे फूलोगे और आगे बढ़ोगे तुम उन सब के उपर विजय प्राप्त करोगे और अंत में तुम उस कारे को पूरा करोगे जिसे स्वैम तुमने खुद करने का पीड़ा उठाया है मैंने अपनी आखें मली और तब मुझे ऐसा लगा कि वास्तो में लामा मिंग्या डोंडो सुक्ष्म सरीर से यात्रा करते हुए मेरे पास आये थे मैं इस प्रकार की चीज़े स्वैम भी कर चुका था परंतु ये सब इतना अनापेक्षित था और मुझे इतना साधारन लगा कि मैं हर समय उनके विचारों से सहायता प्राप्त करता पिता पुत्र की तरह से साथ साथ थे उन्होंने मुझे मानस शित्रों के सहायता से आगे जो कुछ कठिनाईयां आने वाली हैं और कुछ तक आनंद के साथ अंतिम सफलता को जो उसको रोकने के तमाम प्रयासों के बावजूद मुझे मिलेगी दिखाया एक और निशित समय पर शाथ जब मेरे सिक्षक ने अपने अंतिम सब्दों को आसा और प्रेणा भरे सब्दों को दोहराया स्वर्निम आभा मंद हुई और मैं अपने उन प्रधान विचारों के साथ बर्फ जैसी जमी हुई रात में आकास के तारों की छाओं में लुढग गया अंतिम रूप से नीद में सो गया अगली सुबह हम जलती उठे और नास्ते के लिए तयार हुए जैसे हमारी रिवास थे हमने सुबह की प्राथना सभागी जिसको वरिश शदस से होने के नाते मैंने संचालित किया और तब हमने अपनी यात्रा को नदी के साथ साथ चलते ह रास्ते पर प्रारंब किया दोपार के लगभग नदी दाएं हाथ की ओर चलने लगी और रास्ता सीधा आगे की ओर चला हमने इसका अनुसरन किया ये हमें जैसा लगा काफी चोड़ी सड़क से जा मिला वास्तों में जैसा मैं अब समझता हूँ तथ्यात्मक रूप में य आश्रचकित होते वे अपनी आरामों को अपनी सुवधाओं को अपनी जड़ों से वंचित न होते वे और सड़क पर किसी प्रकार के गढ़्धी न देखते वे गोरसवारी करते वे इस पर होकर चले हम ये सोचते वे उच्छते वे चलेगी हम दो तिन दिन में आगे चुं दूर छितिज की ओर देख रहा था तब वो खत्रे को भापता हुआ बहुचक्की से फट्टी हुई आखे और हाव भाव दिखाते हुई अपनी रकाब में सीधा खड़ा हुआ दिखो उसने कहा एक धूल भरा तूफान आ रहा है उसने सामनी के और इसारा किया जहां सुनिश्चित रूप से एक भूरा काला बादल काफी तीजी से आगे बढ़ रहा था तिबबत में साइध असी मिल प्रती घंटा या इसे अधिककती से चलनी वाले इस प्रकार के धूल भरे तूफान आती हैं कंकर गिट्टी से भरी वायू के बादल जिनसे केवल याकों को छोड़कर सभी लोगों को कही न कही सरन लेनी पड़ती है याक की मोटी उन उसे सभी प्रकार की हानियों से बचाती है परन्तु अन्य सभी प्रानी विशीज कर वनुष्य लुंज पुंज हो जाती हैं और चुबती हुई गिट्टियों के कारण जो चेहरे और हाथों को घरोच देती है खून बहने लगता है हम निश्चित रूप से व्याकुल थे क्योंकि ये या पतला धूल भरा तूफान था जिसको हमने तिबबच छोड़ने के बाद पहली बार देखा था तब हमने अपने सम्बंध में ये देखने के लिए कि हम कहां सरन ले सकते हैं विचार किया परन्तु हमें वहाँ कोई सुविधाजनक की स्थान नहीं मिला अपनी घबराहट के साथ हम साउधान हुए कि सामने से आने वाला तूफान भयंकर गर्जन के साथ आ रहा था एक ऐसी अनोखी आवाज जो हम में से किसी ने भी इससे पहले नहीं सुनी थी कुछ-कुछ मंदिर की तुरहियों जैसी आवाज जिसे मानो कोई धुन न समझने वाला बहरा नो सीखिया बजा रहा हो अथ्वा हमने मुश्किल से सोचा जैसे दैत्यों की बहुत बड़ी सेना हमारे उपर चड़कर चली आ रही हो थ्रम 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 चलती गई तेजी से ये धार उभरी और अजनवी से अजनवीतर हो दी गई बक बक करना तथा जल्दी बोलना और घबराना इसके साथ साथ चलता रहा कुछ भी करने के लिए हम लगभग बहुत अधिक घबरा गए थे ना सोचपाने के लिए भी बहुत अधिक घबरा गए थे धूल भरे बादल तीजी से और अधिक तीजी से हमारी और बढ़ते आ रहे थे हम डरे हुए थे और लगभग डर के मारी हमें लगवा जैसा मार गया था हमने फिर से तिबबत में उठने वाले धूल के बादलों के संबंध में सोचा परन्तु उनमें से कोई भी वास्तों में निश्चित रूप से इतना गर्जन करता हुआ कभी नहीं आया था गबराहट में हमने कुछ सरन इस्थान पानी के लिए कुछ इस्थान जहां हम इस भयानक दुफान से जो हमारी तरफ आ रहा था बचे रह सके फिर देखा हमारे घोडे हमसे जादा तीज थे और वे अपना दिमाग ये सोचने में लगा रहे थे कि उन्हें कहा जाना है उन्होंने अपनी पंक्तियां तोड़ दी वे आगे पीछे हो गए और तीजी से हिन्हनाने और कूदने लगे मुझे उनकी उर्ती टापो के आवाद सुनाई दी और मेरे घोडे ने बहुत जोर के हिन्हना हट दी और बीच में से मुरता हुआ जैसा लगा एक अजीब सा खिचाओ और इस प्रकार का एहसास हुआ कि कुछ चीज टूट गई है ओ, मेरी टांग टूट गई मैंने सोचा तब मैंने और मेरे घोडे ने साथ छोड़ दिया मैं हवा में चाप के रूप में उच्छाल दिया गया और सड़क की एक किनारे पर बहुत चक्का हुआ पीठ के बल जाकर गिरा सीघृता के साथ धूल के बादल और समी पा गये और मैंने स्वैम इनके अंदर दहारते हुए, कापते हुए और रोंग्टे खड़े करते हुए दैत्य एक काले प्रानी को देखा यह आया और गुजर गया पीठ के बल चित पड़े हुए, सिर चक्राते हुए मैंने पहली बार एक सुधारी हुई, पुरानी अमेरिकन बैल गाड़ी की तरह, जिसको एक मुस्कुराता हुआ चीनी चला रहा था, और जो अपनी काफी सूर भरी, अधिक्तम चाल पर चल रहा था, मोटर यान को दिखा इसमें से दैते की सांस, जैसा हमने इसे बाद में कहा, पेट्रोल, तेल और खाद के एक मिस्रन के तरह, दुरगंध आ रही थी, खाद का भाग, जो धीमे धीमे, ले जा रहा था, उच्छाल कर फैंक दिया गया, इसमें से कुछ, जमीन पर एक किनारे के तरफ बिखर गया, इसका थोड़ा सा हिस्सा, गोली जैसी आवाज के साथ मेरी तरफ को भी फैला, लौरी काले धुए में से, पर लगा कर उड़ते हुए, दम घोटने वाले धूल भरे बादलों को छोड़ते हुए, और निकलते हुए सूर सराबी के साथ बिन बिनाने लगी, सीगरी ये काफ मैंने सांथ होकर अपने आसपास देखा, मेरे किसी साथी का कोई नामो निशान नहीं था, साइद सभी इसे बुरी हालत में थे, घोड़े का कहीं अतापता नहीं था, मैं अभी भी इस रहस्य को अपने आप सुलचानी की कोसिस कर रहा था, क्योंकि गिट्टियों के पींच पाती दैतियों में से कोई एक अगली बार फिर दिख जाएगा, दूसरी प्रकट हुए, हम अभी तक ये नहीं समझ सके कि हमने क्या दिखा था, ये इतनी अधिक तेजी से हुआ, और धूल के बादलों ने इतना धूंदरा कर दिया कि कुछ भी समझपाना मुस्किल था, द पारंतो मेरा घोडा कहा था, मेरे साथी लोग सभी दिशाओं में घूम फिर कर देखाएं, पारंतो मेरी सवारी किसी को नहीं दिखाई दी, हमने आसपास देखा, फुकारा, धूल में खुरों के निसानों को तलासा, लेकिन हमें किसी भी प्रकार का कोई निसान नहीं मिला हमें ऐसा लगा कि अभागा प्रानी लौरी में कुदा होगा और लौरी के साथ लदकर चला गया नहीं हम किसी प्रकार का कोई सुराग नहीं लगा सके और अब क्या करना चाहिए इसके उपर विचार करते भी सड़क के किनारे बैठ गये हमारे साथियों में से एक ने समीब की जोपड़ी में रुकने का प्रस्ताव किया ताकि मैं उसके घोड़े को ले सकू और मुझे चुंकिंग छोड़े आने के बाद वापसी में वो अपने साथियों के साथ अपने घोड़े को ले जा सके लेकिन मुझे इन में से कुछ भी समझ में नहीं आया मैं जानता था कि इसकी अतरक्त वह थोड़ा आराम करना चाहता है और इससे घोड़े के गुम होने के राज से नहीं खुला मेरी साथियों के घोड़े हिनहनाई जवाब में एक चेनी किसान की समीब के जोपड़ी में से मेरा घोड़ा भे हिनहनाया इसे जल्दी ही दबा दिया गया मानो उसके नथुने के ओपर कोई हाथ रख दिया गया हो हम में प्रकास कौन था हमने एक दूसरी की ओर देखा और तुरंत कारवाई करने के लिए तैयार हो गया अब उस गरीबी से तरस्त होई जोपड़ी में कोई घोड़ा कहां से आ गया ये नस्ट प्राया भावन किसी ऐसे आदमी का घर नहीं हो सकता था जो किसी घोड़े को पाल सके सपस्ट ता घोड़ा हमसे छिपाया गया था हम उचलकर अपने पैरों पर खड़े हो गये और अपने चारों तरफ डंडे लाठी पाने के लिए देखा उप्युक्त हथियार ना मिलने के कारण हमने समीब के पेड़ों से टहनियों को तोड़ लिया और तब तब दिन संकल्पित दल के रूप में इस आसंका के साथ कि क्या हो रहा है जोपड़ी की और आगे बढ़े दरवाजा जरजर अवस्था में कबजो के जगह फीती से बांधा हुआ था हमारी हलकी सी धपधपाहट का कोई उत्तर नहीं मिला वहाँ एकदम सांती छाई रही कोई ध्वानी नहीं हमारी प्रवेज के लिए की गई ये मांग किसी प्रकार का प्रत्युत्तर नहीं पा सकी फिर भी पहले एक घोड़ा हिन हिनाया था और उसके हिन हिनाहट को दबा दिया गया था इसलिए हमने दरवाजे के ऊपर तीखा आकरमन किया थोड़े समय तक उसने हमारे इस प्रयास का विरोध किया और तब उसके फीते वाले कपजे तूटने लगे दरवाजा मुड़ गया और लगबग तूटने के कगार पर दिखने लगा ये सीगरी पूरा खुल गया इसके अंदर एक जुर्रीदार सूखा हुआ मरियल चीनी आदमी था उसके चहरे पर भैच चाया हुआ था ये एक बहुत ही घराब जोपड़ी थी और इसका मालिक फटे हुए कपड़ों में एक आदमी था लेकिन इस सब में हमें कोई रूची नहीं थी मेरा घोड़ा इसके अंदर था जिसके नतोने के ओपर उसे सांथ रखने के लिए एक थैला बान दिया गया था हम इस चीनी किसान से बिल्कुल प्रसंदे नहीं हुए और कुछ निशित तरीके से अपनी नापसंदगी का संकेत दिया हमारी पूछताज के दबाओं में उसने स्विकार किया कि उसने हमसे घोड़ा चुराने का प्रयास किया था उसने कहा कि हम धनाते विक्षु हैं और एक या दो घोड़े का नुक्सान सह सकती है वह मातरिक गरीब किसान था उसने सोचा कि हम उसे मार डालने वाले हैं हम उसे तीखे दिखाई पड़े हम लगबग 800 मेल चल चुके थे और ठके हुए भी थे और उजड जगडालू दिखाई दे रहे थे तथा भी हमारा उसके उपर नाराज की प्रदर्शित करने का कोई इरादा नहीं था हमारा चीनी भासा का मिला जुला ग्यान उसके कारे के बारे में अपनी राय बताने के लिए उसको समझाने के लिए उसकी जीवन को सैथ समाप्त करने और नीसंदे अगले पड़ाओ पर पहुँचाने के लिए काफी था विशीज रूप से उसके बारे में हमारे मस्तसकों में इस सबकी समाप्ती पर इस बात के उपर विशीज ध्यान रखते हुए कि उनको बांधने वाली कमर की पेटिया ठीक कसी हो हमने घोडे पर दुबारा से काठी कसी और हम उसकी उपर फिर से सवार होकर चुंकिंग की ओर चल दिये उस रात को हम एक छोटे लामा मठ में रुके बहुत छोटा इसमें छे भिक्षों थे परन्तु हमें सभी प्रकार का आतित्य सत्कार दिया गया इसके बाद की रात हमारी लंबी यात्रा की आखरी रात थी हम एक लामा मठ में आए जहां गहंतम का एक प्रते निधी उपस्तित्था सौहाद्रता के साथ हमारा अभिनन्दन किया गया जो हम समझते हैं कि हमारे लिए उचित्था फिर हमें खाना और रहने के लिए इस्थान दिया गया हमने उनके मंदिर की प्राथनाओं में भाग लिया और रात में बहुत देर तक तिबबत की घटनाओं के बारे में उंचे उत्री इस्थानों के लिए अपनी यात्रा के संबंध में और दलाई लामा के संबंध में वारतालाब करते रहे ये जानकर मैं बहुत प्रसन्न हुआ कि यहां भी मेरे सिक्षक लामा मिंग्या डोंडो बहुत अच्छी तरह विख्यात थे मैं एक चापानी भिक्षों से मिलने के लिए भी उत्सुक था जो लासा गया था और जिसने हमारे बौत धर्म की साखा जो उनकी साखा जेन से एकदम अलग है का अध्यन किया था आने वाले परिवर्तनों के संबंध में एक नए प्रकार की क्रांती की एक नई विवस्था की जिसमें भूस्वामियों को उखार कर फैक दिया जाएगा और और सप्षित किसान उनकी इस्थान को ले लेंगे चीन में काफी चर्चा चल रही थी आशरे पुन वाइदा करते परन्तों कुछ भी प्राप्ती न कराते भी कुछ भी संरशनात्मक प्राप्ती नहीं रूसी एजेंट हर जगा थे ये रूसी हमारे खयाल से उस राक्षस के जो भ्रस्ट था तोड़ रहा था जैसे कि प्लैक किसी सरीर को तोड़ती है चुगंधित में मूलेवान नहीं समझे जाते थे विस्व बहुत खराब स्थिति में था तारे आगास में उचे लुढक रहे थे हम बाते करते रहे और अंत में एक एक करके जहां हमें सोना था लेटते गए हम अपनी यात्रा के बारे में जानते थे कि वो सुबह समाप्त हो जाएगी मेरी यात्रा थोड़ी समय के लिए परंतो मेरे साथियों के तिब्बत वापस जाने वाली यात्रा मुझे इस अंजान निर्दई विस्व में जहां जिसकी लाठी उसकी भैंस है अकिला छोड़ देगी उस पिछली रात को मुझे आसानी से नीद आ गई सुबह मंदिर की सामाने प्राथना सभा के बाद और अच्छी तरह भर पेट खाना खाने के बाद हम फिर से चुंकिंग के सड़क पर चल दिये हमारे घोड़े भी काफी तरोता जा थे अब याता यात भी काफी हो गया था लौरी और विभिन प्रकार के पहियों वाले वाहन प्रियाप्त मात्रा में थे हमारे घोड़े डरे हुए तनाव ग्रस्त और थोड़ी धगान में थे वे इन वाहनों के सोर और जले हुए पिट्रोल की बद्बु के लिए जो उनको लगातार जलन पैदा कर रहा था अभ्यस्त नहीं थे वास्तों में हमें अपने रकाबों में बने रहने के लिए एड़ी चोटी का जोड़ लगाना पड़ रहा था हमारी रूची लोगों को खेतों में उनकी सीड़ीदार खेतों में जिनमें आत्मियों के मल मुत्र की खाद दी गई थी, काम करते वे देखने में थी, लोग नीली रंग में लिप्टे हुए थे, चीन का नीला रंग, वे सभी बुढ़े लग रहे थे, और बहुत ठके हुए थे, वे नुरुत साहिद धंक से चल रहे थे, मानो की जीवन उनके बहुत भारी बोच है, या मानो की उनकी आत्मा कुछल दी गई है, और उनके पास जिन्दा रहने लाए, प्रियास करने लाए, कुछ भी बचा हुआ नहीं है, आदमी, औरती और बच्चे, साथ-साथ काम कर रहे थे, हम अभी भी नदी, जिसे हम कुछ मिल पहली छोड़ा पहले थे, कि दिसा का अनुकमन करते हुए, सवार होकर चलते गए, आखिर में हमें उची पहाड़ी चूटियां दिखाई दी, जिन पर चुंकिंग का पुराना सहर बसा हुआ था, हम पर तिबबत के बाहर देखने लाएक किसी सहर की ये पहली नजर पड़ी, हम रुके और हमोहीत होकर टक्टकी लगा कर देखने लगे, परन्तो मेरी टक्टकी में नए जीवन जो मेरे सामने खड़ा था कि संबंध में कोई भयानक संका नहीं दिखाई दी, तिबबत में मेरी हाथ में मेरी पद और मेरी उपलब्धियों के अनुरूप तथा दलाई लामा के साथ म अब मैं एक विद्यार्थी के रूप में विदीसी सहर में आ गया था, इसलिए मेरी इस एकदम अलग रूप ने मुझे अपने पुराने दिनों की कठिनाईयों की जीवन्त याद दिलाई, इसलिए प्रसन्यता ये नहीं थी कि मैं अगले दिर्श्यों को टक्टकी लगा कर देख रहा था, ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि यह एक लंबे रास्ते पर एक ऐसा रास्ता जो मुझे परिशानी अजनबी देशों, अजनबी चीन से भी अधिक अजनबी लोगों के बिच पश्यम की और जहां लोग किवल स्वर्ण की ही पुजा करती हैं ले हमारे सामने चड़ाई वाली जमीन पर सीडियों के तरह खतरना चिपके हुए सीडिदार खेत सबतरफ फैले हुए थे, चड़ाई की चोटी पर कुछ पेड उगे हुए थे, जो हमारे अनुसार जिसने अभी तक इतने कम पेड देखे थे कि इस समय ये एक जंगल दिखाई दे रहे थे, यहां भी नीले लिवाज में लिप्टी हुई आकरेतियां दूर बिखरे हुए खेतों में पैर घजिट कर चलते हुए, मानो कि उनसे पहले उनके दूरस्त पूरवज भी पैर घजिट कर चलते रहे हो, काम कर रहे थे, एक पहिये वाली गारी जो छोटे खचर जो लड़ खड़ाते हुए, लड़ते हुए, साथ-साथ चल रहे थे, खीची जा रही थी, जिस पर बागों की उपजलाद कर चुंकिंग के बाजार में ले जाई जा रही थी, यह बहुत अजीब विचितर वहान थे, इनमें पहिया गारी के बीच में होता था, उसकी दू उटे बच्चे उसके दूसरी तरफ बैठे हुए थे, चुंकिंग मेरे सहयात्रियों के लिए यात्रा का अंत, मेरे लिए यात्रा का प्रारंब, दूसरी जीवन का प्रारंब, जैसा कि मैंने गहरे दर्रे, जो की घूंगती हुई नदी के पास था, में देखा, मुझे इस कोई मित्रता नहीं है, नकर उची परवत चोटियों पर बना हुआ था, जिसमें काफी घने मकान थे, जहां से खड़े होकर हमें लग रहा था कि एक छोटा प्रायदीप हो, लेकिन हम अच्छे तरह जानते थे, हम जानते थे कि ये ऐसा नहीं है, बलकि ये तीन तरब से यं जालू का था और जहां नदिया मिलती थी, उस तरफ को उस स्थान पर ढालू था, बाद के महीनों में यह वह स्थान था जिसको मैं अच्छे तरह जान गया था, धीमे से हमने अपने घोडों को बान दिया और आगे चले, जो ही हम समीब पहुँचे हमने देखा कि हर जगा स संताब जहिलना पड़ा, जब हमने सीडियां वाली सडक पर 780 सीडियों को चड़ा, इसने हमें पोटाला की याद दिला दी और इस प्रकार हम चुंकिंग आ गए, दूसरा अध्याए, चुंकिंग, हम सूप्रकासित खिड़कियों वाली दुकानों के आगे गए, उनकी खि माले के पार भारत से लासा को लाई गई थी, और भारत पहुचने से पहले प्रसद्ध देश अमेरिका से लाई गई थी, चित्रों में देखे थे, एक नौजवान चीनी, एक विलक्षन चीज, जो मैंने इससे पहले कभी नहीं देखी थी, एक लोही के धाचे पर जिसमें दो पहिये थे, एक सामने और एक पीछे, हमसे टकराता हुआ आया, उसने हमारी तरफ देखा और वह अपनी आखों को हटा नहीं सका, इसके कारण वह धाचे पर से अपना नियंत्रन खो बैठा, और सामने वाला पहिया एक पत्थर से जाटकराया, वह चीज बगल से लुढ बुढ़ी सी चीनी औरत उसके द्वारा पैरों से घसीटती गई, वह जपटकर पलटी और उस गरीब को जो पहले से ही काफे कुछ जहल चुका था डाट में धमकाने लगी, वह विसीस रूप से मूर्ख जैसा दिखता हुआ उठा, उसने अपने लोहे के धाचे को उठाया और सामने के पही को एक फीते से बान दिया, उसने उसे अपने कंधों पर रखा और दुखी मन से सीडियों वाली कली पर नीचे पहाड़ी के तरफ चला गया, हमने सोचा कि हम एक पागल खाने में आ गये हैं, क्योकि यहां हर कोई एक विशिश तरीके से विभार कर रहा था हम उन दुकानों में रखेवे माल के उपर अशर्य करते हुए, इस बात का अनुमान लगाते हुए कि उनकी क्या कीमत होगी, और वे किसलिये थे, धीमे धीमे, साथ साथ चले, क्योकि यद भी हमने अमेरिका के पत्रिकाओं को देखा था हमें से कोई भी उनकी एक भी सब्द को नहीं समझ सका था, परन्तो के वल्चित्रों से ही हमने काफी मनुरंजन किया था उसके आगे हम उस महाविद्याले में आएं, जिसमें मुझे प्रवीश लेना था हम रुके, हम उसमें अंदर गए, ताकि मैं उसमें अपनी पहुँच को दर्ज करा सकूँ सामे वादियों के इस्तीस में, हमारे मित्र अभी भी थे, और मैं उन्हें ये सूचना नहीं देना चाहता था ताकि वे पहचाने ना जा सके, क्योंकि मैं नौजवान तिब्बती प्रतिरोध आंदोलन से काफी नजदीकी से जुड़ा हुआ था हमने काफी सक्रियता के साथ तिब्बत में सामे वादियों को रोका था मैंने प्रवेश किया, वहां तीन सीड़ियां थी, मैं उपर चड़कर एक कमरे में गया यहां एक मेज थी, जिस पर चार टांगों से समर्थित, एक विशिस्ट प्रकार के लकड़ी के छोटे प्लैटफोर्मों में से एक के उपर जिसमें उसकी पीट को सहारा देने के दो खंबे और एक आड़ी पट्टी लगाई गई थी, एक चीनी नौजवान बैठा हुआ था बैठने का क्या आलसी तरीका है, मैंने सोचा, मैं कभी इस तरह से विवस्थित नहीं हो सकूँगा वो काफी खुजगवार नौजवान दिखाई देता था, वो नीले रंग के लाइनीन को जैसा लगभख सभी चीनी पहनते थे, पहने हुए था उसके पल्ले पर एक बैज लगा हुआ था, जो ये सूचित करता था कि वो महा विद्याले का कर्मचारी है मुझे दीख कर उसकी आँखे काफी चौड़ी खुली, उसका मुँ भी खुलने लगा तब वो खड़ा हुआ और जब वो जुका तो उसके हाथ आपस में जुड़े हुए थे मैं यहां के नए छात्रों में से एक हूँ, मैंने कहा पोटाला, लामा मट के, मठा ध्यक्ष के एक पत्र के साथ में मैं तिब्बत में लासा से आया हूँ, और मैंने वो लंबा लिफाफा आगे पढ़ाते वे उसे दे दिया जिसे मैंने यात्रा की अवधी में बहुत साउधानी पूर्वक संभाल कर रखा था और जिसको मैंने यात्रा के सभी जंजटों से बचा कर रखा था उसने यह मुझ से ले लिया और तीन बार जुकर कहा आदर्नी ये मठा ध्यक्ष उसने कहा, क्या आप यहां बैठेंगे, जब तक कि मैं यहां वापस लोटूँ हाँ, मेरे पास काफी समय है मैंने कहा, और मैं पदमासन के मुद्रा में बैठ गया वो स्थम्भित रह गया, और उसकी उंगलियों में कुछ बीचैनी, व्यगरता दिखाई दी वो पैर से पैर पर उठा और उसने थूख गटका आदर्नी ये मठा ध्यक्ष उसने कहा, पूरी विनमरता के साथ और अत्यंत गहन आदर के साथ क्या मैं आपको सुझाओ दे सकता हूँ कि आप इन कुर्शियों के अभ्यस्त हो जाए क्योंकि हम महाविद्याले में इन्ही का उप्योग करती है मैंने अपने पैर सिकोड़े और अतिदिक डर्दे डर्दे उन भद्दी वाली युक्तियों में से एक पर बैठा मैंने सोचा, जैसा कि मैं अभी भी सोच रहा हूँ मैं किसी भी चीज का एक बर प्रयास अवर्श करूँगा ये चीज मुझे यातना का एक उपकरन दिखाई दी नौजवान चला गया और मुझे बैठा छोड़ गया मैं व्यक्र होता रहा और व्यक्र होता रहा सीखरी मेरी पीठ में दर्द होना सुरू हुआ तब मेरी गर्दन अकड गई और मैं अपने आपे से बाहर हो गया क्यूं मैंने सूचा इसका मख़द दीस में कोई आदमी ठीक से बैठ भी नहीं सकता जैसे की हम तिब्बत में बैठते थे परन्तु यहां हम जमीन पर बैठने से रोक दिए गये थे मैंने बगल में खिसकनी की कोशिस की और कुर्सी चटकी तड़पी और हिली और उसके बाद मैंने उससे इस डर से की कहीं वह पूरी कुर्सी गिरना जाए हिलने की कोशिस नहीं की नौजवान वापस लोटा मुझे दुबारा जुक कर अभिवादन किया और कहा प्रिंसिपल आपको मिलेंगे आधर्मिय मठाध्यक्ष क्या आप इस तरफ से आएंगे उसने अपने हाथों का इसारा किया और अपने आगे चलने के लिए कहा नहीं मैंने कहा तो मुझे रास्ता बताओ मैं नहीं चानता कि किस तरफ जाना है वो फिर जुका और मेरे आगे हो लिया मुझे ये सब इतना मुर्खता पुर्ण लगा इन विदेशियों में से कुछ कहते हैं कि वे आपको रास्ता दिखाएंगे और फिर ये उमीद करते हैं कि आप भी उनका नत्रत्व करें आप उनका नत्रत्व कैसे कर सकते हैं जबकि आपको ठीक से या पता ही ना हो कि किस तरफ जाना है ये मेरा दृष्टे कौन था और अभी भी है नीले रंग में नौजवान एक कल्यारे में होकर मुझे ले गया और तब उसने लगबग आखिर के एक कमरे का दरवाजा खट खटाया दूसरी बार जुकने के बाद उसने मेरे लिए दरवाजा खोला और कहा आदरनीय मठा ध्यक्ष लूब सांग रमपा इसके साथ ही मेरे पीछे उसने दरवाजा बंद कर दिया और मैं कमरे में अकेला रह गया वहाँ एक बुढ़ा आदमी खिड़की के पास खड़ा था एक बहुत खुसगवार बुढ़ा आदमी गंजा और छोटी दाड़ी वाला एक चीनी वो भयंकर रूप से भद्दी एक पुसाग पहने वे था जिसको मैं पहले देख चुका था जिसको वे पश्चिमी ढंग कहते हैं उसने नीले रंग की एक जैकेट पहन रखी थी और उसकी ऊपर नीले रंग का पेंट जिस पर सफीद रंग की पतली पट्टियां चड़ी होई थी उसमें एक कॉलर था और रंगीन टाई थी और मैंने सूचा कि कितनी खराब बात है कि इतने प्रभाव साली बुढ़े सब में मनुष्य को इतना सब फेर बदल करके इस तरह होना पड़ रहा है अच्छा तो तुम लोब सांग्रमपा हो उसने कहा मैंने तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुन रखा है और मुझे तुम्हें यहां स्विकार करते वी सम्मान महसूस हो रहा है कि तुम यहां हमारे विद्यार्थी हो तुम जो पत्र लाए उसके अलावा तुम्हारे बारे में एक पत्र मुझे पहले भी मिल चुका है और मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूं कि तुम्हारा पूर्व का प्रसिक्षन जो तुम प्राप्त कर चुकी हो अपनी स्थान पर बना रहेगा तुम्हारे सिक्षक लामा मिंग्या डोंडूप ने मुझे लिखा है कुछ साल पहले संगाई में मेरे अमेरिका जाने से पहले से मैं उन्हें अच्छी तरह जानता हूँ मेरा नाम ली है और मैं यहाँ प्रिंसिपल हूँ मुझे बैठना पड़ा और सरीर संरचना से सम्मंधित मेरे ग्यान को तथा सैक्षनिक विस्यों के मेरे ग्यान को परखने के लिए पूछे गए सभी प्रकार के प्रसनों का उत्तर देना पड़ा वे सारी चीजें जो माइने रखती थी या धर्म ग्रंतों में मुझे दिखती थी उनके बारे में उन्होंने कोई जांच बड़ाल नहीं की मैं तुम्हारे स्थर से अतिधिक प्रसन्न हूँ उन्होंने कहा परंतों तुम्हें यहां बहुत कड़ी मेहनत के साथ पढ़ाई करनी होगी क्योंकि चीनी पद्धिती के साथ साथ हम तुम्हें अमेरिके चिकित्सा विधियां और सल्य चिकित्सा भी सिखाएंगे और तुम्हें अनीक दूसरे विसए भी पढ़ने होगे जो तुम्हारे पाठे क्रम में इस से पहले सामिल नहीं थे मैं संयुक्त राज अमेरिका में पढ़ा हूँ और मुझे ट्रस्टियों के मंडल द्वारा, नोजवान, काफी संख्या में नोजवान लोगों को, अमेरिकी विधियों और उन तमाम तरीकों जो चीन के हालातों में चल सके का प्रसिक्षन देने के लिए यहां नियुक्त किया गया है, हम बीमारियों का पता लगाने के विधियों के ऊपर और अमेरिके चिकित्सा और सले चिकित्सा के आशरियों के ऊपर विचार करते वे, काफी लंबे समय तक बाते करते रहे, वो कहते गए, अपनी गहन संस्कृती के साथ साथ जो तुमारे सिक्षक ने तुमें दी है, विध्युत चुम्बकत्व, उस्मा, प्रकास, ध्वनी ये सभी विसियों पर तुम्हें आधिपत्य करना होगा, मैंने भैभीत होकर उनकी तरफ देखा, पहले तो विध्युत और चुम्बकत्व मेरे लिए कोई माइने नहीं रखते, मुझे इस बात का धूंदला सा एक खयाल नहीं था कि वे किस सम्मंध में बात कर रहे थे, लेकिन उस्मा, प्रकास और ध्वनी ठीक, मैंने सोचा, कोई मुर्ख भी इनके सम्मंध में जानता होगा, आप उस्मा का परियोग अपनी चाय को गर्म करने में करते हैं, प्रकास का उप्योग देखने में करते है और ध्वनी जब आप बोलते हैं, तो अब इनमें पढ़ने को है क्या? उन्होंने चोड़ा, मैं तुमें ये सुझाव दे रहा होगी, चुकि तुम कड़ी मेहनत करने के अभ्यस्त हो, अता किसी भी दूसरी के तुलना में, तुम दुगनी मेहनत के साथ पढ़ो, और दो प अक्षम होगे, दो दिन के समय में हम एक नई चिकित्स की एक अक्षा सुरू करने जा रहे हैं, वो पीछे मुड़ी और अपने कागज पत्रों के साथ सरसराहट करने लगे, तब उन्होंने कुछ उठाया, जिसको मैं चित्रों के माध्यम से समझ पाया, कि वो पहला जो मैं मैंने कभी देखा हूँ, एक फाउंटेन पेन था, वो अपने आप से बढ़ बढ़ाएं, लोबसांग रमपा, विद्धुत और चुम्बकतों में विशीज प्रसिक्षन, मिस्टर वू, देखें, एक बात का ध्यान रखें, कि इनका विशीज ध्यान रखा जाए, उन्हों ने स्याही सुखाने के लिए कागज का उपयोग किया, हम सावधानी से सुखी रेत का उपयोग करते हैं, परन्तो वो मेरी दरफ देखती हुए खड़े रहे, आप अध्यान के मामलों में से कुछ में हमसे काफी आगे हैं, उन्होंने कहा, मैं अपने वार्तालाप के आधार पर कह सकता हूँ कि तुम कई मामलों में हमारे खुद के डॉक्टर से आगे हो, परन्तो फिर भे तुमें ये दो विसे जिनके सम्मंद में वर्तमान में तुमें कोई ज्यान नहीं है, पढ़ने पड़ेंगे, उन्होंने एक घंटी को छुआ और कहा, मैं सब तरफ तुमें दिखवा दूँगा और तुम्हें विभिन्न विभागों की और ले जाया जाएगा ताकि तुम अपने साथ आज के दिन की कुछ छाप ले जा सको, यदि तुम अनिशित हो या तुमें किसी प्रकार का संदे हो, तो मेरे पास आना, क्योंकि मैंने लामा मिंग्या डोंडू नीली पुसाक वाला नौजवान कमरे में प्रविस्ठ हुआ, प्रिंसिपल ने उसको दफ्तरी भासा में कुछ कहा, तब वे मेरी तरफ मुड़े और बोले, यदि आप आफू के साथ चले, तो वे आपको पूरे महा विद्याले को दिखा देंगे, और यदि कोई प्रशन आपके पास हो, तो आपको उसका उत्तर दे देंगे, इस बर वो नौजवान मुड़ा और मेरा नित्रत्व करता हुआ साउधानी से प्रिंसिपल के दरवाजे को जो उसके पीछे था बंद करते वे बाहर के रास्ते पर जला, गलियारे में उसने कहा, पहले हमें रजिस्ट दूर दूसरी तरफ दूसरा गलिया रहा था, हम इसमें कुछ कदम चलकर एक कमरे में गए, जहां काफी हल चल थी, लिपिक लोग इस पश्टा नामों की सूची को तयार करने में काफी व्यस्त थे, जबकि दूसरी नौजवान अपनी नामों को बड़ी किताबों में लिख हो गया को कुछ कहा, कुछ दीर बाद एक ठिगना, भद्दा, चीनी आदमी नजर गड़ाते वे बाहर निकला, वो अतिधिक मोटे कांचो का चस्मा पहने वे था, और वो भी पश्मी धंकी पोसाक में था, आह, उसने कहा, लोबसांग रंपा, मैंने आपके बारे में काफी कुछ सुना है, उसने अपना हाथ मुझे पकड़ाया, मैंने उसे देखा, मैं नहीं जानता था कि मुझे क्या देना चाहिए, मैंने सूचा, सायद वो पैसे की चाह में, मेरा हाथ पकड़ रखा है, मेरे साथ के मारदर्शक ने मुझे फुसफुसा कर कहा, आपको पश्मी यंग से हिलाना चाहिए, उस मोटे बौने आदमे ने कहा, हम इसी विवस्था को यहां प्रयोग में लाने वाले हैं, इसलिए मैंने उसका हाथ हिलाया और उसे दबा दिया, ओ, उसने कहा, आप मेरी हड्डियों को तोड रहे हैं, मैंने कहा, ठीक है, मैं नहीं जानता कि क्य करना चाहिए, तिबबत में हम अपने दिलों को इस तरह से छूते हैं, और मैंने उसे करके दिखाया, उसने कहा, ओ, हाँ, परन्तु अभी समय बदल रहा है, हम इस पधती को उप्योग में लाते हैं, अब ठीक से मेरे हाथ को हिलाओ, मैं तुम्हें दिखाऊंगा कैसे, और बताने के लिए कि आप इस कॉलेज में हमारे विद्यार थी हैं, अब आपको अपने नाम को हस्ताक्ष्रित करना चाहिए, उसने बगल में खड़े नौजवान में से कुछ को, जो इन किताबों की और दीख रहे थे, बेरुखी के साथ जाड़ा, और अपनी उंगलियों और अंगोठी को गीला किया, तब वो एक बड़े लेजर के उपर छुका, वहाँ उसने कहा, क्या आप अपना पूरा नाम और पद वहाँ लिखेंगे, मैंने एक चीनी पेन को उठाया और अपना नाम उस पेज के सिर्ष पर लिख दिया, ट्यूजडे लोबसांग रंपा, मैंने लिखा, तिबबत का लामा, चाक पोरी का सल्य चिकत्सक पुजारी, पहचाना हुआ अवतार, मठा ध्यक्ष पदप्राप्त, लामा मिंग्या डोंडूप का सिर्स्य, ठीक, उस मूटे मूटे चीनी आदमी जब उसने मेरे लिखावट के उपर जागा, कहा, अच्छा अब हम चले, अब मैं आपको अपनी जगा दिखाना चाहता हूँ, मैं आपको पश्यमी विज्ञान के, उन सब आश्यरियों का प्रभावद दीना चाहता हूँ, जो यहां है, हम फिर मिलेंगे, इसके साथ ही, उसने मेरे नौजवान पत प्रदर्शक को कहा, क्या आप मेरे साथ आएंगे, हम पहले विज्ञान कक्ष की और जाएंगे, हम बाहर गएं, और उस हाते के पार और उस लंबे भवन के अंदर में होकर, तेजी से चले, यहां हर जगा पर कांच का सामान रखा था, बोतल, नलियां, फ्लास्क और दूसरे सारे उपकरन, जो हमने इससे पहल केवल चित्रों में देखे थे, नौजवान एक कोनी में खिसक गया, अब उसने अशरे वक्त किया, यहां पर कुछ है, और वो एक पीतल के नली के साथ खेलने लगा, और उसने कांच का एक टुकड़ा, इसके नीचे के तरफ रखा, तब उसने कांच के नली में जागते हु एक मूठ को घुमाया, इसे देखो, उसने अशरे के साथ कहा, मैंने देखा, मैंने एक जीवानों के सम्मूह को देखा, नौजवान मेरी तरफ को भै और उत्सुकता के साथ देख रहा था, क्या, क्या तुम्हें अशरे नहीं लगा, उसने कहा, बिल्कुल नहीं, मैंने लामा मठ में है, जो भारत सरकार द्वारा दलाई लामा को भीट किया गया था, मेरे सिक्षक लामा मिंग्या डूंडू इसका उप्योग करने के लिए स्वतंतर थे, और मैं उसे अकसर उप्योग में लाता था, उफ, नौजवान ने जवाब दिया, और वो काफी निरास भ दिखाऊंगा, और उसने मुझे इमारत के बाहर से होकर दूसरी इमारत में जाने का रास्ता दिखाया, आप रहने के लिए पहाड़ी लामा मठ में जाने वाली हो, उसने कहा, लेकिन मैंने सोचा कि आप नविंतम सुविधाओं को देखना जाहेंगे, जो यहां रहने वाल एक लोहे के काले कांच पर, जिसमें अगल पगल से तमाम मरोडे हुए तार, खीच कर बांधे वे थे, पर लग गई, यह क्या है, मैंने पूछा, मैंने ऐसे कोई चीज अभी तक नहीं देखी है, वह, उसने भारी गर्व के साथ कहा, वह एक पलंग है, हमारे पास इस इमार निक चीज है, मैंने देखा, मैंने इस तरह के कोई चीज नहीं देखी, पलंग, मैंने कहा, इस चीज से वे क्या करती है, इस पर सो, उसने जवाब दिया, यह वास्तों में बहुत आराम देए चीज है, इस पर लेटो और खुद देखो, मैंने उसकी और देखा, मैंने पलं ये लिपिक के सामने मुझे कायरता नहीं दिखानी चाहिए और इसलिए मैं उस पलंग पर बैठ गया उसने तीज आवाज मेरे नीचे सुस्त सी चीरने जैसी आवाज निकाली वह जुका और मैंने अनुभो गिया कि मैं जमीन पर गिरने वाला हूँ मैं जल्दी से उचला ओह मैं इसके हिसाब से बहुत अधिक भारी हूँ मैंने कहा नौजवान अपनी हसी को शिपाने की कोशिस कर रहा था ओह ये है जिसके कहने का मेरा मतलब था उसने जवाब दिया ये एक पलंग है एक स्प्रिंग वाला पलंग और वह लात मारता हुआ इसकी पूरी लंबाई में लेट गया और उचल गया नहीं मैं ऐसा नहीं करूंगा ये एक भयानक दिखने वाली चीज थी मैं हमीसा जमीन पर ही सोता था और जमीन हमीसा मेरे लिए अच्छी काफी अच्छी थी नौजवान फिर से उचला और फिर से उचल कर एक जटके के साथ जमीन पर गिरा उसने उसकी अच्छी खिदमत की जब मैंने उसको अपने पैरों पर खड़ा होने में मदद की मैंने सोचा यही सब कुछ नहीं है जो मुझे आपको दिखाना है उसने कहा इसे देखिए वो मुझे एक दिवार के तरफ ले गया जहां एक छोटा बरतन लगा था जो सायद लगबग आधे दरजन साधूं के लिए भी तसंपा बनाने के लिए उपयोग में नहीं लाया जा सकता था इसको देखिए उसने कहा आश्र जनक क्या ऐसा नहीं है मैंने उसे देखा मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा मैं इसका कोई उपयोग नहीं समझ सका इसके तले में एक छेथ था ये किसी भी तरह से अच्छा नहीं है, मैंने कहा, इसमें एक छेथ है, इसमें चाय नहीं बनाई जा सकती, वह हसा, वह वास्तों में इस पर आशरे कर रहा था, वह उसने कहा, इस पलंग से भी कुछ नई चीज है, देखिए, उसने अपना हाथ निकाला और धातू के एक टुक पानी, ये ठंडा है, उसने कहा, काफी ठंडा, देखो, और उसने अपना हाथ उसके नीचे लगा दिया, इसे महसूस करो, उसने कहा, मैंने ऐसा किया, ये पानी था, ठीक नदी के पानी की तरह, सैथ थोड़ा पुराना, ये नदी के पानी के तुलना में, पेशाब की तरह बदबुदार था, लेकिन एक धातू के टुकड़े में, से पानी, किसने इसके बारे में सुना होगा, उसने अपना हाथ बाहर निकाल लिया, और एक काली चीज को उठाया, और बेसिन के तले में, छेद में घुसाया, पानी, दंदनाता हुआ आया, जल्दी ही, इसने बरत पर नहीं गिन रहा था, नौजवान ने धातू के टुकड़े को दुबारा फिर्च हुआ, जिसे पानी का बहना रुक गया, उसने अपने दोनों हाथ पानी से भरीवे बरतन में डाले, और उसे चक्कर में घुमाया, देखो, उसने कहा, सुन्दर पानी, तुम्हें इसे भूदने के लिए अब और अधे बाहर नहीं जाना पड़ेगा, मैंने अपने हाथ पानी में डाले और उन्हें उसे तरफ घुमाया, ये काफी अच्छा अनुभो था, किसी नदी में कहीं जुकने और अपनी हाथों और घुटनों को मोडने की कोई आवशकता नहीं, तब उस नौजवान में एक जंजीर खीची और तब पानी मौत के कगार पर बैठे वे किसी पुड़े आदमे के करारे करने के तरह बाहर निकल गया, वो घूम गया और उसने जिसको मैं अभी तक किसी आदमे के छोटी पोसाख समझ रहा था, उठा लिया, यहां उसने कहा, ये इसका उप्योग करो, मैंने उसको देखा और उसने जिस कपड़े के टुकड़े को मेरे हाथ में दिया था, उसे देखा, ये किसलिए है, मैंने कहा, मैं पूरी तरह कपड़े पहने हूँ, वो फिर से हसा, ओ नहीं, आप इसके उपर अपने हाथ पूछिए, उसने कहा, इस उसने उस कपड़े को मुझे वापस दिया, उन्हें रगड़ कर सुखाओ, उसने कहा, मैंने ऐसा किया, परंतो मैं हैरत में रह गया, क्योंकि पिछली बार मैंने तिब्बत में और तो को या कहते वे सुना था कि, वे इस प्रकार के कपड़े के टुकड़े को पाकर बहुत खुश थी, और वो इसमें से कुछ उप्योगी चीज बना लेंगी, और हम यहां उसको अपनी हाथों को पोचने में बिगाड रहे हैं, मेरी माँ यदि वह मुझे ऐसा करते वे देख लेती, कुछ भी कहती, अब मैं वास्ताओं में काफी प्रभावित हो चुका था, धातो में से पानी, छेद वाले बर्दन जो उप्योग में लाए जा सकते थे, नौजवान ने काफी प्रसन्यता पूर्वक मुझे रास्ता दिखाया, हम एक कमरे में, जो जमीन में अंदर था, कुछ शीडिया नीचे गए, यहां उसने कहा, यह वो जगह है, जहां हम आदमी और और तो की लासो को रखती है, उसने एक दर्वाजा खोला, और वहां पत्थर की मेजो पर, पहले से कुछ लासे रखी थी, जिनकी चीर फाड की जानी थी, हवा में अजनबी रसाइनों की, जो उन लासो को सड़ने से बचाने के लिए उप्योग में लाए गये थे, काफी त पातावर, धंधा और सुखा था, यहां चुंकिंग में तपता हुआ गर्म था ता पान, उनमें यथा संभव सीखरता के साथ, जैसे वे मरे हो, इंजेक्शन लगाना आवश्चक था, ताकि वे कुछ महीनों के लिए जब विद्यार्थियों को उन्हें चीर फार करने के आ पकरन, लासों को चीरने के लिए, टांगों और हाथों को काट कर अलग करने के लिए, देखो, मैंने उन्हें देखा वो सभी धातों के चमकते वे टुकरे, सभी क्रूमियम का और सभी काच का सामान, और मैंने सोचा, ठीक है, मुझे सक है कि, जैसा हम तिब्बत में करते थे कि अपिक्षा यदिवे चीजों को अच्छी तरह कर सकते होंगे, महा विद्याले भवन लगवक तीन घंटे रहने के बाद, मैं वापस अपने सहयोग्यों के पास चला गया, जो भवन के आहाते में, उच्छुकता पूर्वक मेरी प्रदिक्षा करते वे बैठे थे, जो मै इसी ये एकदम जंगली लगती है, इसके दुरगंद और सोर बहुत भयानक है, इसलिए हम फिर अपने अपने घोडों पर चड़े और बाहर के ओर चले, और सीलियों वाली गली जिसमें कई दुकाने थी, कि ओर देखा, हम घोडों से उतरे, ताकि एक एक करके उन विशिश कर खत्म हो गई थी, हमने गलियों की उर देखा, इसने हमें इस तरह से बांद दिया कि हम नीचे टहलते हुए आएं और देखा कि ये एकदम नीचे गिरी और इसमें आगी भी सीडिया थी, जो इसे बंदरगा के तरफ ले जा रही थी, जैसा हमने देखा, हमने ये देखा क आपनी बड़े-बड़े मालवाई जहाज, मजबूत पुराना कबाड अपने तिकोनी पाल लहराते वे, मस्तूपों के विरुत सुस्थ हवा में पहाडी चोटी के नीचे खड़े थे, कूली एक रूपता में लंबे बांस के लठे को अपने कंधों पर रखकर बाहर जाने वाले सामानों को लाद रहे थे, लठो के प्रते किनारे पर टूकरी में भार रखा हुआ था, यहां बहुत गर्म था और हमें गर्मी में तपना पड़ रहा था, चुंकिंग अपने जलाने वाले वातावरन के लिए जाना जाता है, तब जो ही हमने अपने घुडों को आग चुंकिंग एक उंचा सहर है, उंचा और कुछ हद तक चेतावनी देता हुआ, यह लगब 20 लाक की आबादी वाला ढालो और पत्थर वाला एक सहर था, गल्या उंधी थी, इतनी उंधी कि वास्तों में घरों में से कुछ एक परवतों की बगल वाली गुफाओं में, खुत इर्श्यापुन तरीके से सुरक्षित किया गया था, यहां चावल को या फलीतों की कतार को या मक्य के पैबंदे को उगाने के लिए पटियां और पैबंदे थे, पर उन्तों कहीं भी भूमी नस्टिया बिकार पड़ी हुई नहीं थी, हर जगा ठकी हुई उंगलियों से, जंगली खरपतवार को बीनते हुई नीली पोसाक में आकरितियां उनके उपर जुकी हुई थी, मानों की विपैदा ही इसे तरह हुए हो, जंता का उच्चवर्ग कियालिंग की घाटी में रहता था, जो चुंकिं का एक उपनगर था, जहां हवा, चीनी स्तरों के अनुसार न की हमारे अनुसार स्वस्त थी, जहां की दुकाने कुछ अच्छी थी और भूमी उप जाओ थी, वहाँ पेड़ और आनन्दायक जल्धाराय थी, वहाँ कूलियों के लिए नहीं, बलकि धनादे वैपारियों के लिए, वैविसाइकों के लिए, और अपने स्वतंतर साध अधनों वाले लोगों के लिए स्थान था, उच्छा अधिकारी और उची जाती के लोग यहां रहते थे, चुमकिंग एक सक्तिसाली सहर था, सबसे बड़ा सहर जो हमने इससे पहले, कभी देखा हो, परन्तु हम इससे प्रभावित नहीं हुए, अचानक भोर घिराई, हम बहुत भोखे थे, हम पूरी तरह निराहार थे, इसलिए खाने के स्थान पर जाने की सिवाए, कुछ भी करने को नहीं था, और जैसे चीनी लोग खाते थे, हम एक स्थान पर गए, जिस पर भड़कीले चन्ह थे, जिस पर कहा गया था कि वे चुमकिंग में बिना किसे विल क्या तुम्हारे पास दसंपा है? मैंने कहा, दसंपा? उसने जवाब दिया, ओ, नहीं, हमारे पास वैसा कुछ नहीं है, ये कुछ हमारे पश्चमी खाने में से होना चाहिए, ठीक है, तुम्हारे पास क्या है? मैंने पूछा, चावल, नूडल, सार के गलफडे, अंडे, बिल्कुल ठीक, मैंने कहा, हमें चावल के गोले, नूडल, सार के कल्फडे और बांस के कल्या चाहिए, जल्दी करो, वह जल्दी से गया, और कुछी च्छनों में, जो खाना हमें चाहिए था, उसको लेकर आया, हमारे पास दूसरी लोग भी खाना खा रहे थे, और हम उनकी बाचित और सोर से, जो वे कर रहे थे, बुरी तरह डरे हुए और परिशान थे, तिबबत में लामा मठों में ये अटूट नियम था कि, जो लोग खाना खा रहे हैं, वे बात नहीं करेंगे, क्योंकि ये खाने के प्रती और सम्मान होता है, और पीट में अंदर भयंकर दर और हम खाते हुए उससे सुनते, यहां आसपास में बहुत हलके प्रकार के वारतालाप चल रहे थे, हमको धक्का लगा और हम चिड़ेवे थे, हमने पूरी समय अपनी प्लेटों को दीखती हुई, उस हिसाब से खाना खाया, जो हमारे पद के अनुसार बताया जाता है, कु गुप्त वारतालाप चीन के विभिन भागों में जापानी और उनके द्वारा किये गए, अत्याचारों के उपर हो रहा था, उस समय मैं इससे पूरी तरह अंचान था, हम प्रभावित नहीं हुए, यद भी, ना तो चुंकिंग से, और नहीं खाने वाले स्थान से, ये खाना के वल इसले ध्यान देने युग्जय था, क्योंकि ये हमारा पहला खाना था, जिसके लिए मुझे पैसा अदा करना पड़ा, खाना खाने के बाद, हम बाहर निकले, और नगरपालीका के भावन में, आंगन में एक स्थान खोजा, जहां ब मेरे सहयोगी फिर से घर तिबबच जाने वाले थे अब वे विस्वयात्री के अंदाज में ये दीखती हुई कि वे लासा में इस्थित अपने दोस्तों के लिए क्या ली जा सकती हैं घूम रहे थे और मैं भी घूम रहा था कि मैं लामा मिंग्या डोंडूब को क्या भीच सक हुँ हमने इसकी उपर विचार किया और तब मानों की एक साक्षी प्रिर्णा हमारे अंदर आई हम पैरों पर उठ खड़े हुए और फिर से दुकानों की ओर चले और अपनी खरिद्दारी पूरी की इसके बाद हम एक छोटे बगीचे में घूमें जहां हम बैठें और बा पस्पस्ट रूप से चमकने लगे थे क्योंकि कोहरा एक हलकी सी बाड छोड़ कर जा चुका था एक बार फिर हम उठ खड़े हुए और फिर से खाने की खोज में चले इस बार समुद्री खाना मिला जो हमने इससे पहले कभी नहीं खाया था और जो हमें एकदम अंजाना अ भर के खाने के बाद हमने खाने के स्थान को छोड़ दिया और वहां गहें जहां हमारे घोड़ी बंधे वे थे वे हमें अपनी प्रतिक्षा करते वे दिखाए दिये और उन्होंने हमारे पहुचने पर आनंद के साथ हिनहिना कर हमारा स्वागत किया वे काफी तरो ताजा लग रहे थे और जब हमने उनके उपर सवारी की तो काफी ताजगी महसूस की मैं कभी अच्छा घोड़ सवार नहीं रहा और निश्ची थे मैं आराम कियेवे घोड़ी के तुलना में एक ठकेवे घोड़ी को प्रात्मिक्ता देता था हम गली में सवार होकर चले और हमने क चुंकिंग के सहर को छोड़ दिया और सहर के बाहरी भागों में होकर चले जहां हम रात को रुखने वाले थे वो लामा मट जो आज रात को मेरे लिए घर होने वाला था हम दाई और को बट गए और एक जंगली पहाड़ी की और चले लामा मट हमारे ही क्रम का था और ये त पादलों की तरह से महक रही थी और बोड़े भिक्षों की गहरी आवाजे, सहाईकों की उची आवाजे हमें ग्रिहा तुरता के लिए तीखी वेतना दे रही थी। अधिक कश्च छेलने के बाद जब मैं पहली बार लामा मत में प्रविस्ट हुआ था, अब मैं दिल से दुखी था, साथ पहले से अधिक दुखी, जो इससे पहली कभी रहा हूँ, क्योंकि तब मैं ये सब जानने के लिए, जीवन के बारे में अधिक जानने के लिए बहुत छोटा था, लेकिन अब मैं अनुभव करता हूँ कि मैं जीवन और मृत्यों के बारे में बहुत कोच जानता हूँ, थोड़ी देर बाद लामा मत का उम्रदराज प्रभारी मठाधिश धीरे धीरे रेंगता हुआ, मेरे बगल में आया, मेरे भाई उसने कहा, भूत काल के उ प्राथना खत्म हो चुकी है, मेरे भाई, सीख रही ये अगली प्राथना का समय होगा, क्या तुम अपने बिस्तर पर सोने के लिए नहीं जाओगे, क्योंकि कल करने को बहुत कुछ है, मैं अपने पैरों पर बिना कुछ कहे हुए, और बिना उसका साथ लिये हुए, जहां उनके कंबलों में घुज गया, सो गया, सायद, कौन जानता है, सायद ये वापश आने की यात्रा के संबंध में और उस आनन दायक, पुनर मिलन के, जो लासा की इस यात्रा के अंत में उन्हें मिलेगा, स्वपन देख रहे होंगे, मैंने भी स्वैम को अपने कंबल में भी होती गई, और अधिक लंबी होती गई, मैं मंदिर की तुरहियों की और घड़ियालों की आवाद से जागा, ये जगनी का, एक बार फिर से दुबारा प्राथना में सामिल होने का समय था, प्राथना सबहा, खानी से पहले होनी चाहिए, परंतु मैं भूखा था, फिर प्राथना के बाद मेरी सामने खाना आनी पर मुझे भूख नहीं थी, मेरा खाना हलका था, बहुत हलका, चुकि मैं दिल से दुखी अनुभो कर रहा था, मेरी सहयोग्यों ने भर पेट, बहुत अच्छी तरह से भर पेट खाना खाया, परंतु मैंने सोचा, वे वापसी य थिक नहीं कहा, कुछ अधिक दिखाई भी नहीं देता था, जिसके बारे में हम कहते, तब अंत में मैंने कहा, इस पत्र और इस उपहार को मेरे सिक्षक, लामा मिंग्या डॉंडूप को दे देना, उन्हें कहना कि मैं उन्हें अक्सर लिखता रहूँगा, उन्हें बताना क कि आप देख सकते हैं कि मैं उनके साथ को और उनके सिक्षन को किस प्रकार याद करता हूँ, मैंने अपनी पोसाख के अंदर है, कुछ थोड़ी छेशाड़ की, और ये, मैंने कहा, जैसे मैंने एक बंडल को प्रस्तुत किया, ये गहनतम के लिए है, इसे भी मेरे सिक्षक क को दे देना, वो इसे देखेंगे कि ये दलाई लामा तक पहुच जाए, उन्होंने मुझसे वो बंडल लिया, और मैं भावनाओं से पूरी तरह से भरा हुआ, जिसे मैं दूसरों को नहीं दिखाना चाहता था, एक तरफ को हट गया, मैं नहीं चाहता था कि वे मुझे दे को के बीच में एक कंफेर मितरता पना पाई थी, उन्हें भी विजुडने का दुख था, इस बात के उपर भी दुख था कि मैं इस अंजान दुनिया में जिसे वे घ्रना करते थे, अकेला छोड़ा जा रहा हूं, जबकि वे अपने प्रिये लासा को जा रहे थे, थोड़े के बीच में घुमें, अब समय आ गया था, हम पुराने चीनी लामा मट की ओर, जो चुंकिंग को अंदिखा करती हुई, नदियों को अंदिखा करती हुई, पहाड़े के ऊपर और पेड़ों के जुर्मट के बीच में था, अधिक कहने को, अधिक करने को कुछ नहीं था, हम थोड़े निरास और दबेवे मैसूस कर रहे थे, हम अस्तबल की और कह, धीमे धीमे मेरे सहयोग्यों ने अपने घुड़ों पर काठी बानना सुरू किया, और मेरे घुड़े के लगाम मुझ से ले ली, मेरा घुड़ा, जो मुझे लासा से यहां तर स्वामी भक्ती के साथ लाया था, एक सुखी प्रानी, जो अब दिबबत को वापस जा रहा था, हमने आपस में कुछ सब्दों का आदान प्रदान किया, किवल थोड़े से सब्द, तब वे अपने घुड़े पर चड़ें, और मुझे खड़ा छोड़ते वे, उनके पीछे सड़क पर टक्टके लगा कर देखते वे, आगे की और, दिबबत की और पढ़ गये, वे छोटे और छोटे दिखते जा रहे थे, एक मूर के बाद, वे मेरी आखों से उजल हो गये, धूल का एक हलका सा गुबबार, जो उनके जाने से पैदा हुआ था, दब गया, उनके घुडों की टापों की आवाजे, दूरी के कारण मर गई, मैं भूत काल की उपर विचार करता और भविश्य के सपने देखता हुआ खड़ा रहा, मैं नहीं जानता कितनी दीर दग, मैं चुपी में खड़ा रहा, परन्तु अपनी इस हतासा की भावना से, एक आनंदपून आवाज के द्वारा, वापस लाया गया, जो कहती थी, आदर्नी लामा, क्या आप ये याद न बाठी विद्यार थी है, मैं धीमे से घुमा और दीखा कि वहाँ ठीक मेरे पीछे एक खुस गवार नौजवान चीनी भिखशुक खड़ा था, मैं सोच रहा था कि उसे आशर्य होगा कि पता नहीं मेरा रवया उसके बारे में, उसके इस तरीके के बारे में क्या होगा, क् एक उच्चस्तरी ये लामा और वह मात्र एक चीनी भिखशुक परन्तु मुझे उससे मिलकर खुसी होई, वह हुआंग था, जिसे मैं बाद में सगर उमित्र कर पुकार सका, हम सीखरी एक दूसरी को जान गए और मैं विसीस रूप से यह जानकर खुस था कि वह मेरे चिकि उन विशिश चीजों, विद्युत और चुम्बकत्व का अध्यन करने वाला था, वास्तों में वह भी इन दोनों पाठे क्रमों में जिनको मैं भे पढ़ने वाला था, सामिल था, हम एक दूसरी को अच्छी तरह समझ गए, हम मुड़े और पीछे की ओर, लामा मट के हस्ताक्षर करने होंगे, ओ, मैं पहले से ही उसको कर चुका हूँ, मैंने कहा, मैंने कल ही कर दिये थे, हाँ दरनी इलामा, दूसरी ने कहा, परन्तु ये विद्यार्थियों का रजिस्टर नहीं है, जिस पर कल आपनी हमारे सामने हस्ताक्षर किये थे, यह बंधुत्व इसलिए हम एक बार फिर साथ साथ रास्ते पर लामा मठ के साथ वाले रास्ते पर पेड़ों के बीच होकर चले, रास्ते पर फूलों का गलीचा बिचा हुआ था, और हम क्यालिंग से चुंकिंग जाने वाले मुख सड़क पर मुड़ गये, इन नौजवान आदमियों के सा घर होने वाला था, और हम उसमें गएं, नौजवान लिपिक जो नीली पोसाग में था, हमें देखकर वास्तों में प्रसन हुआ, उसने कहा, आह, मैं आसा करता था कि आप यहां आएंगे, यहां एक अमेर की पत्रकार है, जो चीनी बोल सकता है, वो तिबद के उच्छ स्तर यह लामा से बात करना चाहता है, मिलना चाहता है, वो हमें गल्यारे में होकर, फिर से आगे ले चला, और दूसरी कमरी में गया, वह कमरा, जिसमें मैं पहले नहीं गया था, यह कुछ-कुछ, स्वाकत सदकार वाला कमरा था, क्योंकि यहां काफी नौजवान पुरुस बात कम जानता था एक लंबा नौजवान एक बहुत नीची कुर्शी में बैठा हुआ था मुझे कहना चाहिए कि वह लगबग तीस वर्स की आयोका था जब हम प्रविस्ट हुए वह उठकर खड़ा हो गया और हमने पूरी तरीके से उसके दिल को छूकर अपने से लगाया मैंने वास्तों में बदले में अपना चुआ हमने उसके साथ परिचे किया और तब किसी कारण बस उसने अपना हाथ निकाला इस समय मैं पूरी तरह बेख़बर नहीं था और मैंने उसे ले लिया और उसे माने तरीके से हिलाया वह हसा आँ मैं देख रहा हूँ कि आप पश्मी तरीके पर जो की चुंकिंग में लागो किये जा रही हैं स्वामित्व प्राप्त कर रही है हाँ मैंने कहा मैं इन भयानक दिखने वाली कुर्सियों पर ठीक तरह से बैठने की और हाथ मिलाने की इस्थिती तक आप पहुँचा हूँ वह बहुत अच्छा नौजवान साथी था और मुझे अभी तक उसका नाम याद है वह चुंकिंग में कुछ समय पहले गुजर गया हम मैदानों में टहले और पत्थर की एक नीची दिवार पर बैठ गए जहां हम काफी लंबे समय तक बात करते रहें मैंने उसे तिबबत के बारे में अपनी रिती रिवाजों के बारे में बताया मैंने उसे तिबबत में अपनी जीवन के बारे में बहुत कुछ बताया उसने मुझे अमेरिका के बारे में बताया मैंने उससे पूछा कि वह चुंकिंग में क्या कर रहा है उसके जैसा प्रकर बुद्धी वाला एक आदमी इस्तप्तिवे इस्थान में रह रहा है विसीस रूप से उस समय जब उसके लिए ऐसा करने का कोई खास कारण नहीं हो उसने कहा कि वो अपने विसीस लेखों की प्रसिद्ध अमेरिकी पत्रिका के लिए एक स्रिंखला तयार कर रहा है उसने पूछा क्या वो इसमें मेरा उल्लेक कर सकता है तब मैंने कहा ठीक है मैं चाहूँगा कि तुम ऐसा ना करो क्योंकि मैं यहां एक खास उद्धिस से हूँ अध्धन के लिए उन्नती करने के लिए और इस स्थान को आगे की पश्चिमी यात्राओं के लिए छलांग के प्रारंभ के रूप में देखता हूँ गोया की मैं तब तक के लिए प्रतिक्षा करना चाहूँगा जब तक कि मैं बताने लायग कुछ खास उपलब्धी प्राप्त नहीं कर लेता और तब मैं कहता गया तब मैं तुम्हारे संपर्क में आऊँगा और इस साक्षातकार को दूँगा जिसे आप अभी लेना चाहती है वो एक सुभद्र नौजवान साथ ही था और मेरे बिंदु को समझ गया हम सीखरी मित्रता के बंधन में आ गये वो समझने लायक ढंग से अच्छी चीनी भासा बोल लेता था और हमें एक दूसरे को समझने में कोई विसीज दिकत नहीं हुई वो हमारे साथ कुछ दूर तक लामा मट के रास्ते पर चला उसने कहा मैं कई बार कुछ करना यदि इसकी विवस्था की जा सके तो मंदिर की यात्रा और मंदिर की प्राथना में भाग लेना चाहूंगा मैं आपके धर्म का नहीं हूँ उसने कहा परंतो मैं इसका सम्मान करता हूँ और आपके मंदिर में मैं अपने सुरधा अर्पित करना चाहता हूँ ठीक है मैंने उत्तर दिया तुम हमारे मंदिर में आओगे, तुम राथनाओं में भाग लोगे और तुम्हारा स्वागत किया जाएगा। ये मैं वादा करता हूँ, इसके साथ ही हमने अपना साथ छोड़ दिया, क्योंकि हमें कल के लिए बहुत कुछ सैयारी करनी थी, कल जबकि मैं अपने ताजा भव अपनी पोसाके देखनी थी, जो यात्रा में गंदी हो गई थी, मैं उन्हें धोने वाला था, क्योंकि अपने रस्मों रिवाजों के अनुसार, हम खुद अपनी कपड़ों को धोती हैं, अपनी पोसाकों को, अपने व्यक्तिकत मामलों को, और इन गंदे कामों को, हमारे व साथ दूसरे लोगों का विसेज ध्याना कर्शन करती थी और मैं नहीं चाहता था कि मुझको प्रचार के लिए अखेला करके चुन लिया जाए मैं सांती से पढ़ना चाहता था सामाने चीजों की अलावा जैसे की कपड़े धोना हमें अपनी सेवाओं में उपस्तित होना पड़ता था और एक लामा नेता के रूप में हमें उन सेवाओं में विवस्था करने में भी हाथ बटाना पड़ता था क्योंकि यदिपी दिन के समय मैं विद्यार्थी होता था परंतु लामा मट में अभी भी मैं एक उच्छ पदादिकारी पुजारी था जिसके उपर ये जिम्मेदारी थी कि वो उस कारे भार को धोए इसलिए दिन समाप्त हुआ वह दिन जो कि मैं सोचता था कभी समाप्त नहीं होने वाला है वह दिन जो कि मेरे जीवन का पहला समय होगा जबकि मैं अपने लोगों से पूरी तरह से अलग हो चुका हूँगा सुबह ये अच्छी धूब भरी गर्म सुबह थी हुआंग और मैं सडक पर इस बार चिकित्सकी विद्यार्थी की रूप में दुबारा अपना नया जीवन सुरू करने के लिए चले हमने सीगरी इस थोड़ी सी यात्रा को पूरा कर लिया और महा विद्याले के मैदान में पहुँच गए जहां सैकडों दूसरे सूचना पटल पर जागते हुए आराम से खड़े थे हमने साउधानी पूर्वक सभी सूचनाओं को पढ़ा और दिखा कि हम दोनों के नाम साथ साथ थे जिससे की हम हमेशा साथ साथ पढ़ सकते थे हमने दूसरों के सामने से धक्का देते हुए अपना रास्ता बनाया दूसरे अभी पढ़ रहे थे और हमने अपना रास्ता क्लास्रूम के तरफ बढ़ाया जो हमें बता दिया गया था हम यहां फिटिंग के तमाम अजनवी बन को देखते हुए अशर करते हुए बैठे और गोया की मेजे और दूसरी चीजों पर अशर गिया तब समय के अस्तित्व को महसूस करती हुए दूसरे लोग छोटे छोटे समूहों में आए और अपनी स्थान पर बैठके अंत में एक घंटा बजा और कहीं से एक चीनी आदमी प्रविस्ट हुआ उसने कहा गुद मॉर्निंग हम सभी अपने पैरों पर उट खड़े हुए क्योंकि नियम ये कहते थे कि अपनी स्रद्धा को प्रदर्शिद करने का ये एक प्रमानिक तरीका है और हमने वापस उनको जवाब दिया गुद मॉर्निंग उन्होंने बताया कि वे हमें कुछ लिखेवे कागज देने वाले हैं और हमें अपनी औस अफलताओं से निरुटसाइथ होने की आवशक्ता नहीं है क्योंकि उनका कारे हम जो नहीं जानते हैं इस बात का पता लगाना ना कि ये कि हम कितना जानते हैं उन्होंने कहा कि जब तक वे हम जें ये प्रतेक की वस्तु स्थिती का पता नहीं लगा लेते वो हमें साहता करने के लिए सक्षम नहीं होंगे ये कागजात हर एक को देने होंगे जिनमें विभिन प्रकार के मिले जुले प्रस्णे जुगनित बहुत की सरीर रशना विज्ञान चिकित्स किये और सल चिकित्सा से सम्बंधित हर चीज और विज्ञान एवं विस अभी विस हैं जो हमको चिकित्सा और सल चिकित्सा पढ़ने के लिए और उच्छ स्थरिये विज्ञान को समझने के लिए समर्थ बनाएंगे एक यतार्थ चीनी ज्ञान का सोरबा उन्होंने हमें इस पस्ट रूप से समझाया कि यदि हम ये ना समझ पाएं कि किसी प्रस्न का उत्तर कैसे देना है तो हम ये लिख सकते हैं कि यह हमने पढ़ा नहीं है लेकिन कुछ सूच ना जानकारी अवस्से दे ताकि वे हमारी ठीक स्थिती को जहां तक हमारा ग्यान है समझ पाएं तब उन्होंने एक घंटी बजाई दर्वाजा खुला और दू नौकर जो किताबे जैसे दिखती थी उनको लादे वे अंदर आएं वे हमारी बीच में आई और उन किताबों को हमें बाट दिया वास्तों में ये किताबे नहीं बलकि कागज पर लिखे गया प्रस्नों का और अनीक कागज के प्रस्टों का जिन पर हमें लिखना था पुलिंदा था तब दूसरा आया और उसने पेंसिले बाटी इस औसर पर हमें पेंसिलों का उप्योग करना था ब्रसों का नहीं इसलिए हम एक एक करके इनके प्रस्नों को पढ़ते वे और उनका जितना अच्छा हो सकता था जवाब देते हुए अभ्यस्त हुए हम वैक्ष्याता के प्रभा मंडल को दीख सकते थे अथवा कम से कम मैं तो दीखी सकता था कि वह एक सही वैक्ती है और उसका एक मात्र उद्दिश्य हमारी मदद करना है मेरे सिक्षक और पत्प्रदर्शक लामा मिंग्या डोंडोप ने हमें एक विशिष्ट उच उस्तरी प्रसिक्षन दिया था प्रस्न पत्रों का जिनको करने के लिए हमें दो दिन का समय दिया गया था ये परिनाम प्राप्त हुआ कि काफी तमाम विशेयों में मैं अपने साथे विद्यार्थियों से काफी आगे था परंदुया दिखता था कि मुझे विद्युत और चुम्बकत्व का कोई ग्यान नहीं था सायद उस इम्तिहान के एक सब्ता बाद हम एक प्रियोग साला में गये जहां हमें पहली बार एक प्रदर्शन दिखाया गया क्योंकि इन दोनों अजनभी जैसे लगने वाले सब्दों को बताने के लिए मेरे जैसे कई दूसरी भी इस अर्थ का कोई विचार नहीं रखते थे वैख्याता ने विद्युत के संबंद में हमको एक भासन दिया और उन्होंने कहा जब मैं विद्युत के प्रभावों के संबंद में तुम्हें एक विभारिक प्रदर्शन दूँगा एक हानी रहित प्रदर्शन उन्होंने मुझे दो तार दिये और कहा इन्हें पकड़ो इन्हें कसकर पकड़े रहो जब तक कि मैं ना कहूँ मैंने सूचा कि वह मुझे अपनी प्रदर्शन में मदद करने के लिए कह रहे हैं और इसलिए मैंने तारों को पकड़ा यदिपी मैं थोड़ा विजलित था क्योंकि उनके प्रभा मंदल ने मुझे बताया कि वह कुछ कपड़ करने जैसी रचना कर रहे थे मैंने सोचा साइट ठीक हो मैं उन्हें गलत सोच रहा हूं कैसे भी वे एक अच्छे आदमी नहीं थे वे मुड़े और अपने प्रदर्शन मीज की और मुझे दूर की और चले गए वहाँ उन्होंने एक बटन को दबाया मैंने प्रकास को तार में आते हुए देखा और मैंने देखा कि वे ख्याता का प्रभा मंदल अश्यरे के साथ दोखा दे रहा है वे अती तीवरता के साथ अचंबित होते हुए दिखाई दिये और कस के पकड़ो उन्होंने कहा मैंने ऐसा किया मैंने तारों को कसकर पकड़ा नी चोड़ दिया वे ख्याता नी मेरी और देखा और अपनी आँखों को मला वे भोचके रह गये थे जो हर एक को लगभब किसी को भी जो प्रभा मंदल को देखने की योगिता ना रखता हो उसे भी दिखाई पड़ रहा था या असपश्ट था कि इन व्यक्षाता को भी इससे पहले इस प्रकार का अचंबा नहीं हुआ था दूसरे विद्यार थी आशर से खुलेवे मूँ से उनके मूँ की और ताकते रहे वे नहीं समझ सकेगी ये सब किस संबंध में था उन्होंने इस बात का कोई अनुमान नहीं था कि इसका आसे क्या था सीखरी बटन को बंद करने के बाद वैक्षाता वापस मेरी तरफ आए और उन्होंने मुझ से दोनों तार वापस ले लिये उन्होंने कहा यहां कुछ गड़बढ है सैथ तार जुड़ेवे नहीं है उन्होंने दोनों तार अपने हाथ में ले लिया और हाथ में लिये हुए अपनी मेज की ओर चले गए एक तार उनके बाए हाथ में था और दूसरा दाए हाथ में दोनों तारों को हाथ में लिये वे उन्होंने आगे बढ़कर अपनी एक उंगली से बटन को चालो किया तब एक तीखी यो के साथ में एक प्रकार की भबग जैसी फूटी बटन बंद करो ये मुझे मार डाल रहा है इसी समय उनके सरीर में गाठे जैसी लग गई मानों की उनकी सभी मान स्पेसियां बान दी गई हो और लकवा खा गई हो वे अभी भी चिचिया रहे थे और चीक रहे थे और उनका प्रभामंडल डूबती वे सूरज की तरह दिखाई दे रहा था कैसे बहुत मज़ेदार मैंने सोचा मैंने अभी तक ऐसे कोई इतनी सुन्दर चीज जैसे इस आदमी के प्रभामंडल में थी नहीं देखी है वे ख्याता के लगतार निकले हुई चीखे दूसरे लोगों को जल्दी ही कमरे में ले आई एक आदमी ने इसका जायजा लिया और मेज की ओर दोड़ा और बिजली के बटन को बंद किया बेचारा गरीब वेख्याता कापता हुआ और पच्सिनी से लगपत हुआ फर्स पर गिर गया उसकी नजर में एक बेचार गय थी उसकी चहरे पर पीला हरा सा रंग च्छा गया था अंत में वो मेज के किनारे को पकड़ता हुआ खड़ा हुआ तुमने मेरे साथ ऐसा किया मैंने जवाब दिया मैं मैंने कुछ नहीं किया आपने मुझे ये तार पकड़ने के लिए कहा था मैंने पकड़े तब आपने ये मुझसे वापस ले लिया और ऐसा दिखा मानों की आप मरने वाले हैं उसने कहा मैं इसे नहीं समझ सकता मैं इसे नहीं समझ सकता मैंने उत्तर दिया आप क्या नहीं समझ सकते मैंने उन चीजों को पकड़ा जिनके बारे में आप कह रहे थे उन्होंने मेरी और देखा क्या वास्तों में तुम्हें कुछ नहीं महसूस हुआ क्या तुम्हें खुजली या ऐसी कोई और चीज महसूस हुई ठीक मैंने कहा मैंने एक हलकी सी सुख़द गर्मी महसूस की और इसके अलावा कुछ नहीं मैं क्यों महसूस करूँगा दूसरे वेक्षाता नी जिसने बटन को करिंट को बंद किया था कहा क्या तुम इसे दुबारा फिर कोसिस करके दिखाओगे मैंने कहा वास्तों में मैं करूँगा जितनी बार आप चाहेंगे उतनी बार करूँगा इसलिए उन्होंने तार मुझे दे दिये उन्होंने कहा अब मैं बटन चालू करने जा रहा हूँ मुझे बताओ क्या हो रहा है उन्होंने बटन दबाया और मैंने कहा ये एक मज़िदार हलकी सी गर्मी है इस विसे में चिंता करने के कोई बात नहीं ये ठीक वैसा ही है मानो की मैं अपने हाथों को आग के काफी समीप रखे हुए हूँ उन्होंने कहा इसे कसकर पकड़ो और मैंने वैसा किया मैंने वास्तों में कसकर पकड़ा जब तक कि मान्स पीसिया मेरे हाथ के पीछे के तरफ खेज कर खड़ी नहीं हो गई उन और पहले वाले वैक्षाता ने एक दूसरे की और देखा और धारा का प्रवाब बंद कर दिया तब उनमें से एक ने दोनों तारों को देखा और उनके सीरों पर कपड़ा लगाया और उन्हें अपने हाथों में हलके से पकड़ा बटन चालू करो उसने दूसरे से कहा इसलिए दूसरे वैक्षाता ने बटन चालू किया और दूसरा वैक्षाता जिसके हाथ में कपड़े लपेटेवे तार थे सीगरी जमीन पर गिर गया उसने कहा ओ यह अभी भी चालू है उसने कपड़े से ढखेवे दोनों तारों को फिर से छूकर देखा उसमें अभी भी नीले रंग की दृस्य पूर्ण आभा थी और तभी तार के सीरों से पिगलेवे धातु का एक टुकड़ा उचल कर गिरा अब तुमने फ्यूज उड़ा दिये हैं एक ने कहा और वह कहीं दूसरी जगा कुछ मरमत करने के लिए चला गया धारा दुबारा चालू हो जाने के बाद उन्होंने विद्युत के सम्बंध में विख्यान देना सुरू किया उन्होंने कहा कि वे मुझे ये दिखाने के लिए कि विद्युत क्या कर सकती है 250 वोल्ट का जटका देने की कोसिस कर रहे थे मेरी खाल विशीश रूप से सुस्क है और 250 वोल्ट की धारा ने मुझे बिलकुल भी प्रभावित नहीं किया मैं अपने हाथों को पूरी तरह से इस बात से अन्भिग्य रहते हुए कि वे चालू है या बंद धारा के प्रमुक्ष्रोतों पर रख सकता हूँ वे चारा गरीब विख्याता इस प्रकार का बिलकुल नहीं था वो विद्युद धाराओं के प्रतिविसीस रूप से प्रभावित होने वाला था वे च्छान के अवधी के दौरान उन्होंने कहा अमेरिका में यदि कोई व्रक्ती हत्या करता है या वकील कहे कि ये हत्या का अपरादी है तो आदमी को विद्युद से मार दिया जाता है उसे एक कुर्सी में फीते से बान देते हैं और उसके सरीर से धारा प्रवाहित करती हैं जिसे वो मर जाता है मैंने सूचा कि ये कितना मज़िदार है मैंने आशरे किया कि ये मेरे साथ क्या करते यद पी मुझे इसके लिए प्रत्ने करने की कोई इच्छा नहीं थी तीसरा अध्याय चिकित सकी ये अध्यनकाल एक नम भुरा को हासा चुंकिं के उपरी वाली पहाड़ी से घिर कर घरों को लपीटते हुई जिसने नदी नीचे खड़े जहाजों के मस्तूलों दुकानों में जल रही रौस्नियों को नारंगी पीले रंग के धूंदली रौस्नियों में बदल दिया आवाजों को मन्धा कर दिया नीचे आया सायद इसने चुंकिं के एक भाग के दिखावट को ही सुधार दिया होता सीड़ियों पर से लुड़कने की आवाज आई और कोहरें में होकर दौंदल के में से एक बुढ़ा नजर आया और चीगरी आँखों से उजल हो गया यहां भयानक रूप से सांती और किवल दबी हुई धीमी आवाजे थी एक मोटी कंबल की तरह से कुहरा सब और मारक रूप में था हुआंग और मैंने दिन भर की सभी कक्षाएं पूरी समाप्त कर ली थी और इस समय देर साम हो रही थी हमने महाविद्याले की चीर फाड कक्षों से निकल कर बाहर जाने का और ताजी हवा में सांस लेने का निश्य किया बदले में हम इस कोहरे में घिर गए मुझे भूख लगी थी इसी प्रकार हुआंग को भी नमी हमारी हड्यों में घुज गई थी और उसने हमको एकदम जमा दिया था चलें और कुछ खाना खाएं लोबसांग मैं एक अच्छे स्थान को जानता हूँ हुआंग ने कहा ठीक है मैंने जवाब दिया मैं हमीसा मज़िदार चीजों के लिए तयार रहता हूँ तुम मुझे क्या दिखाना चाहते हो ओ, मैं तुम्हे यह दिखाना चाहता हूँ कि बाजार, इसके जैसा कि तुम कहते हो हम चुंकिंग में अच्छी तरह रह सकते हैं वह मुड़ा और उसने रास्ते की अगवाई की और गोया की वह मुड़ा और अंधेपन से लगातार तब तक चलता रहा जब तक कि वह गली के किनारित नहीं पहुँच गया और उसने दुकान को नहीं पहचान लिया हम प्रवीस्तवार में होकर जो एक पहाड के बगल से एक छोटी गुफा के तरह दिख रहा था थोड़ी दूर तक पहाडी के नीचे गए बाहर के तुलना में अंदर की हवा कुछ घनी दिख रही थी लोग धुमरपान कर रहे थे और दुरकंधयुक धुमों को हवा में बादल के तरह उड़ा रहे थे यह लगभग पहली बार ही था कि मैंने इतनी बड़ी संख्या में लोगों को धुमरपान करते हुए देखा लोगों को सूर्पतरश्थित ब्रांडों से अपने मुह को जलाते हुए और धुए को अपनी नाग के नकवों से निकालते हुए दीखना यह एक सदा सैता ही थी एक आदमी ने मेरे मुहित रूप से टक्टके लगा कर दीखने को आकर्शित किया वह ना केवल अपने नकवों से ही धुआ निकाल रहा था बलकि अपने कानों से भी धुआ निकाल रहा था मैंने हुआंग को इस ओर संकीत किया ओ, वह उसने कहा तुम्हें मालूम है वह एकदम बहरा है उसके कान के परदे अंदर खुज गए है या उसके पास एक अच्छी सामाजिक पुंजी है कि उसके पास कान के परदे ही नहीं है जो कि धुए को रोक सके इसलिए वह इसे अपने नकूँ और कानों की तरफ भी भीजता है वह एक विदेशी की तरफ चाता है और कहता है आप मुझे एक सिगरेट दे और तब मैं आपको कोई ऐसी चीज दिखाऊंगा जिसे आप नहीं कर सकते वह उसी भी धुए में रखता है यद भी ऐसा कुछ नहीं है चले खाना खाए मैं खाने के लिए ओडर दूँगा हुआंग ने कहा मैं यहां से अच्छी तरह परीचित हूँ और नियूनतम मुले पर अच्छी से अच्छी चीजों को प्राप्त कर लूँगा यह मुझे अच्छा लगा मैंने पिछले कुछ दिनों में कुछ अच्छी तरह खाया भी नहीं था हर चीज इतनी अंजान थी और विसीस रूप से खाना एकदम विदेसी जैसा था हुआंग ने वेटरों में से एक से कुछ कहा जिसने एक छोटी कौपी के ऊपर कुछ लिखा और तब हम बैठें और बारचित करते रहें खाना मेरे लिए समस्याओं में से एक है मैं उस तरह का भूजन नहीं पा सका जिसके लिए मैं अभ्यस्त था और मुझे दूसरी चीजों के साथ मांस और मचली खानी पड़ी मेरे लिए तिब्बत के एक लामा के रूप में वास्तों में ये क्रांती जैसा था लेकिन लासा में पोटाला में मुझे अपने वरिष्टों द्वारा बताया गया था कि मुझे इन विदेसी खानों के लिए अभ्यस्त होना पड़ेगा और मुझे इस प्रकार के खानों के लिए छमादान भी प्रदान किया गया था तिब्बत में हम पुजारी लोग मांस नहीं खाते हैं परन्तु ये तिब्बत में ही था और मुझे निवास को जारी रखना था ताकि मैं अपने निर्दिष्ट कारे को पूरा कर चकों जैसा खाना मैं चाहता था उसे प्राप्त करना असंभो था इसलिए मुझे ये सड़ा गला गंदा सा खाना स्वेम से विद्रो करते वी खाना पड़ा और ये प्रदर्शन करना पड़ा कि मैं इसे पसंद करता हूँ हमारा दोपहर का खाना आया आधा कच्छुआ जिसके साथ समुद्री घूंगे सजे थे उसके बाद मेंड़कों की कड़ी जिस पर बंद गोभी की पत्यां सजाए गई थी ये काफी अच्छे थे परंतो मुझे अपना तसंपा ही पसंद था इसलिए चीजों को अच्छा कहते हुए मैंने कड़ी के मिंड़कों को खाया जिसके साथ में नूडल और चावल भी थे हमने चाय पी तिब्बत के बाहर रहने पर भी एक चीज थी जिसको तमाम तरह के पुट्सान होने के बावजूद मैंने कभी नहीं चुआ मैंने कभी नसीले पेयों का प्रियोग नहीं किया कभी नहीं कभी नहीं हमारे विश्वास के अनुसार इन नसीले पेय पदार्थों के तुल्ना में दूसरा कुछ में इससे खराब नहीं हो सकता सराबी होने के तुलना में कुछ भी इससे खराब नहीं हो सकता हम सोचते हैं कि सराबी होना सबसे अधिक भयानक पाप है जबकि सरीर जो कि आकासिय यात्राओं का वाहन और अध्यात्मिक अंग है पूरी तरस सराब में तरबतर हो ये सरीर से बाहर निकल जाता है और ये तमाम अस्तित्मों को दिखाने के लिए चारे जैसा साबित होता है केवल यही जीवन नहीं है बहुत एक सरीर तो एक अभिवक्ती मातर है जो सभी अभिवक्तियों में सबसे निचले स्तरकी होती है और कोई जितना ज़्यादा पीता है अस्तित्म के दूसरे धरातलों पर वह उतना ही ज़्यादा अपने सरीर का नुकसान करता है ये अच्छे तरह ग्यात है कि पियककड, गुलाबी हाँ थी और कई चीजे जो उत्सुक हैं और जिनका भौतिक विश्व में कोई सानी नहीं है, देखते हैं हमारा ये विश्वास है कि ये कुछ दुस्ट आत्माओं के प्रकाटे हैं कुछ ऐसे अस्तित्व जो भौतिक सरीर को कुछ नुकसान पहुचाना चाहते हैं ये अच्छी तरह ग्यात है कि जो पिये हुए हैं वे अपने उचित भावनाओं के प्रभुत्व में नहीं हैं इसलिए मैंने कभी भी नसीले पदार्थों को किसी भी समय नहीं चुआ यहां तक की मक्की की सराब या चावल की सराब भी ऐसा है रंग रोजन की हुई बत्त की उन लोगों के लिए जो मांस खाना पसंद करते हैं बहुत अच्छी होती है मैं वास्तों में बांस की कलिकों को अधिक पसंद करता हूँ यह पश्यमी देशों में प्राप्त नहीं हो सकती इनका निकटतम विस्थापन और जवाइन जो कुछ यूरोपिये देशों में पैदा होती है का एक रोप है अंग्रीजी अजवाइन इससे बिलकुल अलग होती है और वा उतनी उप्युक्त नहीं होती चीनी खाने के बारे में कुछ कहते हुए संभौता ये कहना कुछ और दिल्चस्प हो सकता है कि कटी हुई स्वे जैसा कुछ भी अच्छा नहीं होता यह मात्र एक नाम है जो चीनी खाने किसी भी तरह के चीनी खाने के लिए सामाने रूप से लिया जाता है यदि कोई वास्त्विक रूप में अच्छा चीनी खाना खाना चाता है तो उसे प्रथम स्रेनी के संपून चीनी रेस्ट्रों में जाना चाहिए और उसे दम पुक्त कुकुर मुद्दे और बास की कल्यों को खाना चाहिए तब उसे मचली का सूप पीना चाहिए उसके बाद रीग रोगन की हुई बत्थक आपको चीनी रेस्ट्रों में कहीं भी नकासीदार चाकू नहीं मिलेगा परंतो वेटर एक छोटी कुलहाडी या वोसीलों के लगाए जिससे वो बत्थक को आपके चाहेवे आकार भी चकतियों में काट देगा जब ये आपके द्वारा अनुमोदित कर दिये जाते हैं तब इने ताजी प्याज के साथ सैन्विच जो फीकी बेस्वाद डबल रोटी होती है के अंदर लपीट दिया जाता है कोई इन छोटी सैन्विचों में से ले सकता है और अपने मूह का स्वाद खराब कर सकता है खाना कमल के पत्तियों के साथ और यदि आप चाहे तो कमल ककड़ी के साथ समाप्त होता है कुछ लोग कमल के बीज भी पसंद करते हैं परन्तु जो कुछ भी हो आपको प्रियाप्त मात्रा में चीनी चाहे भी चाहिए ये उस तरह का खाना था जो हमको होटलों में जो हुआंग के अच्छे तरह परिचित थे खाना पड़ा कीमते आशर जनक रूप से उचित थी और अंत में जब हम अपनी यात्रा को पूरा करने के लिए उठे हम काफी अच्छी प्रसंद मुद्रा में थे अच्छी तरह भारे बेट अच्छा खाना और दुबारा से फिर कोहरे का सामना करना इसलिए हमने क्वाइलिन जाने वाली सड़क के सहारे गली में उपर की और चलना सुरू किया जब हम कुछ दूर तक चल चुके थे हम इस सड़क पर दाई और अपनी मंदिर की और जाने वाले रास्ते पर मुड़े जब हम वापस आएं तो ये प्राधना का समय था हवा नहीं चल रही थी और खंबों के सहारे टिक्किया लटकी हुई थी और खुस्मों के बाद गतिहीन होकर अधर में लटके हुए थे टिक्किया लाल पदार्थ की होती है जिनके उपर सुनहरा चीनी संकित लगा रहता है ये टिक्किया पूर्वजो की थी और उसी तरह उप्योग में लाई जाती थी जैसे कबर के उपर लगाया गया पत्थर जो पश्चमी देसों मृतक को सम्मान देने के लिए लगाया जाता है हमने होताई और कुवान इनको जो अच्छे जीवन के देवता और करुणा के देवी है को नमन किया और अपनी प्राथना सभा के लिए धुन्दियाले रूप से प्रकासित मंदिर के अंदर की और अपने रास्ते पर गए उसके बाद हम अपने साम के खाने को प्राप्त नहीं कर सके बलकि बदले में कंबलों में लुढ़क गए और नीद में प्रफिस्ट हो गए चीर फार के लिए लासो का कभी भंडारन नहीं किया जाता था चुंकिंग में किसी भी समय लासो का उपलब्द होना एक अत्यंत साधारन सी बाद थी बाद में जब युद्ध सुरू हुआ हमें जितनी आवशकता थी उससे अधिक लासे मिलने लगी थी परन्तु ये जो चीर फार के लिए प्राप्त की जाती थी उन्हीं हम एक दाखाने में जिसे साधानी पूर्वक ठंडा रखा जाता था रखते थे जैसे हमें सड़क पर से या किसी अस्पताल से कोई ताजी लास मिलती हम एक अत्यंत सक्तिसाली नी संक्रामक उसकी कमर में सुची भेद करके उसकी सरीर में लगा देते थे जो उसको कुछ महीनों के लिए सुरक्षित रखता था तलघर में जाना उन लासों को पटियों के उपर देखना और ये देखना कि उनमें से अधिकांस पतली लासे होती थी बहुत मज़िदार था हम बहुत तीवर मदभीद रखते थे कि सबसे ज़्यादा पतली कौन लेगा मोटी लासे चीर फार के लिए अत्यन्त तकलीव दे थी उनमें परिश्रम बहुत होता था और परिनाम बहुत कमाता था किसी को लगातार काटते काटते चीर फार करते चले जाना था तब कहीं उसे नस्या धमने मिल पाती और एक एक करकी तमाम पर्तों को उन मोटी मान स्पीसियों में से उतारना पड़ता लासों के कोई तंगी नहीं थी हमें लगातार जल्दी जल्दी इतनी लासे उपलब्द हो जाती थी कि हम उन्हें जिसे हम आचार कहते थे कि तरस टंकी में रखते थे वास्तों में किसे लास को तसकरी के दोड़ा अस्पताल में लाना उतना आसान नहीं था क्योंकि उनके कुछ रिस्तेदार इन सारी चीजों का अत्यंत जोरदार विरूत करते थे उन दिनों में नौजवान बच्चे जो सड़कों पर मरते थे बहुता यात में थे अथ्वावी वयस्क जिनके परिवार इतने अधिक गरीब थे कि उनका अंतिन संसकार नहीं कर सकते थे अंधिरे में लासों को गल्यों में छोड़ दिया करते थे तब हम चिकित्सा के छात्र भूर सुबह में अच्छी से अच्छी और वास्तों में सबसे पतली लासों को छाट कर लाने के लिए जल्दी जल्दी बाहर जाते हम पूरी लास को खुदी अपने लिए लेते थे बहुधा हम दो छाद्र एक लास पर एक साथ काम करते थे उनमें से एक सिर्की ओर दूसरा पैरों की चीरफार करता था ये अधिक सहयोग पूर्ण था यदि हम किसी परिक्षा के लिए अध्यन कर रहे होते तो बहुधा हम अपना दो बहर का खाना चीरफार वाले कक्ष में ही खाते थे एक विद्यार्थी को एक लास के पेट की उपर फैले हुए अपने खाने के साथ जबकि उसकी किताब जिसे वह पढ़ रहा था किसी तक्ति के सहारे उस लास की जांखों पर पढ़ी हो देखना ये कोई औसामाने बात नहीं थी उस समय हमें ऐसा कभी नहीं लगा कि हमें इन लासों के साथ रहने के कारण कुछ भयंकर गंभीर संक्रमन भी हो सकते हैं हमारे प्रचारे डॉक्टर ली नमिंतम अमेरिके विचारों को जानते थे कुछ अर्थों में वो अमेरिके विचारों के नकल करने के लिए लगबग पागल थे परन्तु कुई बात नहीं वो एक भले आदमी थे एक अत्यंत तीवर बुद्धी वाले चीनी जिनको मैं मिला और उनके साथ में अध्यन करना एक अत्यंत आनन दायक अनभो था अच्छा था हमारा कॉलिज और उसके साथ जुड़ा हुआ अस्पताल बंदरगाह की गोदी से काफी दूर था सीडियों वाली गली के पास अच्छे मौसम में हमें नदी के पार सीडिदार खेतों के पार अच्छा सुहावना दृष्ट दिखता था क्योंकि ये अत्यन थे विशिष्ट स्थिती में था वास्तों में ये एक बहुत विशिष्ट स्थान की पहचान का चिन्ह था बंदर काह में गली के पास वैपारिक छेतर में एक पुरानी इतनी पुरानी जैसे लगता हुआ बिलकुल गिरने ही वाली है एक दुकान थी जिसका लकड़ी का काम घुन्ने खालिया था और बोडो पर से पेंट की चकतियां उखड रही थी दर्वाजा चीर्न सीर्न और सुखा रोग से ग्रसित जैसा दिखता था इसकी उपर भड़कीले रंग से चित्रित किया हुआ चीती का एक कटाउट था ये इस प्रकार विवस्थित किया गया था कि इसका जुकाओ प्रवीस द्वार के पीछे की तरफ आता था जम्हाई लेती हुए जबडे और भयानक रूप से क्रूर दिखने वाले दात और पंजी जो किसी भी व्यक्ति के जिहन खौफ पैदा करने के लिए काफी थे यह चीता, सहस और संतानुत, बादक, सक्ति को प्रदर्शित करने के लिए बनाया गया था जो पुनसत्व के लिए पुराना चीनि प्रदर्शन चिन्ण है ये चुके हुए लोगों के लिए उनको प्रकासित करने के लिए और जो अपने अधिक आनंद प्राप्ती के लिए अधिक पौरुशत्व प्राप्त करना चाहते थे एक दुकान थे और ते भी यहां कुछ दवाएं चीते का सत्व या जिन सेंग के जड़ का सत्व जब वे बच्चे पैदा करना चाहती थी और किनी दूसरी कारणों से ऐसा नहीं कर सकती थी लेने के लिए आती थी चीते के सत्व अथ्वा जिन सेंग के जड़ के सत्व में कुछ ऐसे पदार्थ, ऐसे तत्व जो पश्चिम विज्यानी के लोगों ने काफी सोध और वैपार के बाद अभी आवस्कृत किये हैं होते थे जिनसे की आदमी और औरती इन मुश्किल समयों में निजात पा सकते थे चीनी अथ्वा तिब्वती इसके बारे में आधुनिक सोध कारे के विशे में इतना नहीं जानते हैं इसलिए फीज के बारे में कुछ भी प्रदर्शन नहीं करते हैं इन दवाओं को तीन या चार हजार साल पहले से उप्योग कर रहे हैं ये तत्य है कि यदि पश्चिमी लोग सहयोगी प्रवर्ती के हो तो पश्चिम पूर्व से बहुत कुछ सीख सकता है परन्तो इस पुराने दुकान पर मुड़ने से पहले जिस पर भयानक चीता नकासी से गढ़ा गया था और इसके उपर पेंट से लिखा गया था जिसमें एक खिड़की थी जिसमें अजीब अजीब तरह के चूर्णे थे ममीज थी और कुछ रंगीन द्रवों की बोतले थी ये एक पुराने धंग की डॉक्टर की दुकान थे जहां पर कामो तेजग पदार्थों के रूप में चूर्ण रूप में पीसे गय मेंधा बारा सिंगा के सिंगों का चूर्ण प्राप्त किया जा सकता था तदा दूसरी तरह के अजीब-जी मीश्रणों को प्राप्त किया चा सकता था इन इस्थानों में गरीब रोगी जो अस्पताल में इलाज के लिए अत्वा आधुनिक सलेचिकित्सा के लिए नहीं चा सकता था वह चाता था इसके बदले में ठीक उसी तरह से जैसे उनके पिताजी आया करते थे और सायद मरने के पहले उनके बाबा भी आते थे वो इस गंदी सी दुकान पर आता था वो अपनी सिकायतों को प्रभारी डॉक्टर को बताता था जो लकडी के एक भूरे कटगरे के पीछे एक उल्लू की तरह बैटकर मोटे मोटे चस्मों में होकर उनको देखता था वो इस प्रकरण में और इनके लक्षनों के उपर चर्चा करता और तब वो बुढ़ा वैद्य अपने सिर को हिलाता और अपनी उंग्लियों के पूर्वों से छूता हुआ वो अशर जनक रूप से आवस्थक दवाओं को देता एक मानिता यी थी कि दवाओं को उनके विशीज तरीकों से रंगा जाता था ये इतिहास से भी पहले समय का और लिकित कानून जैसा था पेट से सम्मंधित बीमारियों के लिए पीले रंग की दवाइयां हरदय रोगों अथवा रक्त से सम्मंधित बीमारियों के लिए लाल दवाइयां दी जाती थी पित्या जिगर के सिकायतों के लिए अत्वा अत्यतिक रूप से खराब गुस्से के लिए हरे रंग की दवाईयां दी जाती थी मरीज जो आँखों से परिशान हो उनके लिए नीले रंग के लोशन दी जाते थे आद्मी की सरीर का आंत्रेक भाग इस समबंद में समस्या मूलक था कि उसे किस रंग के दवा दी जाये यदि किसी आद्मी को अंद्रोनी दर्द है जो कि आतों की खराबी के वज़ा से है तो उसको भूरे रंग के दवाई दी जाती थी गर्वती माताओं को जैसा कि बताया गया था किसी कच्छुए का पिसा हुआ मांस तथा जब तक वो इसके प्रति सचेत हो सकी उसे पहले ही और उसके गर्व पूरे होने के दिनों का सही से हिसाब ना रखा गया हूँ बच्चा लगभग बिना दर्द के आसानी से पैदा हो दिया जाता था एक हिदायत थी घर जाओ टांगों के बीच में अपना चोंगा पहनो ताकि तुम्हारा बच्चा जमीन पर ना टपक पड़े और तब इस कच्छुए के मांस का चूर्न खाओ पुराने आपंजिक्रित चीनी डॉक्टर अपना विज्यापन कर सकते थे और इसे वे बहुत भाव्य प्रदर्शन के रूप में करते थे वह सामाने तब अपने घर के उपर पेंट किया हुआ बड़ा सा चिन ये दिखाने के लिए कि वह कितना अच्छा चमतकारी व्यद्य है एक बड़े चिन्य का अपयोग करते थे केवल इतना ही नहीं बलकि वह अपने प्रतिक्षा कक्ष में और सल्य कक्ष में उन तमाम पदकों को और वैजंतियों को जो उन्हें धनी और भैभीत मरीजों के इलाज के बाद ये प्रमानित करते हुई मिली है कि किस चमतकारी तरीके से उसने उन रंगीन दवाओं के दवारा चूर्ण और घोलों के दवारा उस अग्यात का और विग्यात बीमारी से इलाज किया था गरीब दन्चिकित सक अर्थात पुराने ढंके दन्चिकित सक इतने सौभागे साली नहीं थे अधिकांस्ता उनके पास कोई खास घर नहीं होता था जिसमें वे अपने मरीजों को देख सके बलके वे सड़क पर बैठ कर मरीजों को देखते थे सिकार एक संदूक पर नीचे बैठता था और उपर बैठ कर दन्चिकित सक तमाम तमासमीन लोगों की भीड के बीच में चुभाते और दबाते वे उसका परिक्षन करता था और तब एक चाला के पुन धंक से इसारे बाजी और प्रयास करते वे वे खराब दान्द को उखा कर देता था बढ़ो उनका सही सब्द था क्योंकि यदि बीमार भैभीत हो या अधिक से अधिक सोर करने वाला हो तो किसी दान्द को उखारना आसान नहीं था और उस समय वह दन्चिकित सक सड़क चलते किसी भी आदमी को या अपनी पास में खड़े किसी भी व्यक्ति को उ उसमें कोई निश्य तक उप्योग में नहीं लाया जाता था दन्चिकित सक दूसरे डॉक्टरों की भाति चिन्धों के साथ अथवा पद्गों के साथ अथवा सिग्यापन नहीं कर सकता था, परंतु बदले में वह अपने गले में उन निकाले वे दातों की माला डालता जबकि उसने कोई दांट निकाला वह दांट को उठा लेता उसको सावधानी से साफ करता उसमें होकर एक छेट बनाता और तब वह अपनी गले की माला के मूती के रूप में अपनी दक्षता के प्रमान के प्रसंसा पत्र के रूप में पहनता क्यों उसके पास ऐसे तमाम है वह हमें गंफीर रूप से निरास करता था कि मरीज जिनके उपर हमने इतना अधिक समय खर्च किया है उनकी देखवाल की है और जिनको हमने नमीनतम इलाज दिया है और जिनको हमने महंगी दवाईया दिये वे नजर बचा कर पुरानी चीनी डॉक्टरों के घरों में उनके लवारा इलाज किये जाने के लिए रिंग जाते थे हम दावा करते थे कि हमने मरीज का इलाज किया है और वह जोला चाप डॉक्टर दावा करता था कि उसने मरीज का इलाज किया है परंतु मरीज कुछ नहीं बोलता था वाकीवल इस बात से प्रसन्न होता था कि वो बिमारी से मुक्त हो चुका है हम अपने अध्यान में जैसे जैसे आगे बढ़ते के अस्पताल के वाडो में होकर चलते थे और एक अहर्थ प्राप्त डॉक्टर के रूप में लोगों को उनके घर में उनका इलाज करने के लिए उनके ऑपरेशन में मदद करने के लिए बाहर जाने को तयार थे कई बार हम चोटियों से उन इस्थानों के लिए जिनमें पहुँच पाना बहुत मुस्किल होता नीचे उतरते थे साइद उन इस्थानों के लिए जहां कोई बेचारा दुर्भाग के साली उपर से गिर कर नीचे आ गया हो जिसकी हड्डियां चटक गई हो या मांस लगभग उस सीमा तक लुंज पुंज होकर की जिसे सुधारा नहीं जा सकता नीचे गिर पड़ा हो हम उन लोगों के यहां भी जाते थे जो नदियों पर तैरते हैं मकानों में रहते थे क्यालिंग नदी में लोग जो नौका घरों में या बांस के टट्टियों के उपर जिन पर चटाई विछाई हुई हो और उन पर छोटी छोटी जोपड़ियां खड़ी कर ली गई हो रहते थे यह नदी के किनारे पर हिलते जूलते रहते थे और जब तक हम विसीस रूप से साउधान नहों विसीस कर रातों में किसी की पैर का चूंग जाना अथवा किसी धीले बंधेवे बांस के उपर खड़े हो जाना जूस को नदी में डुबा देता बहुत आसान था तब छोटे बच्चों की उस औपरिहारे भीड के द्वारा जो ऐसे दुरभागे पून अवसरों पर हमीशा महां एकठे हो जाते थे किसी का स्वागत हजी के द्वारा नहीं किया जाता था पुराने चीनी किसान काफी हद तक दर्द को बरदास्त करने का प्रदर्शन करते थे वे कभी सिकायत नहीं करते थे और हमीशा उसके लिए जो हमने उनके साथ किया है कृतग्य रहते थे हम बुढ़े लोगों की मदद करने के लिए साथ उनकी छोटी जोपड़ियों के सफाई करने के लिए और उनको खाना बनाने के लिए भी अपनी सामर्थ के बाहर भी चले जाते थे पर उनको नौजवान पीड़ी के लिए ऐसा करना कोई आनन दायक नहीं था वे तनाव गरस्त रहते थे इससे वे अजीब तरह के विचार प्रकट करते थे मौसको से आयवे आदमी उनके चारो तरफ घूमते फिरते रहते थे जो कि उनको साम्मेवाद के आगमन के लिए तयार कर रहे थे हम इसे जानते थे परन्तो पास खड़े होकर देखने और और सहाय होकर देखने के सिवाए हम कुछ कर नहीं सकते थे परन्तो इतनी अधिक अर्ता पाने के लिए भी हमें विशे के अनेक साखाओं हो विविद्दाओं के साथ अत्तिक मात्रा में एक दिन में लगबग 14 घंटे तक बढ़ाई करनी थी चुम्बकत्व और वैसे ही विद्ध उदाहरन देने के लिए दो ही काफी है वह पहला वैक्षान जो मैंने चुम्बकत्व के उपर सुना मुझे अच्छी तरह याद है तब यह विशे मेरे लिए पूरी तरह से अन्जान था ये उतना ही अन्जान था जितना की विद्ध इस विशे का सिक्षप वास्तों में उतना खुसकवार वैक्ती भी नहीं था परन्तु यहाँ वह वाक्या है जो हुआ हुआंग ने बोर्ड पर लगे हुई सुचनाओं को पढ़ने के लिए ये देखने के लिए कि अगली कक्षा के लिए कहा जाना है भीड में होकर रास्ता बनाया तब उसने पढ़ना सुरू किया अरी लोबसांग उसने कहा उसने मुझे पुकारा अजसाम को हमें चुम्बकत्व के उपर वैख्यान सुनने जाना है हमें यह जानकर प्रसन्यता हुई कि हम एक ही कक्षा में थे क्योंकि हम लोगों के बीच में एक बहुत ही गंभीर मित्रता हो गई थी हम एक चौकोर आकार की जगा में एक कक्षा में उसी ठीक आगे जो विद्धुत के लिए तै की गई थी, गए, हम अंदर घुसे, वहां भी लगवग वैसे ही तमाम उक्करन रखे थे हमें ऐसा लगा कि हम अभी वे विद्धुत के साथ ही विवहार कर रही है तारों के गुच्छे, धातों के टुकडे, जो अंजान रूप से घोड़े के नाल के आकार में मुड़े हुए है काली छड़े, कांच के छड़े और विभिन प्रकार के कांच के संदुक जिनमें पानी जैसा कुछ दिखता था थोड़ी लकडियां और कुछ सीसा, हमने अपना अस्थान ग्रांग किया विख्याता एट कर चलते हुए, भारी भरकम ढग के साथ कक्षा में अंदर अपनी मेज़ पर आए वह एक मोटी व्यक्ति थे, सरीर से भारी और दिमाग से भी भारी निश्यत रूप से अपनी छमताओं के बारे में उनकी कुछ अच्छी राय थी जैसी राय, उनकी छमताओं के बारे में उनकी वे सहयोगी जो अमेरिका में उनसे भी कहीं अधिक रह चुके थे रखते थे जहां से वे दूसरों के साथ पढ़ाने वाले सक्षकों के साथ ये जानती हुए कि वे वास्तों में कितना कम जानते थे वापस लोटे थे ये अपने बारे में अच्छी तरह से निश्चिन थे कि वे प्रतेक चीज को जानती हैं और उनका दिमाग अमोग है कभी गलती नहीं करता उन्होंने अपना स्थान घ्रहन किया और किसी वज़ा से एक लकड़ी की हथोड़ी को उठा लिया और अपनी मेज के उपर जोर से ठोका सांथ वह चिल्लाए यदिपी वहाँ पहले से ही कोई आवाज नहीं थी हम चुम्बकत्व पढ़ने वाले हैं तुम में से कुछ के लिए एक दिल्चस्विस है चुम्बकत्व के उपर उन्होंने कहा उन्होंने एक छड़ को उठाया जो घोड़े के नाल के आकार में मोड़ी होई थी ये उन्होंने कहा अपनी चारो ओर एक छेतर रखती है मैंने तुरन थी चेरते हुए घोड़े का ध्यान किया उन्होंने कहा मैं तुम्हें या बताने वाला हूँ की लोहे के बुरादे के साथ चुम्बक के छेतर के रूप रेखा कैसे बनाई जाती है चुम्बकत्व वे कहते गए जो कि उस बल को जो उसे उसकी रूप रेखा बनाने के लिए प्रेरित करता है लोहे के हरकन को स्वैमी सक्रियक कर देगा मैंने औस आउधानी पूरवग हुवांग को कहा जो मेरे पीछे बैठा था पर उन्तो कोई बेवकूफ भी जब इसे देख सकता है तो इसके साथ छेड़ छाड़ क्यों वैख्याता अतिधिक देज गुस्से के साथ एक्दम उछले ओह उन्होंने कहा तिब्बत का महान लामा जो चुम्बकत्व और विद्धुत के बारे में पहली चीज भी नहीं जानता चुम्बकी छेड़ को देख सकता है क्या वो देख सकता है उन्होंने उंगली से मेरी औ एक मात्र आदमी जो साइद इसे देख सकता है उसने कटाक्ष करते हुए कहा मैं खड़ा हुआ हाँ आदर निये सिक्षक महोदै मैं इसे एकदम इस पश्ट रूप से देख सकता हूँ मैं इन तारों और आसपास प्रकास भी देख रहा हूँ उन्होंने अपने लकड़ी के हथोड़े को दुबारा उठाया और लगातार कई बार अपने मेज पर मारा तुम जूट बोलते हो उन्होंने कहा कोई इसे नहीं देख सकता यदि तुम इतने होसियार हो तो आओ और इसे मेरे सामने बोड़ पर खीच कर बताओ तब हम देखेंगे कि तुम किस प्रकार की खिच्डी पकाते हो मैंने ठकेवे अंदाज में आभरी चुमबक को उठाया और चौक के एक टुकड़े के साथ ब्लैक बोड़ की ओर गया मैंने चुमबक को बोड़ के उपर रखा और उसके चारो और उस नीली से रंग की प्रकास की सकल को उतार दिया जो मैं चुमबक से बाहर निकलता हुआ देख रहा था मैंने रेखाएं बनाई और हलकी पट्टियां भी जो छेतर के अंदर थी ये मेरे लिए बहुत आसान काम था मैं इस चंपता के साथ पैदा हुआ था और मेरी ये चंपताएं ऑपरिशन के द्वारा बढ़ा दी गई थी जब मैंने पूर इससे पहले पढ़ा है उन्होंने कहा ये कोई जाल साजी है आधरनीय सिक्षत मैंने जवाब दिया आज के दिन तक मैंने इस तरह के चंपकों को नहीं देखा है उन्होंने कहा ठीक है मैं नहीं जानता कि तुम इसे कैसे करते हो लेकिन ये इकदम सही छेतर है मैं अभी भी क कहता हूं कि तिव्वत में तुमने केवल चाल बाजिया ही सीखी है। मैं इसे नहीं समझता। उन्होंने चुम्बब को मुझ से रे लिया और उसे पतले कागच्छे टुकडे से लपेट दिया। और उस पर लोहे का बुरादा छिड़क दिया। जिससे कि ठीक वैसी ही सकल ज मैं अभी भी तुम्हारा विश्वास नहीं करता। तिबबत की आदमी उन्होंने कहा। मैं अभी भी सोचता हूं कि ये कोई चाल बाजी है। वह चिंतित होकर बैठ गए और तब अपने सिर को हाथों में पकड़कर विश्फोटक आवाज के साथ वह उचले और अपना फिर मेरी हाथ में दिया। तुम उन्होंने कहा। तुमने कहा कि तुम उस चुम्बक के छेतर को देख सकते हो। तुमने ये भी कहा कि और इन तारों के पास की रौसनी को मैं देख सकता हूं। ऐसा है मैंने जवाब दिया। मैं देख सकता हूं। मैं इन्हें आसानी से दे सकता हूँ ठीक है वह मेरे उपर जोर से चिलाए अब हम तुम्हें गलत सिद्ध कर सकते हैं हम सिद्ध कर सकते हैं कि तुम जाली हो वह कुर्शी पर पूरे घुमी और गुस्से में उन्हों अपनी मेज के उपर जोर से हाथ मारे जल्दी से वे कोनी में गए और भुन-बनाते एक डिब्बे को उठाया जिसके उपर के सीरे से एक कोईल के तार निकले हुए थे वह खड़े हुए और उन्होंने उसे मेरे सामने मेज पर रखा अब उन्होंने कहा अब यहां एक बहुत ही दिल्चस्प डिब्बा है जिससे हाई फ्रिक्वेंसी वाला डिब्बा कहा जा उन्होंने मेरी और देखा मानो की कहरे हो मैं देखता हूँ तुम कैसे करते हो मैंने कहा ठीक है ये काफी सरल है इसे ब्लैक बोर्ड के पास रखें अनिथा मैं अपनी स्वरन सक्ती से ही इसका चितर बना सकूँगा उन्होंने मेज के एक कोनी को पकड़ा और मैंने दूसरे सिरे को और हम उसे ब्लैक बोर्ड के ठीक पास ले गए मैंने अपने हाथ में चौक का टुकड़ा लिया और मैं बोर्ड की ओर घूम गया ओह मैंने कहा ये सब पूरा हो गया मैंने आशरे से देखा क्योंकि उसमें केवल तार थी और कुछ नहीं कोई छेतर नहीं मैं उनकी गूमा उनका हाथ एक स्विच पर था उन्होंने विद्धारा का प्रवाब बंद कर दिया था परन्तु एक गंभीर मूर्ती जैसे मुद्रा उनके चेहरे पर थी इसलिए उन्होंने कहा तुम वास्तों में इसे देख सकते हो ठीक है ठीक है कितना अधिक ध्यान देने योग उन्होंने फिर स्विच को चालो किया और कहा मेरी तरफ से घूम जाओ और मुझे बताओ कि ये कब चालो है और कब बंद मैंने घूम कर उनके तरफ अपनी पीट की और मैं उन्हें बताने के लिए सक्षम था बंद चालो बंद उन्होंने उसे बंद अवस्था में छोड़ और उस रवये में जैसे कि एक आदमी जिसके विश्वास को भयंकर रूप से कुचलने वाला जटका लगा हो अपनी कुर्शी पर बैठ कै तब सहसा उन्होंने कहा कक्षा समाप्त मेरी और मुड़ते हुए तुम नहीं मैं तुमसे अकेले में बात करना चाहता हूँ दूसर क्यों कक्षा के बाहर निकाला जाना चाहिए उन्होंने उनमें से एक दो को कंधी से धक्का देते वे बहुत तीजी के साथ कक्षा से भगा दिया प्रवक्ता के सब्द नीची आवाज में थे जब क्लास पूरी खाली हो गई तो उन्होंने कहा अब तुम इसके बारे में हुआ और जो एक विशिष्ट सल लिक्रिया द्वारा मेरे अंदर पढ़ाई गई है मैं प्रभा मंडल को देख सकता हूँ मैं आपका प्रभा मंडल भी देख सकता हूँ इसको देख कर मैं जानता हूँ कि आप विश्वास नहीं करना चाहते आप ये विश्वास नहीं करना मैं ये सिद्ध करना चाहता हूँ कि मेरा खुद का प्रसिक्षन मेरा खुद का ग्यान सही है और यदि तुम प्रभा मंडल को देख सकती हो और निशित रूप से जो मैंने सोचा है वो गलत है बिल्कुल नहीं मैंने जवाब दिया मैं ये कहता हूँ कि आपका पूरा प्रसिक करता है कि मनश्य प्रानी को विद्यूत के द्वारा ही सकती मिलती है क्या बेव क्यूफी की बाती है उन्होंने कहा क्या एकदम उल्टी बात और वे अपने पैरों पर उचल पड़े मेरे साथ प्रचारे के पास आओ हम वहाँ इस बात को तैय करेंगे डॉक्टर ली महा विद्याले के कागज पत्रों के साथ व्यस्त अपनी मीच पर बैठेवे थे जैसे हम प्रविस्ट हुए उन्होंने अपने चस्मे के कांचों के उपर की तरफ से जहगते हूँ हलकी सी नजर से हमारी तरफ देखा तब उन्होंने चस्मे को हमें अधिक स्पश्टा से देखने के लिए उतार दिया आधर्निय प्रचारे वख्याता ने कहा ये आदमी तिब्बत से आया हुआ या आदमी कहता है कि ये प्रभामंडल को देख सकता है और यह भी कि हम मेंसे हरेक का प्रभामंडल होता है ये मुझे बताने का प्रयत्न कर रहा हैगी विद्युत एवं चुम्बकत्व के प्रध्यापक के तुलना में ये मुझसे ज़्यादा जानता है डॉक्टर ली ने हमको बैठने के लिए हलका सा इसारा किया और तब कहा ठीक है पूरे ठीक से संशेप में बताओ कि माजरा क्या है लोबसांग रमपा प्रभा मंडल को देख सकता है ये मुझे मालूम है तुम किसकी बारे में सिकायत कर रहे हो तुम्हारी सिकायत क्या है प्रवक्तानी अपनी कमी को जैसे पूरा किया लेकिन हारदर्नी है प्राचारे उन्होंने व्यक्त किया क्या आप भी ऐसी बेवकूफी की बातों में विश्वास करती हैं ऐसी बकवास ऐसी जालसाजी निशित रूप से मैं करता हूँ डॉक्टर ली ने कहा क्योंकि ये तिब्बत के सरवच लोगों में से है जिनको मैंने सुना है उन्में भी सबसे उचे है पोचो वास्तों में पहाडी से चोटी से गिरते वे लगे डॉक्टर ली मेरी तरफ मोड़े और कहा लोग सांगरंपा मैं तुम्हें पूछना चाहूँगा कि तुम अपने खुद के सब्दों में प्रभा मंडल के भारे में कुछ बताओ ये मान कर बताओ कि हम इस विसे में कुछ भी नहीं जानते हमें बताओ ताकि हम इसे समझ सके और साइद हम तुम्हारे इस विसेस्ट अनुभों से कुछ लाब उठा सके ठीक है ये एक बिलकुल अलग मामला था मैं डॉक्टर ली को पसंद करता था मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने जिस तरह से मामलों को अपनी हाथ में लिया डॉक्टर ली मैंने कहा जब मैं पैदा हुआ ये छमता मेरे साथ थी कि मैं लोगों को जैसे वी हैं उनके वास्तविक रूप में देख सकता था उनके चारों तरफ प्रभा मंडल होता है जो उनके विचारों को जुटलाता है स्वास्त में कोई भी परिवर्दन मान से या अध्यात्मिक अवस्थाएं ये प्रभा मंडल अंदर रहने वाले आत्मा के द्वारा उत्पन किया गया प्रकास होता है मेरे जीवन के प्रारंब के कुछ वर्सों में मैं ऐसा सूचता था कि जैसा मैं देखता हूँ सभी वैसा ही देखती है लेकिन जल्दी मुझे पता लग गया कि ऐसा नहीं है तब जैसा आपको मालूम है मैं एक लामा मठ में प्रविस्थ हुआ साथ साल की उम्र में कुछ और विश्ष्ट प्रस्टिक्षनों में होकर गुजरा लामा मठ में मेरे साथ एक विश्ष्ष सलक्रिया की गई ताकि मैं सुरूम जितना अच्छा देख सकता था उससे और अधिक उस पश्टता के साथ देख सकूँ लेकिन इससे मुझे कुछ अतरिक्त सक्टियां भी मिल गई इतिहास के बहुत पुराने दिनों में मैं कहता गया आदमी के पास तीसरा नेत्र होता था अपनी खुद की गलतियों के कारण आदमी को ये छमता खो देनी पड़ी लासा में लामा मठ में मेरे प्रसिक्षन का यही एक उद्दिश्च था मैंने उनकी उर दीखा और दीखा कि वे इसको ठीक तरह समझ रहे थे डॉक्टर ली मैं कहता गया मनुष्य सरीर पहले एक नीले से रंग की रोसनी से घिरा रहता है साइद एक इंच मोटा ये प्रकास साइद दो इंच मोटा ये पुरे भौतिक सरीर को ढखे रहता है ये वह है जिसे हम इथरिक सरीर कहते है और ये सभी सरीरों में सबसे निम्द स्तरका होता है ये सूक्ष्म और भौतिक सरीरों के बीच का जुडाव है नीली रंग की तीवरता उस आदमी के स्वास्त के साथ बदल सकती है तब सरीर के बाद उस विद्युद सरीर के बाद भी एक प्रभामंडल होता है ये विशीश रूप से इस बात पर निर्भर करती हैं कि सम्मंदित व्क्ति की आत्मनत्ती की क्या अवस्था है उस व्क्ति की आध्यात्मिक सक्षन के स्तर के अनुसार उसके विशारों के अनुसार आकार में बदल सकता है आपका स्वैम का प्रभामंडल आपसे एक आदमी की लंबाई के बराबर दूरी पर है मैंने प्रचारे को कहा ये एक विक्षित आदमी का प्रभामंडल है मनुश्य का प्रभामंडल इसका आकार कुछ भी हो ये रंगों की चक्करदार धारियों से बना होता है जैसे कि साम के वक्त में आकास में बादल तैरते हैं उसी भाती ये उस वेक्ति के विचारों के अनुसार बदलती है ये सरीर के उपर के स्तर है विशी स्तर जो अपने खुद के रंगों की 36 पट्टियां उत्पन्य करती है कल मैंने कहा जब मैं पुस्तकाले में काम कर रहा था मैंने दीखा कि कुछ पुस्तकों में चित्रों को जो पश्चिमी धार्मी का वस्थाओं पर थी इह में कुछ लोगों के बनाएके चित्र थे जिसमें उनके सिर के चारो और प्रभा मंडल दिखाए गए थे क्या इसका या अर्थ निकलता है कि पश्चिम के लोग जिनको मैं विकास के मामले में अपनी से निम्न स्तर का समझता हूँ प्रभा मंडल को देख सकते थे जबकि पूर्व के हम लोग नहीं देख सकते पश्चिमी देशों के लोगों के ये चित्र मैंने जारी रखा किवल अपनी सिर के चारो और प्रभा मंडल रखते थे परन्तु मैं किवल सिर के चारो और नहीं बलके पुरे सरीड के चारो और हाथों के आसपास, उंगलियों और पैरों के आसपास देख सकता हूँ ये ऐसी चीजी हैं जिसे मैं हमेशा देखता रहा हूँ प्रचारे पूचू की और मुड़े, वहां तुम देखो कुछ सूचना है जो मुझे पहले मिली थी, मैं ये जानता था कि रंपा के पास इस प्रकार के सक्तियां हैं इन्होंने इन सक्तियों का उपयोग तिबबत के नीता की और से किया था, यही कारण है कि वह यहां हमारे साथ अध्यन कर रहे हैं ताकि ये आसा की जाती है कि वह किसी विशीज युक्ति को विक्सित करने में सहयोग कर सके जो की संपूर्ण मानाव जाती के लिए बिमारियों के पहचान करने और उनका इलाज करने के संबंद में अपने आप में संपूर्ण सबसे अधे लाभदायक हो तुम्हें आज यहां आने के आवशकता क्यों होई उन्होंने पूछा प्रवक्ता बहुत विचार मग्न दिखाई दिये उन्होंने उत्तर दिया हम चुम्बकत्व का प्रयोग सुरू करने ही जा रहे थे और इससे पहले की मैं कुछ दिखा सकू जैसे ही मैंने छेत्रों के संबंध में बोला इस आदमी ने कहा कि वह चुम्बक के चारों और छेत्रों को देख सकता है जो मुझे पूरी तरह से काल्पनिक प्रतीत हुआ इसलिए मैंने इसे ब्लैक बोर्ड पर चित्र बना कर दिखाने के लिए बुलाया मेरे आशरे के साथ वे कहते गए ये छेत्र को ब्लैक बोर्ड पर चित्रित करने में सफल हुआ और ये उस उच्च आवरिती के ट्रांसफॉर्मर की धारा के छेत्र को भी चित्रांकित करने में सफल हुआ परंतु जैसे ही उसके बटन को बंद किया गया इसे कुछ नहीं दिखाए दिया मुझे यकीन है कि ये कोई ट्रिक थी उन्होंने विद्दोही ढंग से प्राचारे की और देखा नहीं डॉक्टर ली ने कहा वास्तों में ये कोई ट्रिक नहीं थी ये ट्रिक बिलकुल नहीं थी क्योंकि ये मुझे ज्यात एक सत्य है कुछ दिन पहले मैं इनके सिक्षक लामा मिंग्या डॉन्डूप को मिला था जो तिब्बत के चतुरतम वेक्ति हैं और उन्होंने मेरे मित्रता के कारण अपने दिल के पूरी भल्मन साहत के साथ कुछ प्रियोगों को किया और उन्होंने यस्द्ध किया कि वे वह सब कुछ कर सकते थे जो लूपसांग्रंपा कर सकता है हम सक्षम थे ये हम लोगों का एक विसीज समू है जो इन मामलों में गंभीर सोधकारे कर रहा है परंतो दुर्भागेवस, पुर्वाग्रा, पीडियों के गुलामी और इर्श्या हम लोगों को इनके निसकर्सों को प्रकासित होने से रोकती रही ये वह चीज हैं जिस पर मैं तब से अब तक खेद व्यक्त करता रहा हूँ थोड़े समय के लिए महां सांती रही, मैंने सोचा की प्रचारे की ये कितनी भल्मन साहत है की उन्होंने मेरे अंदर विश्वास रख्ट किया प्रवक्ता कुछ निरास से दिखाई दे रहे थे वास्तों में मानों की उन्हें बिना बुलाए महमान जैसा अनापेक्षित धका लगा हो उन्होंने कहा यदि तुम्हारे पास ये सकती हे तो तुम याद चिकित्सा का अध्यन क्यों कर रहे हो मैंने कहा, मैं चिकित्सा का अध्यन करना चाहता हूँ और साथ ही साथ मैं विज्ञान का भी अध्यन करना चाहता हूँ ताकि मैं उस यंत्र को बनाने में मदद कर सकूँ जिसे मैंने तिबबत की चांगता उच देशी छित्रों में लिखा था प्राचारे ने बीच में टोका हाँ मैं जानता हूँ कि तुम उन लोगों में से एक थे जो उस अभियान में गए थे मैं उन यंत्रों के संबंध में और अधिक जानना चाहूँगा कुछ समय पहले मैंने कहा दलाई लामा की प्रिर्णा से हम लोगों का एक छोटा दल पहाडियों के स्रंखलाओं के बीच में छिपे हूँ चांग तांग उच्च दीसों के लिए गया था वहाँ आमने देखा कि एक पूरा सहर जो बहुत लंबे समय पहले का है उस समय से भी पहले का जहां तक का इदिहास लिखा गया है एक गुजरी हुई नसल का सहर एक सहर जो एक हिमनत की बर्फ के अंदर आंसिक रूप से दब गया है परंतु वह हिमनत जहां जहां पर वह थोड़ा गर्म था बीच बीच में पेगला उस शिपी हुई घाटी में उसमें बने वे भवन और उन भावनों के यंत्र बिलकुल सही सलामत हालत में थे एक ऐसा ही उपकरण एक डिब्बे के रूप में था जिसको मैंने देखा और उसमें मानवी प्रभा मंडल को देखा और उस प्रभा मंडल से उसके रंगों से उसकी सामाने दिखावट से वे उस व्यक्ति के स्वास्त के संबंध में जानकारी प्राप्त कर सकते थे इसके अतरिक्ते वे ये भी देख सकते थे कि क्या कोई मनुष्य अपनी सरीर में किसी बीमारी से ग्रस्थ होने वाला है क्योंकि ये संभावनाएं सरीर में आने से पहले से प्रभा मंडल में दिख जाती है ठीक उसी ढंग से जैसे कि नजले के जीवानों सरीर में जो खाम आने से पहले काफी पहले प्रभा मंडल में दिखाई दे जाते हैं बिमारियों की सिकायतों की जहलक पानी से पहले उनका इलाज करना व्यक्ति के लिए काफी आसान हो जाता है तब सिकायतें, बिमारियां इससे पहले की वो अपनी पकड जमा सके, पूरी तरह उन्मुलिद की जा सकती है प्रचारे ने अपना सिर हिलाया और कहा बहुत अधिक सूरुची पूर्न है कहते जाओ मैं कहता गया मैं उस पुरानी उपकरन का नया संसकरन अपनी दिमाग में देख पा रहा हूँ मैं उसी तरह की एक युक्ती को विक्सित करने में मदद करना चाहूंगा ताकि कोई आदमी जिसे अतिंद्रिय ग्यान बिल्कुल भी प्राप्त नहीं है डॉक्टर या सलचिकित सक उस डिब्बे में होकर उस आदमी के प्रभामंडल को उनके रंगों के साथ देख सके उसके पास दुलना करने के लिए एक चाठ हो और उस चाठ की सहायता से वह या जानने में सक्षम होगी उस व्यक्ती के साथ वास्तों में गलत क्या है वह बिना किसी परिशान या बिना किसी गलती के या पता लगाने में सक्षम होगा लेकिन प्रवक्ता ने कहा तुम काफी अधिक विलंबित हो चुके हो हमारे पास पहले से ही एक्सरीज का इजाद हो चुका है एक्स किरनी डॉक्टर ली ने कहा ओ, मेरे प्रेमित्र ये इस जैसे उद्देसे के लिए बिल्कुल निरर्थक है वकिवल हड्डियों की भूरी चाया मात्र दिखाती है लूमसांगरंपा हड्डियों को नहीं दिखाना चाते ये वास्तों में सरीर की प्रान सब्ती को दिखाना चाते है मैं इनका जो आसे है उसे कहीं अधिक सही तरीके से समझता हूँ मैं निश्य पूर्वक जानता हूँ कि इनको इस सम्बंध में पूर्वाग रहूं और वेवसाइक इर्श्याओं से लड़ाई लड़नी पड़ेगी उन्होंने फिर से मेरी ओर देखा और कहा परंतो कोई व्यक्ती इस प्रकार की युक्ति के साथ मानसीक सिकायतों के लिए कैसी मदद कर सकता है आधर्णी प्रचारे मैंने कहा यदि किसी व्यक्ती के विभगत व्यक्तित है तो उसका प्रभामंडल वास्तों में इसे सपर्ष्ट रूप से दिखाता है क्योंकि तब इसमें दोरे प्रभामंडल होती हैं और तब मैंने कहा कि उचित उपकरन के साथ उन दोनों प्रभामंडलों को धकील कर एक ही बनाया जा सकता है साइद उच्च अवरिती के विद्धित के द्वारा अब मैं चुकी इसे पश्चिम में लिख रहा हूँ और मैं प बता चुके हैं परन्तुवे कहते हैं कि मैं उनका नाम नहीं बताओं क्योंकि इससे उनकी प्रतिष्ठा की हानी होगी इसके आगे के कुछ अभियुक्तियां दिल्चस्प हो सकती है क्या आपने कभी बिजली के तारों को हलके से कुहरे में देखा है यदि ऐसा है खास दोर से पहारी छेतरों में तो आपने इनके चारों तरफ प्रभा मंडल अवश्य देखा होगा ये तारों को घेलती हुई एक बहुत हलकी रौसनी होती है यदि आपकी दृष्ठी बहुत अच्छी है तो आप रौसनी के लुप-लुप होने को देख सकते हो बढ़ना घटना पुरानी लोग हमारे महान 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 पूर्वज इस Oui उस्पस्ट रूप से आभा मंडल और तीजो मंडल को देख सकते थे क्योंकि वे इन्हें महात्माओं के चित्रों के ऊपर पेंट से चित्रित करते थे निश्चित रूप से। किकि ये किसी कि के कर्पना मातर ही नाप लिया है, मानो शरीर के विवानतर को नाप लिया है, वास्तों में एक अत्यंत प्रसिद अस्पताल है, जहां एक्सरे के सम्बंध में काफी बर्सों पहले से सोधकारे चल रहा था, उन सोधकारियों से पता लगा कि वे मानो आभा मंडल का ही चितर ले रहे थे, परंतु वे इसे समझ नहीं पाएं, वे जो पा रहे थे, न उन्होंने इसकी परवाह की, क्योंकि वे अस्तियों का ही फोटोग्राफ लेने की कोशिस कर रहे थे, सरीर के बाहर रंगों का नहीं और उन्होंने आभा मंडल के फोटोग्राफ को निरंतर मात्र विछोब समझा, दुख कि वे एकसरे के साथ प्रगती करते गए, जो मेरे अत्त विनम्र विचारों में एक गलट ठंग है, मैं पूरी तरह से विश्वस्थ हूँ कि एक थोड़ी से सूध कारे के साथ चिकित सक और सल्य चिकित सक इस आश्यर जनक उपकरन को पा सकती हैं, जो कि बीमार का इलाज कर करने में सहायक होगा, मैं देख पा रहा हूँ कि जैसा मैं बहुत बर्सों पहले भी या करता था एक विश्वस्थ उपकरन, जिसे कोई भी रॉक्टर अपनी जेव में रख कर अपने साथ ले जा सकता है, और जिसे मरीज के सामने रख कर उसकी जांच कर सकता है, जैसे कि द भी जाओं को देख सकता है, वो एकदम ठीक से देख सकता है कि मरीज के साथ क्या गलत है, यह अत्तिक आवशक चीज नहीं है, क्योंकि केवल चांड लेना ही सहायक नहीं होगा कि किसी वेक्ति के साथ गलत क्या है, बल कि यह जानना भी आवशक है कि उसका इलाज कैसे किया जाए और उसे वो उस युक्ति के द्वारा जो मेरे दिमाग में इतनी आसानी सिख कर सकता है विसीस रूप से उन मामलों में जहां पर वेदना मानसिक परिशानी के कारण हो रही हो चौथा अध्याय उराने अभी उमसपरी साम थी मुश्किल से कहीं थोड़ी हवा बैती हुई जिस चोटी के उपर हम चड़ रहे थे उसके उपर के बादल हमसे लगबग दूसो फुट उचाई पर थे ये कृद घने बादल जब वे काल्पिनिक आकरतियों में काल्पिनिक पहाड़े सरंखलाओं के बीच उपर चड़ रहे थे हमें तिबबत की याद दिला रहे थे हुआंग और मैं चीर फाड़ वाले कमरे में एक मुश्किल दिन में थे मुश्किल क्योंकि लासे बहुत लंबे समय के लिए रखी गई थी और उनके दुरगंध बहुत भयानक थी सरने वाली लासों के दुरगंध जिवानों ना सक दवाओं के दुरगंध और दूसरी गंधों ने हमको वास्तों में बुरी तरह ठका दिया मुझे आशर्य हो रहा था कि मैं तिब्बत से जहां हवा सुध थी और जहां के मनुश्यों के विचार भी सुध थे यहां आया ही क्यों कुछ समय बाद हम चीर फाड़ वाले कक्षों से बाहर निकले खुद को धोया और चोटी के उपर चले गए हमने सोचा टहलना और प्रकृति को देखना अब ये अच्छा था हमने साथ साथ दूसरी चीजों को भी देखा क्योंकि चोटी के किनारे पर ताकते हुए हम नीचे की नदी में गुजरने वाले व्यस्त आवागमन को भी देख सकते थे हम कुलियों को जहाज पर सामान लाते हुए बास के लंबे-लंबे खंभों के दोनों तरफ एक टूकरी में रखी भारी-भारी गाठों को जो लगभग 90 पाउंड के वजन तक की भारी हो सकती थी अपने कंधों पर लादे हुए दीख सकते थे परतीक टूकरा पाँच पॉंड का था इस प्रकार कूली 195 पॉंड के बोज को पूरे दिन ढोते रहे थे उनके लिए जीवन बहुत कठिन था पूरी तरह धके वेवे मृत्यू प्रयंत काम करते थे और भरी जवानी में ही मर जाते थे कामों के लिए आदमे उन्हें घोडों के तरह जोतते थे उनसे जानवरों से ज़्यादा खराब वेवहार करते थे और जब वे स्वयम भगच जाते थे और कई बार वे मर जाते थे उसके बाद भी इस समय हमारे चीरफार वाले कक्षों में और नए पैदा होने वाले डॉक्टरों और सल चिकित्सकों के लिए जो उनसे दक्षता प्राप्त करेंगे जो कि जीवित सरीरों को इलाज करने में सहायक होगी हम इस समान उपलब्ध कराते हुए अपनी भालाई के कामों को चारी रखते थे हम चोटी के किनारे से वापस मुड़े और पीडों और फूलों से सुगंदे थोकत बहने वाली धीमी धीमी हवा का सामना किया सामने पीडों का एक छोटा जुर्मुट सा था और उन तक पहुँचने के लिए हमने अपनी कदमों के चाल थोड़ी बदल दी हम कुछ आस पस्ट ओवर निये चीज से आने वाले किसी आकास मिक्ता के अंजान खत्रे को भापते वी कुछ बेचैनी और तनाव भरे अंधाज में चोटी से कुछ पहले रुख गए इस बात के उपर निर्ने करने में समर्थ ना होते हुए कि ये क्या था हमने प्रस्न सुचक दृष्टी से एक दूसरी की ओर देखा हुआंग ने संदिक दिरूप से कहा ये बिजली की कड़क नहीं हो सकती वास्तों में नहीं मैंने उत्तर दिया ये कुछ बेहद अंजान चीज है कुछ ऐसी चीज जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानते हम और निश्य की स्थिति में एक तरफ को कान रखकर सुनते हुए ख होजने के लिए हमने अपने चारों तरफ देखा जमीन में देखा पेडों पर देखा और बादलों में देखा एक लगातार पम बम जो लगातार तीज तर तीज होती जा रही थी कटू से कटूतर होती जा रही थी हमने जब उपर की ओर देखा तो बादलों के बीच एक छे कुछ साउधान हो पाती, ये बादलों में लगबख उल्टी दिसा में चली गई, मेरे भगवान, मैं चिलाया, आकासिय देवताओं में से एक, हमको लेने के लिए आए हैं, वहां ऐसा कुछ भी नहीं था, जो हम कर सकते थे, हम आशरे करते हुए, कि आगे क्या होता है, नहीं सुना था, तब जैसे हमने विचार किया, बादलों के पेट में लात मारती हुई, एक बड़ी जैसी आकृती प्रकट हुई, मानो की वह इस थोड़ी सी कड़क से भी अधीर हो रही हो, ये आकास में चमकी, और परिशान हुई हवा के धपेड़ी जैसी, एक तीखी च चीख चोटी के किनारे के उपर सीधे हमारे सिरो के उपर घुमडी, सोर समाप्त हुआ और उसके बाद सांती थी, हम पूर्ण रूप से हक के बक्के रह गये, पूर्ण रूप से जम्य हुए, एक दूसरी के तरफ देखते हुए, तब एक समान आवेक के साथ हम मुड़े, और चोटी के किनारे की और ये देखने के लिए कि आकास से आनी वाले उस चीज के साथ क्या हुआ था, दौड़े, वह चीज एकदम अजनवी और काफी सोर भरी थी, हमने चोटी के किनारे पर अपने आपको तेजी से गुस्से में जोग दिया, और सावधानी पूर्वप उस चमकती हुई नदी के उपर नजरे गडाने लगें, इसके उपर जमीन पर फैले हुई अजनवी बालोई पटी थी, पंखो वाले की इस समय सांत थे, जब हमने देखा इसमें से ज्वाला के थूग के साथ ही खासी जैसी हुई और काले धुए का गुबार उपर को उठा हम इससे उचल पड़े और पीले पड़ गए, परंतो केवल यही सबसे ज़्यादा अजनवी नहीं थी, हमारे संकालू, भय एवं आशरे के अनुसार बगल से द्वार खुला और दो आदमी वहार आएं, उसमें मैंने सोचा कि यह सबसे अधिक आशर जनक चीज थी, जो मैं यहां समय नस्ट कर रहे थे, हम अपने पैरों पर उचले और हमने नीचे उतरने वाले रास्ते पर दोड़ लगा दी, हम सीडियों पर होकर नीचे गलियों में आवा गमन को अंदेखा करते हुए, सोहादरता को अंदेखा करते हुए तेजी से चले, पानी के किनारे पर जा पानी के लिए कोई नाव नहीं थी, और नाव कोई नाविक, कोई नहीं, वे सभी पानी में उस जगह जहां हम जाना चाते थे, चले गए थे, लेकिन हाँ, एक बड़े पत्थर के पीछे वहाँ एक नाव थी, उसे उठाने के विचार से, और पार जाने के विचार से, हम उ ओ माई गॉड हुआंग चिलाया हमें पार ले चलो ठीक है उस मुढ़े आदमी ने कहा मैं नहीं जाना चाहता तुम्हें वहाँ क्या काम है उसने अपने जालो को नाओं में फेका और पुराने टूटे वे पाइप के साथ जो उसके मुँँ में था नाओं के किनारों से जुक गया उसने अपनी टांगों को क्रोस किया और ऐसा दिखाया मानो कि वह पूरी रात किवल बाती करते भी वहीं रुका रहता हम अधीरता के उन माद में थे आओ बोढ़े बाबा तुम क्या लोगे बोढ़े ने एक भारी भरकम रकम मागी इतनी बड़ी रकम जिससे कि ये पूरी पुरानी सडी नाव खरीदी जा सकती थी हमने सोचा परंतो हम उत्तीजना के हरबड़ी में थे हम उस समय लगबख कुछ भी दे सकते थे हमें नदी के दूसरे पार जाना था हुवांगनी मूलभाव किया मैंने कहा ओ हमको समय व्यर्थ नहीं गवाना चाहिए वो जितना मा वह इस पर उछला और हम उसकी नाव पर तोड़े इस्थिर हो जाओ नौजवान इस्थिर हो जाओ तुम मेरी नाव को तोड़ दोगे उसने कहा ओ बाबा हुआंगने कहा जल्दी करो दिन डूबता जा रहा है गठिया से तूटता हुआ बुढ़ा आदमी आराम आराम से न ले चला नाव को तीजी से ले जाने के विचार में हम व्यग्र थे परन्तु उस बुढ़े आदमी को किसी प्रकार के जल्दी नहीं थी धारा के बीच में भवरों ने हमें पकड़ लिया और उच्छाल दिया तब हमारी नाव फिर से दाएं किनारे पर आ गई और हम दूर किनारे की ओर चले जैसे जैसे हम समीप पहुँच रहे थे समय बचानी के लिए मैंने पैसा गिनना सुरो किया और उसे बुढ़े आदमी की ओर बढ़ा दिया उसने निश्चे है इसको जल्दी से ले लिया हमारे सामने एक अद्भुत मसीन थी वो अमुल्य मसीन जो आस्मान से उतरी थी और जिसके साथ में कुछ आदमी लाए गए थे हमने भै के साथ उसको और अपनी हद दरजे के सीमा तक आश्चरे के साथ उसकी इस पहुँच को देखा दूसरी लोग भी वहां थे परनतों व हम इसके नीचे गए हम सीधे आगे बढ़ें और देखा कि वहां उसमें कोई पहिया नहीं था लेकिन धातों का स्प्रिंग जैसा एक दंड था जिसके किनारे पर जूते जैसी एक अकरिती लगे हुई थी आह मैंने कहा ये एक स्किट जैसा है जो इसे जमीन पर धिमा करता है वहामें अपनी पतंगों पर लगी चीजों जैसा दिखा लगपग आधी डरी हुए हमने मसीन के बगल की और इसारा किया हमने ताजुब के साथ दिखा कि ये एक कपड़े जैसा है जिस पर कुछ हद तक चित्रकारी की गई है और जिसे लकड़ी के राचे के ऊपर तान कर लगाया गया है अब ये वास्तों में कुछ था लगपग आधी दूरी तक पंखों और पूच के बीच में हमने एक पैनल क कुछ हुआ और जब ये खुला तो धक्के के कारण हम लगपग बेहोस हो गये और एक आदम धीमे से जमीन पर उत्रा ठीक है उसने कहा तुम निशित रूप से बहुत अधिक उत्सुक दिखाई देते हो हम वास्तों में हैं मैंने जवाब दिया दिब्बत में मैं इस तरह क की चीजों में उड़ा हूँ ऐसी सांथ चीजे उसने मेरी और देखा और उसकी आँखे फैल गई दिब्बत में तुम क्या करते हो उसने पूछा हां मैंने किया मैंने उत्तर दिया हुआंग बोला मेरा मित्र एक जीवंत बुद्ध है एक लामा जो यहां चुमकिंग में प प्यस्त है उसने कहा उस हवा के मसीन में बैठा हुआ आदमी अभिरूची पूर्ण दिखाई दिया यह अत्यनत सुंदर है उसने कहा क्या तुम अंदर आओगे जहां हम बैठ कर बात कर सके वह मुरा और उसने मुझे अंदर का रास्ता दिखाया ठीक है मैंने सोचा मैंने इस प्रकार के बहुत अनुभो लिये हैं यदि ये आदमी इस मसीन में स्वैम के ऊपर विश्वास कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूँ इसलिए मैं और मेरी दिखा देखी हुआंग भी साथ ही अंदर प्रविस्ट हो गया मैंने तिबबत के उच्छ देसों में इससे बड़ी थी परन्तु ये हमसीन बहुत सोर कर रही थी और हवा को भाड रही थी हिला रही थी उसके अंदर बैठने के स्थान थे काफी आराम दायक स्थान भी हम बैठे तब उस आदमी ने लगातार मेरे साथ तिबबत के उपर प्रश्न पूछना शुरू किया जो मेरे हिसाब से प कारे में बात करते हुए एक अत्यंत भवे मशीन के अंदर था अंत में काफी समय बाद और काफी कस्टों को झेलने के बाद बदले में हम उससे कुछ जानकारी पासके मसीन जिसको वे हवाई जहाज कहते थे को आकास में उडाने के लिए इसमें इंजन लगे हुए थे ये इंजन थे जो आवाज कर रहे थे सोर कर रहे थे उसने कहा ये विसीस इंजन अमेरिकियों द्वारा बनाया गया था और इसे संगाई की एक चीन फर्म खरीदा था जो संगाई से चुंकिंग तक हवाई यात्रा प्रारंभ करने के लिए योजना तयार कर रही थी ये तीनों आदमी जिनको हमने देखा था थे विमानचालत, दिसासुचक और इंजीनियर जो अपनी अंतिम जाच उडान में थे पाइलिट जिससे हम बात कर रहे थे ने कहा हमें मसूर आदमियों में रूची जागरत करनी है और उन्हें उडान का एक अवसर देना है ताकि वे हमारे उद्योग का अनुमोदन कर सके हमने ये सूचते हुए सिरह लाया कि ये कितना सुंदर था और कैसे हमने कामना प्रकट की कि हम भी मसूर आदमी थे और हमें भी उडने का एक मौका मिलना चाहिए वो चलता गया तुम तिबबत से हो क्या तुम वास्तों में एक मसूर आदमी हो कि तुम हमारे साथ इस मुसीन में उडान को आजमाना चाहोगे मैं ने कहा मेरे भगबान मैं सीख ली जितना तुम चाहोगे उडान आजमाऊँगा उसने हुभां के तरफ इसारा किया और उसे ये कहते हुए कि वह नहीं जा सकता बाहर उतर जानी के लिए कहा ओ नहीं मैंने कहा नहीं यदि एक जाएगा तो दूसरा भी जाएगा इसलिए हुआं को खड़ा रहने की इजाज़त दे दी गई जिसके लिए बाद में उसने मुझे धन्यवाद भी नहीं दिया दो आदमी जो पहले से बाहर उत्रे हुए थे जहाज की ओर आए और हाथो की ओर कुछ किया तब वहां एक तीज ध्वनी हुई बम और उन्होंने कुछ और किया अचानक ही एक धक्के जैसी आवाज हुई और भयानक कमपन हुए हम यह सोचते हुए की सायद कुछ दुरघटना हो गई है और हम टुकडों तूटने वाले हैं चिपके रहे लटके रह उस आदमी ने कहा हम अधिक कठोरता के साथ पकड़े नहीं रह सके इसलिए ये उसके लिए मोटा अंदाज ही था हम उरान भरने ही वाले हैं उसने कहा ये एक साधारन घटिया गुल पाड़ा था हिचकोला उभार धमागे की आवाज पहली बार से जादा खराब जब मैं आदमी उडाने वाली पतंगों में गया था ये और जादा खराब थी क्योंकि जटकों के अतरिक्त इसमें सोर था गिनो ना सोर एक अंतिम धक्का लगा जिसने मेरे सिर को लगबग मेरे कंधों के बीच में धकेल दिया और तब एक संसन मानो कि कोई व्यक्ति मुझे नीचे और पीछे की और तेजी से दबा रहा है मैंने अपना सिर उठाने के लिए विवस्तित किया और खिड़की के बाहर के और देखा हम हवा में थे हम उचाई पर चड़ रहे थे हमने नदी को एक चान्दी के धागे की तरह से लंबा होते ह देखा दो नदियां जो मिलकर एक हो गई हमने कबार कच्रा और बेकार वस्ति में छोटे खिलोन जैसे लकड़ी के छोटे छोटे टुकडे तैरते हुए देखी तब हमने चुंकिंग को उसकी गलियों को उन गलियों की सीडियों को जिनको बहुत कठिनाई के साथ बनाया ग भरे भयाबा तीखे ढलान के साथ चिपके हुए थे हमने किसानों को अपने खयाल से कड़ी मेहनत करते हुए देखा अचाना एकदम सफेदी आई पूर्र और बेखबर बेसुद इन जनों की आवाजे भी दपती गई हम बादलों के बीज थे कुछ मिनट बादलों में से न बाहर निकले जो पूरी तरह से सूरे की सुनहरी रोसनी में डूबा हुआ था जब हमने नीचे देखा ऐसा लगा कि ये बर्फ के जमे हुए सागर के उपर फैला हुआ चमकता हुआ सफेद चौन्धियाने वाला आँख को घायल करने वाला प्रकास अपनी आभा की तीवरत के कारण है हम चड़ते गए और अधिक चड़ते हुए मैं इसके लिए साउधान था कि उस मसीन का प्रभारी आदमी मुझसे बात कर रहा था ये उससे उचा है जितना तुम इससे पहले कभी रहे होगे बिल्कुल नहीं मैंने उत्तर दिया क्योंकि जब मैंने आदमियों को उड़ाने वाली पतंगों में यात्रा सुरू की थी तब मैं सत्रह हजार फुट की उचाई पर पहले से ही था इससे उस आदमी को अश्रे हुआ वह बगल की खिड़की में से बाहर को जाकने को मुड़ा पंक डूब गए और हम बगल से तीखी चीक के साथ में गोता खा गय हुआंग पीला हरा चहरावाला हो गया एक भयानक रंग और एक अनकही बात उसके साथ हुई वो अपनी सीट से जटका खाकर बाहर आ गया और जहाज की तलिम ओंधा होकर गिर पड़ा ये उसके लिए कोई सुखद दृश्य नहीं था और उसके लिए सुखद कुछ भी नह होने वाला था मैं इसके लिए हवा की बीमारियों के प्रति हमीशा ही निरापद और प्रभावित था और मुझे सिवाए इस तिकडम में आनंद आने के कुछ भी महसूस नहीं हुआ हुआंग नहीं वह डरा हुआ इसके द्वारान परिशान था जब तक हम जमीन पर उद्र वह केवल एक कापता हुआ मांस का लोंदा था जो कभी कबार दुखपरी आ निकाल रहा था हुआ एक अच्छा वायू यात्री नहीं था हम जमीन पर उतर सके उससे पहले कि उस आदमी ने इंजनों को बंद कर दिया था और तब हम धीमे धीमे नीचे आते हुए और अधिक के लिए की ये आदमी के द्वारा बनाई गए मसीन थी जहाज के बगल से लगे हुए कपड़ों पर धोल बजाने जैसी जमीन की आवाज आ रही थी जब हम जमीन के ठीक पास आती जा रहे थे अचानक उस आदमी ने दुबारा अपने इंजनों को चालो किया और एक बार फ जटका और पूँच की डिस्क की तरस एक चीक और हम चीक कर रुक गये फिर से इंजनों को बंद कर दिया गया और पाइलेट और मैं बाहर जाने के लिए उठे बेचारा हुआंग उठने के लिए तयार नहीं था हमने उसे बाहर निकाला और फिर से स्वस्थ होने के लिए पालू पर लिटा दिया मैं काफी भैभीत था कि मैं काफी कठोर दिल का था हुआंग ओंधे मो पीली रेट पर पड़ा हुआ था जो मीलो लंबी नदी के बीच में जमीन के रोपने उभरे हुई थी वह खास प्रकार की आवाजे निकालते हुए और हलचल करते हुए ओंध करने के लिए जो मसीन को उड़ा रहा था एक अच्छा बहाना दे दिया हमने बाचीत की दुरभागयवस वह तिबबत के बारे में बात करना चाहता था उड़ानों के लिए देश कैसा है क्या हवाई जार्ज वहां उतर सकते हैं क्या पैरासुट के द्वारा उतारी गई से आएं वहां उतर सकती है ठीक है मुझे इस बात का लीस मातर भी खयाल नहीं था कि पैरासुट क्या होते हैं परन्तो सुरक्षित होकर एक तरफ बने रहने के लिए मैंने कहा नहीं हम एक विवस्था की तरफ आएं मैंने उसे तिबबत के बारे में बताया और उसने मुझे जहाजो के बारे में तब उसने कहा मैं अतिधिक सम्मानित अनुभो करूँगा यदि तुम मेरे कुछ दोस्तों के साथ मिलो जो की तिबबत के रहस्यों में अतिधिक दिलचस्पी रखते हैं ठीक है आपके ये मित्र मुझे क्यों मिलना चाहते हैं मैं महा विद्याले में एक विद्यार्थी मातर था और मैं हवा में एक विद्यार्थी बना रहना चाहता था और ये व्यक्ति सामाजिक चीजों के बारे में सोच रहा था मैं तिबबत में उन बहुत थोड़े लोगों में से था जो हवा में उड़े थे मैं आद्मियों को उड़ानी वाली पतंग पहाडों के उपर बहुत उचाई तक उड़ा था यदिपी ये संसनी एक सांट आराम दाया और बहुत आश्रेपुन रही थी फिर भी पतंग तो जमीन से रस्य से बंधी हुई थी ये केवल हवा में उपर जा सकती थी जमीन पर उड़ नहीं सकती थी पाइलिट भले इसे उड़ा था के संबंध में और अधिक जानना चाता था और मसीन में उड़ने के सपने देख रहा था जो कि उड़कर विस्व के किसी भी भाग में कहीं भी जा सकती थी जैसा पाइलिट ने मुझे बताया और वह केवल तिबबत के संबंध में बात के लिए चिंतित हो रहा थोड़ी समय के लिए ये एक कतिरोद जैसा लगा हम एक दूसरे के आमने सामने जमीन पर बालो पर बैठे बेचारा हुआंग कराता हुआ और हमसे किसी प्रकार के कोई सहानुभूती प्राप्त ना करता हुआ अपनी एक बगल में लेटा रहा अंत में हम एक विवस्था प मैंने राजी हुआ मैंने इस संबंद में कुछ वैक्षान देने के लिए अपनी सहमती दी इसके बदले में उसने मुझे दुबारा से हवाई जहाज में ले जाने के लिए और ये समझाने के लिए की चीज़े कैसे काम करती है कहा हमने चारों तरफ घूम कर पहले मसीन को द थे हमें से हरेक के सामने अब चड़ी जैसी एक कोई चीज थी जिसमें आधा पहिया जुड़ा हुआ था इस पहिये को दाई अथवा बाई घुमाया जा सकता था जबकि पूरी चड़ी को आगे धगेला जा सकता था और सामने को खीचा जा सकता था उसने मुझे समझाया कि किस प्रकार से वापस धाकेलना जहाज को उपर उठाता है और आगी खीचना उसे नीचे उतारता है और उसे घुमाना मसीन को भी घुमा देता है। उसने मुझे विभिन मूठों और बटनों के संबंध में भी बताया। तब इंजन शुरू किये गए और नीचे काँच के डायरों के पीछे मैंने हिलते डूलते संकितकों को देखा जो जैसे जैसे इंजन की गती बदल रही थी अपनी स्थिती को बदल रहे थे। हमने एक लंबा समय व्यक्तीत किया। उसने अपनी भूमिका अच्छी तरह से जाया तब इंजन बंद करने के बाद हम बाहर निकले और उसने निरिक्षन धकनों को खोला उठाया और विभिन्न विचारों को विस्तार के साथ बताया कार्बोरीटर, स्पार्क प्लग और दूसरी तमाम चीजे। उस साम मैं अपने वाइदे के अनुसार उसके मित्रों स उसने कहा कि वो चियांग काई सेख को अच्छे तरह जानता है और उसने कहा कि जनरल ली सिमो अपने तकनीकी सेना के धोली को उचा उठाने का प्रयास कर रहे हैं। चीनी फोज में सेनाओं के सामान इस तर को उचा उठाने का प्रयास कर रहे हैं। उसने कहा कि कुछी दिन से खरी दे गए थे उसके बाद मेरे दिमाग में उडान के संबंद में हलका सा ख्याल आया मैं इन जहाजों में से एक में कैसे जा सकूँगा मैं हवा में उपर कैसे उड़ सकूँगा मैं उडान करना कैसे सीख पाऊंगा हुआंग और मैं कुछ दिन बाद अस्पताल से विदा होने वाले थे जब हमारे सिरों के उपर फैले हुए भारी भारी बादलों में से दो एकल सीट वाले लडाकों वीमान जो वाइदे के अनुसार संगाई से आये थे दो चांदी की आकरती में दौरते हुए आये उन्होंन चुंकिंग के ऊपर एक चक्कर लगाया और फिर एक चकर और लगाया तब जैसे ही उन्होंने अपने इस्थानों को कि कहां उतरना है ठीक से चिन्हित कर लिया वे नीचे की और गोता लगा गए हमने कोई समय विर्थ नहीं कवाया हम सीडियों वाली गड़ी से तेजी से न खुल के चिन्हों को साफ करते हुए पॉलिस करते हुए खड़े हुए थे हुआंग और मैं उनके पास पहुचे और उन दोनों में से उनके नायक कप्तान पो कू के साथ अपनी उपरस्थिती दर्ज कराई हुआंग ने मुझे ये अच्छी तरह स्पस्ट कर दिया था कि व उसने सोचा था कि वो इस पहली और आखरी उडान के बाद मर जाएगा कप्तान पो को ने कहा अरे हाँ मैंने तुम्हारे बारे में सुन रखा है मैं वास्तों में या आशर कर रहा था कि तुम्हारे संपर्क में कैसे आऊं और इसमें मेरी बहुत चापलूसी हुई मैंने की उसने मुझे इस मसीन और यात्री मसीनों के जो हमने पहले देखी थी बीच अंतर बताए यह जैसा उसने कहा एक एकल सवारी वाली और एक इंजन वाली एक मसीन थी लेकिन दूसरी तीन इंजनों के प्रकार की थी हमें वहां रुकने के लिए थोड़ा समय मिला क्योंकि हमे अपनी चक्रों को पूरा करना था अतर हम अत्यंत अनिच्छा पूर्वक कहां से विदा हुए अगले दिन हमारी आधे दिन की शुट्टी थी और हम जितना जल्दी संभव हो सका उन दोनों जहाजों के पास फिर वहां पहुँच गए मैंने कप्तान से पूछा जैसे के उस के आधिशों के कारग यहां हूँ अभी हम इन चाहजों को दिखा रहे हैं मैंने उस दिन उसका साथ चारी रखा और जब मैंने देखा एक दिन बाद उसने कहा यदि तुम चाहो तो मसीन में बैठ सकते हो ये तुम्हें अच्छा संतुष्टी जनक लगेगा पैठो और नि पुझे नियंत्रनों को दिखाया और ये भी दिखाया कि वे कैसे काम करते हैं ये वैसे ही थे जैसे की तीन इंजनों वाली मसीन में थे परंतो वास्तों में उनसे अधिक आसान थे उन्होंने पुलिस के इंगाड को मसीनों के पास छोड़ा उस मंदिर की ओर जो हमारा घर और उस साम हमने उसे और उसके साथ ही को लिया यदिपी मैंने उसकी उपर काफी कठोर परिश्रम किया था परंतो फिर भी मैं इस संबंध में ये बयान नहीं दे सका कि वे मुझे उड़ना कब सिखाने वाले हैं उसने कहा ओ तुम्हें काफी लंबे समय तक प्रतिशा करने पड़ेगी इस प्रसिक्षन में महीनों लगते हैं सीधा सीधा उड़ान भरना जैसे तुम समझते हो असंभव है तुम्हें प्रारंबिक पाट साला में जाना पड़ेगा तुम्हें एक दोरी सीट वाली मसीन में उड़ना पड़ेगा और इस से पहले कि तुम हमारी जैसे हवाई जहाद में उड़ने की अनुमती पा सको तुम्हें अनेक घंटों तक अभ्यास करना पड़ेगा अगले दिन साम के समापत होने पर हम फिर नीचे गए हुवांक और मैंने नदी पार की और बालू पर पहुँच गए दोनों आत्मी अपनी मसीनों के साथ एक्दम अकेले थे दोनों मसीनी एक दूसरे से कई गर्जदुरी पर थी बोगो के मित्र के साथ कुछ गरबडिक दिख रही थी क्योंकि उसके इंजन का ढखकन उड़ गया था और उसके साथ साथ सभी औजार भी फैले पड़े थे बोगो खुद अपनी मसीन का इंजन खोले खड़ा था वह इसे सुधार रहा था वह रुका थोड़ा ठीक ठाक किया और फिर दुबारा सुरू किया वह फूट फूट की आवाज के साथ सुरू हुआ फिर एक सार नहीं चल सका वह हमारी तरफ देख रहा था जैसे उसने पंको की ओर देखा वह खड़ा हुआ और इंजन से वियर्थी समय गवाते हुए खिलवार करने लगा था तब जैसे ही मोटर ने एक अच्छे तरह से प्रसन बिल्ली की तरह से एक साथ गुर्रहाट की वह एक चिकने तैलिये कपड़े के ऊपर अपनी हाथों को पोचता हुआ सीधा खड़ा हो गया वह प्रसन दिखाए दिया वह हमसे बाचित करने के लिए हमारी और घूमा जबकि उसका साथ ही आवश्यक कारे से दूसरे जहाद से उसकी तरफ आया पोकू अपनी मोटर को बंद करने के लिए गया परन्तो दूसरे पाइलेट ने अपनी हाथ व्यगरता पूर्व पागल पन में हिला दिये इससे वह पंखो पर से सीगरता पूर्व जमीन पर गिर पड़ा मैंने हुआंग की और देखा मैंने कहा अहा उसने कहा क्या मैं अंदर बैठ सकता हूँ ये भी नहीं ठीक है मैं अंदर बैठ हूँगा लोबसांग हुआंग ने कहा तुम कुछ भी नहीं सोच रहे हो बहुत हरवड़ी में हो बिलकुल नहीं मैंने जवाब दिया मैं इस चीज को उड़ा सकता हूँ मैं इसके बारे में सब कुछ जानता हूँ लेकिन यह आद भी हुआंग ने कहा तुम अपने आपको मार डालोगे बगवास मैंने कहा क्या मैं पतंगों में नहीं उड़ चुका हूँ बीचारा हूँ आँग थोड़ा सा चोटी पर से गिरे हुए की तरह से दिखा क्योंकि उसका हवावाजी का नीजी ग्यान बहुत अच्छा नहीं था मैंने दूसरे जहाज की और देखा परंतु दोनों पाइलेट मुझे परिशान करने मुझे व्यस्त रखने के लिहाज से बहुत दूर थे वे अपनी इंजनों के हिस्सों से कुछ करते हुए बालू पर घुट्णों के बल बैठे थे निशिद्रूप से वे कुछ गहरी डुबे हुए थे मगन थे वहाँ आस परोस में हुआंके सिवाए कोई भी दूसरा नहीं था इसलिए मैं जहाज की और बढ़ चला जैसा मैंने दूसरों को करते हुए दिखा था मैंने दोनों पहियों के सामने रोख की पचड़ों को जल्दी से हटा दिया और जहाज में कूद बढ़ा जिससे जहाज लुढ़कने लगा नियंतरन में मुझे पहले ही कही बार समझा दिये गए थे और मैं जानता था कि थोटल कौन सा है और ये भी जानता था कि मुझे क्या करना है मैंने उसे कसकर आगी की और रोख से ठीक सामनी की और इतनी कठोरता के साथ धकेला कि मेरी बाई कलाई में लगवम मोच सी आ गई इंजन ने पूरी सक्ती के साथ चीखना सुरू किया दहाडना सुरू किया मानोगी वह इसे फार कर स्वैम मुक्त हो जाएगा तब हम बालो के उस पीली पट्टी के ऊपर तेजी से उपर उठने लगे मैंने जहाँ पानी और बालो मिलते हैं वहाँ एक चमक देखी एक चछन के लिए मुझे थोड़ा डर लगा तब मुझे याद आया पीछे खीचा मैंने नियंतरन को पीछे की और खीचा जहाज की नाक उपर उठी पहियों ने तरंगों को ठीक से चूमा और पानी के बौचा रहेगी हम उपर उठे ऐसा लगा कि मेरे नीचे कोई अत्यंत सक्तिसाली हांत मुझे दबा रहा है और मुझे उपर उठा रहा है इंजन घुर राया और मैंने सोचा इसे इतना तेज नहीं चलना चाहिए इसका थ्रोटल पीछे किया जाए अन्यधा ये टुकडों में तूटकर नीचे गिर जाएगा इसलिए मैंने थ्रोटल के नियंतरन को एक चौथाई रास्ते तक पीछे खीचा जिससे इंजन की आवाज कम हुई मैंने जहाज के बगल की ओर देखा और एक धक्का लगा नीचे बहुत दूर चुंकिं की सफीज चोटियां थी मैं उपर था बास्तों में उपर इतना उपर की मैं मुस्किल से ही ये समझ सबता था कि मैं कहां था मैं हमीसा उचा ही चरता जला गया चुंकिं की सफीज चोटियां कहां? हे भगवान यदि मैं और उपर जाओंगा तो मैं दुनिया के ही बाहर चला जाओंगा मैंने सुचा ठीक उसी समय एक भयानक सहरन हुई और मुझे लगा कि मैं टुकडों में तूटने वाला हूँ मेरी हाथ का नियंतरन जटके से मेरी पकड़ के बाहर खिचा मैं मसीन जो जुग गई थी कि एक और जूल गया तब उसने बहुत तेजी से जटका खाया और नीचे की और चकर खाने लगी एक छन के लिए मैं गहरी डर में आ गया मैंने स्वैम से कहा तुमने इस पार ऐसा किया है लूपशांग मेरे बेटे तुम अपनी आपको बहुत अधिक काबिल समझते हो कुछ सकेंड और गुजरने दो और वे चट्टानों की उपर तुम्हारे चितरे चितरे उड़ा देंगे ओ मैंने तिब्बत को क्यों छोड़ा तब मैंने इस बात का कारण सोचा जो मैंने अपने पतंगों की उड़ानों के अनभों से सीखा था एक चक्कर जिसमें नियंत्रन अपना काम नहीं करते मुझे ये कोशिस करने के लिए थ्रोटल को और कुछ दिसा सोचक नियंत्रनों को पूरा खोल देना चाहिए जैसे ही मैंने ये सब सोचा तो मैंने फिर से थ्रोटल को दाई और आगे की और खीचा और इंजन नए सीरे से दहाड़ा तब मैंने उस नियंत्रन को पकड़ लिया और अपने आपको अपनी सीट के पीछे के तरफ चिपका लिया मैंने अपने हाथों और घुटनों से नियंत्रन को आगे की और खीचा अशर जनक रूप से नाग नीची डूबी मानो के तल इस दुनिया के बाहर निकल गई मैंने कोई सुरक्षा पेटी नहीं बांध रखी थी और मैं अपने नियंत्रन के साथ भी कसकर जुड़ा हुआ नहीं था मैं बाहर की और फैका जा सकता था मैंने ऐसा महसूस किया मानो की मेरी सिराओं में बर्फ जम गई है और कोई इस पर्फ को मेरे पीछे की और धकेल रहा है मेरे घुटने आश्चर जनक रूप से कमजोर हो गए थे इन जन्दा हडा और उंचे और उंचे चड़ते वे रिरी आया मैं गंजा था और मुझे विश्वास है कि यदि मेरे सिर पर बाल होते तो वो सिर पर एकदम सीधे खड़े हो गए होते ओ, काफी तीज है मैंने स्वैम से कहा और धीमे से ओ, इतना धीमे से कि ये लगपक तूट गया मैंने धीमे धीमे अपनी डर को कम करते हैं नियंदरन को पीछे की तरफ थोड़ा धीला किया नाग उपर उठी और उपर उठी परंतु उत्तीजना में मैं उसे समतल करना भोल गया नाग तब तक उपर उठती चली गई जब तक कि एक अंचान सिहरन में मुझे नीचे देखने के लिए प्रेरित नहीं किया या ये उचाई थी मुझे लगा कि पूरी प्रिफ्वी मेरे सिर पर थी एक च्छन के लिए मेरा ये पूरा ग्यान समाप्त हो गया कि क्या हो चुका है तब जहाज को एक जटका लगा और ये एक पाल फिर गोता खा गया जिस्से की नीचे के खड़ी जमी नोदगों के एकदम ठीक सामली थी मुझे कठिम परिश्रम करना पड़ा मैं ओंधा होकर और पैरों को गोटनों को अपने हाथों से पकड़े हुए कॉक्पिट में उल्टा लटका हुआ और कोई सुरक्षा पेड़ी नहीं और निश्चित रूप से बिना किसी आसा के उड़ रहा था मैं स्विकार करता हूँ कि मैं डरा हुआ था परंतों मैंने सोचा ठीक है यदि मैं किसी घोड़े की पीट पर टिका रह सकता हूँ तो मैं मसीन में भी टिका रह सकता हूँ इसलिए मैंने नाप को नीचे जाने दिया कुछ और नीचे और तब धीमे धीमी छड़ी को वापस खीचा फिर मैंने महसूस किया कि जैसे कोई सकतिसाली हाथ मुझे दबा रहा था इस बार यदि भी मैंने साउधानी पूर्वक हर समय जमीन को ध्यान से देखते वे छड़ी को धीमे से वापस खीचा तथा भी मैं उड़ान के दौरान जहाज को समतल कर्रे में समर्थ हुआ एक या दो छण के लिए अपने माथे पर आई पसीने की पूंदों को पोचते वे और ये सोचते वे कि ये कितना भयानत मामला था मैं वहाँ बैठा पहले एकदम सीधे नीचे जाना फिर एकदम सीधे उपर आना तब आउंधे होकर उरान भरना और अब मुझे ये ग्याद नहीं है की मैं कहा हूँ मैंने भगल से उपर देखा मैंने ज्ञांकर जमीन पर देखा मैं गोल गोल घूमता गया और मुझे इस बात का धूनला साबे खयाल नहीं था कि मैं कहा था मैं गूबी के रेगिस्तान में हो सकता था अंत में जब मैंने सारी आसाइं छोड़ दी मेरे अंदर कॉक्पिट में मौजूद हर चीज के सम्बंद में प्रेरना उपजी सब चीज थी नदी ये कहां थी इस पस्ट रूप से मैंने सोचा यदि मैं नदी को देख लूँ तो मैं दाएं या बाएं जा सकता हूँ और अंत में मैं कहीं पहुँची जाऊंगा इसलिए मैंने दूर तक देखते हुई अपनी जहाज को हलके से गुलाई में मूडा अंत में मैंने एक हलकी चांदी के धागे जैसी धारा जमीन पर देखी मैंने जहाज को उस दिसा में मूड दिया और सीधा वहाँ बनाए रखा मैंने थ्रोटल को आगे को दबाया और उसके बाद अति सीखरता के साथ या सोचते हुए कि जो सोर में पैदा कर रहा था उससे कुछ तूट सकता है थ्रोटल को पीछे की और खीचा मैं इस समय बहुत प्रसंद अनुभोग कर रहा था मैंने ऐसा समझा की मैं हर काम को उसकी पराकास ठाओं तक जाकर कर रहा था मैंने थ्रोटल को आगे को धक्का दिया जिससे नाग खत्रे के साथ तेजी से उपर उठी और यदि मैं थ्रोटल को पीछे खीचता तो नाग खत्रे के साथ दुख परी तेजी के साथ नीचे डूब जाती इसलिए मैं अब हर चीज को धीमे धीमे उपियोग में जा रहा था मेरा नया रवया था जो उस आउसर के लिए मैंने चुना जब मैं इसके ठीक उपर था ये दोबारा से फिर घूंग गया और मैं चुंकिंग की चोटियों को निसाना बनाती हुई नदी के साथ साथ उड़ने लगा ये बहुत अशर जनक था मैं जगह को नहीं समझ सका तब मैंने नीचे आने का निश्य किया उन सफीज चोटियों की ओर जो तीखी चड़ाई के साथ गहरा घाव देती हुई खड़ी थी नीचे की ओर उन सीड़ीदार खेतों को देखती जिने ढूंडना मुस्किल था मैंने नीचे चक्कर लगाए अंत में मुझे ऐसा लगा की नदी के उपर दिखने वाले ये धब्बे चुंकिंग के आसपास खड़ी जहाज थे एक छोटे पैडल वाले स्टीमर जहाज नावे कबाड़ा और तोटे फोटे इसलिए मैं और नीचे गया तब मैंने बालू की एक पट्टी देखी मैं घुमाओदार तरीके से सिंखी जैसी गुलते हुए चारे की तालास में गया बालू की पट्टी बड़ी होती गई बड़ी होती गई भैसे बूत बने हुए तीन आदमी पोकू और उसका दोस्त पाइलिट बात में बताया कि वे एक जहाज को खो चुके थे परन्तु अब मैं अतिधिक आत्म विश्वास से भरा हुआ भली भाती विश्वस्त था मैं हवा में उपर उठ चुका था मैं ओंधा होकर उठ चुका था मैंने चुंकिंग को ढूंड लिया था अब मैंने सोचा कि मैं दुनिया का सबसे अच्छा विमान चा लखूं ठीक तभी मेरी बाई टांग में जहां उस समय से जब मैं लामा मठ में चला था एक खराब गूत है खुजली हुई और जीतन रूप से मैंने सोचा कि जहां जोमा मैंने अपनी टांग में चिकोटी काटी मेरे बाई गाल पर हवा का एक अधर टकराया जैसे पंक मुडे जहांज की नाग नीचे गई और सीगरी मैं चीखता हुआ बगल से लुढ़क गया एक बार फिर मैंने थ्रोटल को आगे को दबाया और डरते डरते पीछे की और मियंतरन इस्तंब की और खीचा जहांज कापा और उसके पंक हिलने लगे मुझे लगा मैंने सोचा की वे अब गिरने ही वाले हैं किसी चमतकार के कारण वे रुके रहें एक कृद घोड़े की तरह से जहां चिगाड़ा और तब समतल उडान पर आ गया मीरा दल इन प्रयासों पर काफी तेजी से आशरे करता हुआ भै और आतंक के कारण भारी पड़ रहा था मैं दुबारा से फिर उस छोटे बालों के थेगड़े के उपर इक गोल घेरे में उड़ा नदी यहां एक मिल चौड़ी थी मुझे ये मानो एक इंच चौड़ी दिखाई दी और वो छोटा सा हिस्सा जिस पर मुझे उतरना था अत्यल्प दिखाई दिया मैं ये सोचते हुए कि क्या करना है चक्कर लगाने लगा तब मुझे याद आया कि उन्होंने क्या कहा था उन्होंने कैसे उड़ान को समझाया था इसलिए मैंने किसी धूँए के तरफ देखा जिससे कि हवा का रुख हवा किस और बह रही थी पता लगे क्योंकि उन्होंने मुझे बताया था कि मुझे बहती हुई हवा के दिसा में विमान को उदारना चाहिए मैंने एक अलाओ के माध्यम से जो नदी के किनारे पर जलाई गई थी दिखा कि ये नदी के उपर की और पह रही थी और तब मैंने अपना रास्ता उलट दिया ताकि मैं नदी के नीचे के तरफ से हवा में उड़ू जैसे ही मैं चुंकिं के तरफ को धीमे धीमे उड़ा मैंने धीमे धीमे थोटल को वापस आसानी से खीचा ताकि मैं धीमे धीमे चलता रहूँ और जहाज नीचे और नीचे उतरता चला जाए जब मैं काफी नीचे आ गया और मसीन मेरे दिल और पीट को छोड़ती हुई इस्तिर होकर नाचने लगी और एक पत्थर की तरह से नीचे गिरी या मैंने अपनी आपको एक बादल पर लटकते हुए अनभो किया मैंने वास्तों में बहुत तेजी से थ्रोटल को आगे की और धक्का दिया और नियंत्रन इस धंब को खीचा परंतो मुझे फिर से एक चक्कर लगाना पड़ा और नए सेले से शुरुवात करने के लिए मुझे एक बार फिर से नदी के उपर की तरफ की और जाना पड़ा मैं इस उड़ान वाले कारे से बहुत ठक रहा था और चाहता था कि मैं इसे फिर से दुबारा सुरूर नहीं करूँ मैंने सोचा हवा में उपर उठना यह एक चीज थी लेकिन एक ही समय में वापस नीची आना बिलकुल अलग चीज थी इंजन का सूर लगातार एक धुन का नीरस होता जा रहा था मैं नेरुट साहित होकर चुंकिंग के फिर से नजर में आने के फिराग में था अब मैं नीचाई पर था पहाड़ियों जो अकसर सफीद दिखती थी परन्तु अब सूरज की तिर्शिक किरुणों के कारण हरी काली से दिख रही थी नदी के ठीक उपर धी में चल रहा था जैसे ही मैं बालो की पट्टी पर बीच में एकदम पतली नदी के साथ महुचा मैं कई मिल चौडाई तक उड़ चुका था मैंने देखा तीन आकरितियां उत्तीजना के साथ उपर नीचे की ओर उछल रही थी मैं उनको देखने में इतना अधिक दिल्चस्पी रखता था कि मैं उस सब के बारे में जमीन पर उतरने के बारे में भूल गया तब तक मेरे दिमाग में आ गया था कि यही वह अस्थान है जहां मुझे उतरना चाहिए ये मेरे पहियों के नीचे से निकल गया पूँच के इस किड के नीचे से निकल गया इसलिए मैंने गती पानी के लिए वीरखती एवं उब के साथ घ्रिने थोटल को फिर आगे की ओर बढ़ाया उचाई पानी के लिए मैंने नियंतरन को पीछे की ओर खीचा और मैं उड़ान तीजी से बाईं ओर गया अब मैं दृष्चे से परिसान सा चुंकिंग से परिसान सा हर चीज से परिसान नदी को फिर उपर की ओर देख रहा था मैं एक बार फिर से हवा की दिसा में नदी के नीचे की और मुड़ा दाई और उस पर मैंने एक सुन्दर दृश्च देखा सूरी नीचे ढल रहा था नीचे जाता हुआ या लाल था लाल और बड़ा ये मुझे ध्यान दिलाता हुआ कि मुझे भी नीचे जाना था और मैंने सोचा कि मैं नीचे जाऊंगा और टकरा कर मर जाऊंगा और मैंने खुद अनभो किया कि मैं देवताओं के साथ जुड़ने के लिए अभी तयार नहीं हूँ अभी काफी कुछ करना बाकी है इसने मुझे भविश्यकतन का ध्यान दिला दिया और मुझे मालूम था कि मुझे चिंता करने जैसी कोई बात नहीं है भविश्यकतन वास्तों में मैं सुरक्षित उतरोंगा और सब कुछ ठीक होगा इसके चिंतन ने मुझे चुंकिंग के बारे में सोचना लगबग भुला दिया यहां यह लगबग बाएं पंक के ठीक नीचे था मैं धीमे से आराम में आया पतवार के डंडे को यह निशित करने के लिए कि बालो के सामने वाले पीली बालो इंजन के सामने लगबग मृत प्राय थी मैंने और धीमा किया जहास धीमे धीमे करके नीचे उतरता गया मैंने थ्रोटल को फिर से वापस खीचा था कि जैसे ही इंजन की आवाजे बंद हो मैं पानी से लगबग दस पुट उपर रहूं ये सुनिशित हो जाने के बाद की टकराने पर आग नहीं लगे की मैंने इंजन को बंद कर दिया तब काफी आराम आराम से मैंने नियंतरन इस्तंब को आगे को ढखेला जिससे उचाई कम हो इंजन के ठीक सामने मैंने बालो को और पानी को देखा मानो की मैं ठीक उसके उपर ही अपना लक्ष बनाए हुए हूँ इसलिए मैंने धीमे से नियंतरन इस्तंब को वापस खीचा थोड़ा सा जटका, फिर एक खड़ा हट और उसके बाद उचाल एक बार फिर से घिसटने जैसी आवाज, एक खिचाओं, एक जटका और तब चीक, मानो की हर चीज टुकड़ों में तूटने वाली है मैं जमीन पर था, जहाज भी जमीन पर ठीक उतरने वाला ही था एक च्छन के लिए मैं बमुस्किल या विस्पास करते हुए एकदम सांत बैठ गया कि सबकुछ समापत हो गया है यह कि इंजन के सूर भी अब वास्तों में नहीं थे परन्तु ये के वर्ड मेरे कानों की कल्पना मातर थी तब मैंने अपनी आसपास देखा पोकु और उसके साथ ही और हुआंग लाल तमतमाते चहरे के साथ सब रियास स्वास रही मेरी तरफ दोड़ कर आए वे फिसल कर मेरे ठीक नीचे रुख गये पोकु ने मेरी ओर देखा जहाज की ओर देखा और दुबारा फिर मेरी ओर देखा तब उसका चहरा सदमे के कारण और उसके बाद मिलने वाले आराम के कारण वास्तों में पीला पड़ गया वो स्वायम इतना अधिक आराम में महसूस कर रहा था कि वो गुसा करने के लिए भी समर्थ नहीं था लंबे समय बाद लंबे अंतराल के बाद पोकु ने कहा ठीक है मैंने कहा मुझे ठीक लगता है इस उड़ान वाले काम में कुछ खास नहीं है परंतु मैं अनुमोदित तरीके से इसे सीखना चाहूंगा पोकु का चेहरा फिर से लाल हो गया और वो हसा तुम एक जनजात विमान चालक हो लोबसांग रंपा उसने कहा तुम्हें उड़ान सीखने का उसर मिलेगा इस प्रकार ये चुंकिंग को छोड़ने का पहला चरन था एक सल्य चिकितसक के रूप में और एक विमान चालक के रूप में मेरी सेवाई कहीं दूसरी जगा उप्योग में लाई जाएगी उस दिन जब हम बाद में इस सब मामली के उपर बाचित कर रहे थे मैंने पोकू को पूछा कि क्यों वह इतना अधिक चिंतित क्यों था वह दूसरे जहाज में उड़कर मुझे रास्ता बताने के लिए क्यों नहीं आया उसने कहा मैं ऐसा करना चाहता था पर अंतु तुम प्रारंब के बिंदू से काफी दूर तक उड़ चुके थे इसलिए मैं नहीं आ सका हुआंग ने वास्तों में इस कहानी को फैला दिया और पूक और उसके साथियों ने भी ऐसा ही किया और कुछ दिनों के लिए मैं महा विद्याले और अस्पताल के लिए वारता लाप का विसे बन गया जिससे मुझे काफी और उचे हुई डॉक्टर ली ने एक सक्त सजा देने के लिए परन्तु वास्तों में मेरा अभिनंदन करने के लिए मुझे आपचारिक रूप से बुला भेजा उन्होंने कहा कि वो भी अपने जवानी के दिनों में इसी प्रकार के कोई चीज खुद करना चाहते थे परन्तु मेरे यौवन काल में कोई हवाय जहाज नहीं था तब हमें घुडा पर या पैतल जाना पड़ता था उन्होंने बताया कि ये एक असब्य तिबदी के लिए काफी जंगली वहसीपन जैसा होगा उसे सबसे अच्छा जटका देना कि जिसी वा बरसों तक रहा है उन्होंने जोडा कि रंपा जब उनके ऊपर तुम उड़े और जब वे सोच रहे थे कि तुम अब ढकराने ही वाले हो उनके प्रभामंडल कैसे दिख रहे थे उन्हीं हसना पड़ा जब मैंने कहा कि वे पूरी तरह से डरे हुए थे और उनके प्रभामंडल सिकडे हुए पीले नीले धब्बेदार थे जिनमें बीच-बीच में मेरोन रंग की धारियां थी मैंने कहा मुझे खुसी है कि उस समय वहां यह देखने के लिए कोई नहीं था कि मेरा प्रभामंडल किस प्रकार का था कि निश्चित रूप से भयानक रहा होगा निश्चित रूप से मुझे ऐसा लगता है इसके बहुत समय बात नहीं मुझसे मिलने जनरल लिश्चीमो चांकाई सेख का एक प्रतिनिदी मेरे समी पाया और मुझसे प्रस्ताओ किया कि मैं उचित तरीके से उडान को सीखने का मौका लूँ और चीनी फौज में कमिशन प्राप्त करूँ जो अपसर मेरे पास आया था उसने कहा कि यदि हमारे पास समय है तो इससे पहले कि जापानी गंभीर रूप से हमारे देश की उपर अथिक्रमन करी हम एक विशीज सैने विभाग की स्थापना करना चाते हैं जिससे की वे लोग जो घायल हैं और चल फिर नहीं सकती उनका हम ऐसे चिकित्सकों के दोबरा इलाज करा सके जो पाइलेट भी हैं इसलिए ऐसा समझा गया कि मुझे मानव सरीर के अलावा भी कुछ और अधिक पढ़ना जाए रक्त के प्रवा के साथ साथ मुझे तेल के प्रवा के संबंध में भी पढ़ना था आदमी के कंकाल के साथ साथ मुझे हवाई जहाज के ढाचे को भी पढ़ना था वे दोनों ही समान रूची के थी और दोनों के कुछ बात एक समान थी इस परकार वर्स गुजरते गए और मैं एक अस्पताल में काम करते और फालतों समय में उडान भरते एक योगिता प्राप्त डॉक्टर और एक योगिता प्राप्त चालक दोनों में प्रसिक्षित हो गया हुआंग इसके बाहर हो गया वह उडान में बिल्कुल रोची नहीं रखता था और जहाज का विचार मात्रे उसे पीला कर देता था इसके बदले पोकू मेरे साथ ठहरा क्योंकि वह देख चुका था कि कितने अच्छे तरीके से हवाई जहाज में उपर होना और हवाई जहाज के इंजन को बंद कर देना और फिर उसी तरीके से जैसे की पक्षी करती हैं बिना इंजन के सरकते रहना ये सब वैभो युक्त लगता था ये आकासी यात्राओं जैसा ही अच्छा था बहुत कुछ उससे मिलता जुलता था जिने मैं करता था और जिनको कोई भी दूसरा आदमी कर सकता है बसरते उनके दिल ठीक ठाक रूप से स्वस्थ हो और उन्हें इस पर बने रहने का प्रयाप्त धहरे हो क्या आप जानती हैं कि सुक्ष में सरीर से यात्राएं क्या होती है क्या आप मकान के छट पर तैरनी और साइद कुछ अधिक दूरी के लिए दूरी पर इस्तित देसों के लिए महासागरों के उपर जानी कि उडान की आनंद की कल्पना कर सकती हैं हम सभी इसे कर सकती हैं ये किवल तभी होता है जबकि सरीर का अधिक अध्यात्मिक भाग सरीर के कवज से अलग करके बाहर रख दिया जाता है और दूसरी विद्याओं में चलता रहता है और अपनी रज तंतु के सिरे पर रहता हुआ विश्व के लोकों के इत्तर दूसरे भागों में यात्रा करता है इस सम्मंध में कोई जादू नहीं है कुछ गलत नहीं है या स्वभावी को पुस्टी कर है और बीते गए दिनों में बिना किसी सहारे के या बिना किसी परिशानी के सभी लोग इस प्रकार की सुक्ष्म सरीर यात्राओं को कर सकते थे तिब्बत के साधों और भारत के तमाम लोग अपने सुक्ष्म सरीरों में इस्थान-इस्थान की यात्रा करते थे और इससे कुछ भी अजनबी नहीं है, अनोखा नहीं है सारी दुनिया की धार्मिक पुस्तकों में सभी धर्मों के बाइबल में ऐसे चीजों का जैसे सिल्वर कॉर्ड और गोल्डन ब्लो का उल्लेख है तथा कथित रजत तंतू उर्जा की एक धूरी मात्र है विकृत उर्जा जो अनंत विस्तार की छमता रखती है ये मानस्पीसियों की तरह से अत्वा धमनियों की तरह से अत्वा किसी स्प्रिंग के टुकड़े की तरह से पदार्थ का बना हुआ कोई तंतू नहीं है परन्तो ये स्वैम जीवन है यह वह उर्जा है जो भौतिक सरीर को सुक्ष्म सरीर के साथ जोड़ती है मनुस्य के अनेक सरीर होती हैं एक झछन के लिए हमारी रूची किवल भौतिकोर उसके अगले चरण सुक्ष्म सरीर में है हम यह सोच सकते हैं कि जब हम दूसरी अवस्था में होते हैं तो हम दिवारों के आर पार चल सकते हैं अत्वा फर्स पर गिर सकते हैं हम विपिन घनतों वाले फरसों पर आराम से चल फिर सकती हैं सुक्ष्म सरीर की इस यात्रा में रोज मर्रा की दुनियादारी की कोई रुकाउट हमारे रास्ते में नहीं आती किसी घर के दर्वाजे किसी को अंदर या बाहर बंद करकी नहीं रख सकते परन्तु सुक्ष्म सरीर के लिए भी दीवारे दर्वाजे होती हैं जो कि सुक्ष्म सरीर के लिए भी इतने ही ठोस और इतने ही निश्यत होते हैं जैसे कि भौतिक सरीर के लिए क्या आपने कभी प्रितात्मा को देखा है? यदि ऐसा है तो वह सायद अपनी सुक्ष्म अस्तित्व में रहा होगा वह सायद किसी ऐसे व्यक्ति का जिसे आप जानते हो सुक्ष्म प्रशेप होगा अथवा कोई दूसरा व्यक्ति जो विश्व के किसी दूसरे हिस्से से आपको मिलने के लिए आया होगा आप एक समय पर एक विशीज जीवन्त स्वपन में हो सकती हैं कभी आपने स्वपन में देखा होगा कि आप आकास में उपर एक धागे अथवा तंतों से बंधे हुई एक गुबारी की तरह से तैर रही हैं आपने देखा होगा कि वहां से आकास से उस्तंतु के दूसरे सिरे पर रहते हुए आप नीचे की ओर देखने के लिए सक्षम है और ये पाया होगा कि आपका सरीर कुम्हलाया हुआ सा चलने फिरने से लाचाल इस्थिर एवन सक्त था यदि आप इस परिशान करने वाले विचार दृष्टी के उपर बने रहे तो आप अपनी आपको भटक टैया के टुकड़ी जैसे हवा में उपर की ओर तैरते हैं तैरते फिर पाया होगा थोड़े समय बाद आपको लगा होगा कि आप खुद दूरस्त देश में अथवा किसी दूरस्त जिले में जिसे आप जानते हैं यदि आपने किसी चीज के बारे में सुबह सोचा होगा तो वह आपको स्वप्न में मिल गई होगी यह सुक्ष्म सरीरी यात्रा थी इस परकार प्रयत्न करें रात को जब आप सोने वाले हो तो आप जीवन तरूप से सोचे कि आप किसी परिचित व्यक्ति को मिलने जा रहे हैं सोचे कि उस व्यक्ति को आप मिलने के लिए कैसे जा रहे हैं या आपके सहर में रहने वाला ही कोई दूसरा व्यक्ति हो सकता है। ठीक है, जैसे आप लेटे हुए हैं, एकदम इस्तिर सांथ बने रहें। सरीर को आसानी से धीला छोड़ दें। अपनी आखों को बंद करें और कल्पना करें कि आप बिस्तर के उपर तैर रही हैं। तैरते तैरते खिड़की में से बाहर निकल गए और आप गली के उपर तैर रही हैं। ये जानते हुए कि कोई चीज आपको चोट नहीं पहुचा सकती। ये जानते हुए कि आप गेर नहीं सकते अपनी कल्पना में आप ठीक वही रास्ता चुने जो आप वास्तों में गली-गली में होकर चुनते जब तक कि आप परिचे त्वक्ति के दरवाजे पर ना पहुँच जाए यदि आपका उद्देश सुद्ध है तो आप ऐसा करने मे समर्थ होंगे इसमें कोई परिशानी नहीं है कोई खत्रा नहीं है कोई नुकसान दायक चीज नहीं है यहां केवल एक ही नियम है आपका उद्दीश सुद्ध होना चाहिए फिर से दुबारा देखें यदि आप पसंद करें तो दोराएं परंतो इसे एक या दूसरे दृस लेटे हुए हैं आपके आसपडोस में आपको विचुब्द करने के लिए दूसरा कोई नहीं है आपके सैनकक्ष के दर्वाज अंदर से बंद हैं ताकि कोई अंदर आ नहीं सकता सांत रहें कल्पना करेंगी आप अपने सरीर से धीमे से अलग हो रहे हैं इसमें कोई नुकसान नहीं है कोई दूसरा आपको घायल नहीं कर सकता कल्पना करेंगी आप विभिन्द प्रकार की हलके हलकी चीज़ों को चर्मराहतों को सुन सकते हैं और जैसे ही आपका अध्यात्मिक बल आपके सरीर को छोड़ता है और आपके सरीर के उपर घनीभूत हो जाता है आपको इसमें तमाम हलके जटके, छोटे जटके प्रतीत होंगे कल्पना करें कि आप अपने सरीर का ठीक जैसा ही समरूब अपने सरीर के उपर बना सकते हैं और ये आपके भौतिक सरीर के उपर भार हीन रूप से तहर रहा है आप हलका सा हिलना डुलना, हलका सा चढ़ना गिरना महसूस करेंगे डरने के कोई आवशकता नहीं है, चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है या स्वभाविक है, हानी रहित है जब आप सांती रखेंगे आप पाएंगे कि अब आपका स्वतंत्र आत्मा तहरता रहेगा जब तक कि आप वहां से कुछ दूर उपर तक नहीं पहुँचाते तब आप स्वयम अपने सरीर की और अपने भौतिक सरीर की और देख सकती है आप देखेंगे कि आपका भौतिक और सुख्ष्म सरीर एक चमकतार रजत तंतू से एक हलके नीले रंग के चांदी के तंतू से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं जो जीवन के साथ, विचारों के साथ, जो कि भौतिक के सुक्ष्म सरीर में और सुक्ष्म सरीर से भौतिक सरीर में आते जाते हैं, के साथ धड़कता है जब तक आपके विचार सुद्ध हैं, तब तक कुछ भी चीज आपको परिशान, अत्वा घायल नहीं कर सकती लगपक हर व्यक्ति को सुक्ष्म सरीर से यात्रा करने का अनुपव प्राप्त होता है अपने दिमाग को पीछे ले जाओ और सोचो कि क्या तुम ऐसा याद कर सकते हो कभी आप नीद में रहे हैं और आपके मन के उपर ऐसी छाप है कि अब हिल्या जुल रहे थे गिर रहे थे और तब आप इससे पहले की जमीन में जाकर टकराते एक जटके के साथ जाग गए ये गलत तरीके से की गए आकासिय यात्रा थी आरंदायक तरीके से नहीं और सुविधा अथवा और प्रसनता के रूप में आपको नुकसान उठाने की आवशक्ता नहीं है कि ये भौतिक और सुक्ष्म सरीरों के कमपन अंतर होने के कारण उत्पन होई थी ये हो सकता है कि जब आप यात्रा करने के बाद अपनी भौतिक सरीर में प्रवीश करने के लिए तैर रहे हो कुछ सोर, कुछ भरती या कुछ रुकावट नहीं इस्थिती में थोड़ी से वी संगती पैदा की और आपका सुक्ष्म सरीर आपके भौतिक सरीर में अपनी ठीक इस्थिती में नहीं आया इसलिए वहाँ एक जटका लगा, एक जटका आप इसे एक रुकते होई बस में लगने वाले जटके के समान समझ सकते हैं बस जो कि हम कहेंगी सुक्ष्म सरीर दसमिल प्रति घंटे की गती से यात्रा कर रहा है जमीन जिसे हम भौतिक सरीर के रूप में कहेंगी नहीं चलती बस के इस रिशन छोड़ने और आपके गिरने के बीच के थोड़े से इस्थान के लिए आपको धीमे करना पड़ेगा या एक जटका छेलना पड़ेगा इसलिए यदि आप इस गिरने के अनुभों को लीना चाहते हो तो आपको ये आकासिय यात्रा करनी पड़ेगी यदि भी आप इसे जानती भी नहीं है क्योंकि वापस आते समय लगने वाला जटका एक बुरी तरह का उतरना कहलाएगा जो आपके आकासिय यात्रा में की गए सभी अनुभवों जो आपने देखे कि स्मिर्थी को भूला देगा, मिटा देगा उस अवस्था में बिना प्रसिक्षन की आप सोते रह सकते हैं जबकि यद्हार्थ आप आकासिय यात्रा में हो इसलिए आपने केवल ये विचार किया होगा कि आपने स्वपन देखा मैंने पिछली रात एक स्वपन में देखा कि मैं अमुक अमुक स्थान को यात्रा पर गया और ऐसा ऐसा देखा कितनी बार आपने ऐसा कहा सभी स्वपन होती हैं परन्तु ये क्या था थोड़े से अभ्यास के बाद जब आप पूरी तरह जगे हुई हो आप आकासिय यात्राएं कर सकती हैं और आपने जो देखा और जो किया उसकी स्मृति को बनाए रख सकती हैं इसका एक बड़ा नुकसान वास्तों में यह है कि जब आप आकासिय यात्राओं में हो तो अपनी साथ कुछ नहीं ले जा सकते और नहीं कोई चीज वापस ला सकते हैं इसलिए ये सोचना अर्थ हीन होगा कि आप पैसा नहीं ले जा सकते रुमान नहीं ले जा सकते परन्तों केवल अपनी आत्मा को ले जा सकते हैं दिल के बिमारी वाले लोगों को आकासिय गवन का अभ्यास नहीं करना चाहिए उनके लिए ये हानिकारप हो सकता है परन्तों जिनके हिर्दे मजबूत हैं उनके लिए किसी प्रकार का कोई खत्रा नहीं है क्योंकि जहां तक आपके नियत सुद्ध है जहां तक आप किसी बुराई की अत्वा दूसरे से प्राप्ती के संबंद नहीं सोच रहें किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हो सकता क्या आप आगास कमन करना चाहते हैं इसके संबंद में सुरुवात करना ये सबसे आसान तरीका है सबसे पहले इसे याद रखें मनो विज्ञान का या पहला नियम है कि इच्छा और कल्पना के बीच युद्ध चलता है और इसमें हमीशा कल्पना ही जीतती है इसलिए हमीशा ये कल्पना करेगी आप किसी चीज को कर सकती है और यदि आप प्रियाप्त मजबूती के साथ ऐसी कल्पना करेंगे तो आप ऐसा कर सकती है आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ इसे स्पस्ट करने के लिए एक उधारन प्रस्तुत है कोई चीज जिसकी आप वास्तों में कल्पना करते हैं आप कर सकते हैं कोई बात नहीं ये प्रिक्षकों के लिए कितनी भी मुस्किल या असंभो क्यों ना हो कोई भी चीज जिसे आपके कल्पना असंभो कहती है तब आपको ये असंभो होगा भले ही आप इसे पूरा करने के लिए अपने पूरे दम से इच्छा और प्रित्न क्यों ना करें इसे ऐसे सोचे दो मकान है 35 फुट उचे और एक दूसरे से 10 फुट दूर उनकी छटों के बीच में एक लंबा पट्टा डाला हुआ है पट्टा सैद 2 फुट चोड़ा है यदि आप इस पट्टे पर चलकर बाहर होना चाते हैं तो आपके कल्पना उन सारी दिक्कतों की औस विधाओं की तस्वीर आपके सामने प्रस्तुत कर देगी हवा आपको हिला सकती है या साइद लकडी में से कोई चीज काटा चुब सकता है आपकी कल्पना कहती है कि आप औस आउधान हो सकते हैं पर अंतु कोई बात नहीं आपके कल्पना ये कहे कि आपके लिए यात्रा असंभव होगी तो आप गिरेंगे और मर जाएंगे ठीक है कोई बात नहीं कितनी भी कठिनाई के साथ आप इसका प्रियत्न करें किन्तु यदि आप एक बर ऐसे कल्पना कर लेगी आप इसे नहीं कर सकते तो आप इसे करें लेकिन नहीं कर पाएंगे और वो पट्टे के उपर की जाने वाली छोटी से दूरी आपके लिए असंभव हो जाएगी इच्छा सकती कितनी भी क्यों ना हो ये आपको सुरक्षित पार नहीं करने देगी फिर भी येदि पट्टा जमीन पर होता तो आप बिना किसे हिच की चाहट के इस दूरी को पार कर सकते थे जो इस मामले में इस तरह से जीच जाती है इच्छा सकती अथ्वा फिर से कल्पना येदि आप कल्पना करेगी आप दोनों घरों के बीच रखे गए पट्टे के उपर चल सकती है तो आप उसे सरलता से कर सकती है इसका कोई प्रभाव नहीं पढ़ता की हवा चल रही है या लठा हिल भी रहा है जब तक की आप ये कल्पना रखे की आप इसे सुरक्षित रूप से पार कर सकती है लोग बंधेवे रसों के उपर चलती है सायद वे इन पर एक साइकल से भी चल सकते है परन्तु कोई भी इच्छा सकती उनसे ऐसा नहीं करा सकती ये केवल कल्पना ही है जो करा सकती है ये एक दुर्भागिसाली चीज है कि हम इसे कल्पना कहते है क्योंकि विशीश रूप से पश्चिम में ये चीज अद्भुत लगती है कुछ औविस पस्निय भी लगती है परन्तु फिर भी इस प्रित्वी के उपर कल्पना एक भयानक अजनबी ताकत है कल्पना ही किसी व्यक्ति को ये सोचने के लिए कह सकती है कि वह प्यार में है इस प्रकार प्यार एक दूसरा मजबूत बल बन जाता है हमें इसे नियंत्रित कल्पना कहना चाहिए हम इसे चाहें कुछ भी कहे हमें हमीसा ध्यान रखना चाहिए कल्पना और इच्छा के किसी भी युद्ध में ये किवल कल्पना ही जो हमीशा जीतती है पूरो में हम इच्छा सकती के सम्मंध में बिलकुल परिशान नहीं होते विचार नहीं करते क्योंकि इच्छा सकती एक फंदा है एक जाल है जो मनुश्य को पृत्वी से बांध कर रखता है हम नियंत्रित कल्पना के उपर भरोसा करती है और इससे परिनाम प्राप्त करती है यदि आप किसी दंध चिकित्सक के पास दांध उखडवानी जाएं आप एक भै की कल्पना करती है जो आपके पृतिक्षा कर रहा है एक भैंकर पीड़ा आप दांध उखड़ने के प्रतीक चरन की कल्पना करें सैद सुई का चुभाया जाना अथवा अंदर सुई लगाने जाने के बाद निश्चितक का जटका तब दंध चिकित्सक द्वारा की गई जाज आप अपने बेहोस होने की या चीखने की या रग्त स्राव होने के बाद मर जाने की या कुछ वैसे ही कल्पना करें सब बकवास वास्तों में आपके लिए ये एकदम वास्तपिक होगा जैसे ही आप कुर्शी पर बैठेंगे आपको बहुत तीजदर्द होगा जो पूर्न रूप से अनावश्चक है ये कल्पना का एक उधारन है जिसे गलत ढंग से इस्तमाल किया गया ये नियंतरित कल्पना नहीं है ये स्वतंतर घूमती हुई कल्पना है और किसी भी व्यक्ति को इसे अपने अंदर आने के इजाज़त नहीं देनी चाहिए औरतों को बच्चे के प्रसों के समय होने वाले खद्रे और दर्द की दुखवरी कहानिया सुनाई जाएंगी जन्म के समय पर होने वाली माता को उन आने वाले तमाम कस्टों के बारे में जो उसको स्वयम को तनाव गरस्त कर देंगे उसको कड़ा बना देंगे ताकि वो दर्द की टीज के अनुभव कर सके ये उसे समझा देता है कि जो कुछ उसने कल्पना में सोचा वो पूरा सही था या कि बच्चे को जन्म देना एक कष्ट साधिकार्य है इसलिए वो और अधिक तनाव में आ जाती है जिससे उसे दुबारा फिर दर्द होता है और अन्त भी उसे एक जबर्जस्त भयानक समय गुजारना पड़ता है पर अन्तो पूरो में ऐसा नहीं है लोग सूशते हैं कि बच्चे को जन्म देना आसान है और दर्द रही थै इसलिए ऐसा है भी पूरो में औरतों को बच्चे पैदा होती है और सायद कुछ घंटो बाद ही वे अपने घर के कामों में विव्यस्त हो जाती हैं क्योंकि वे जानती हैं कि कल्पना को किस प्रकार नियंत्रित किया जाए आपनी मस्तिस की धुलाई के संबंध में सुना होगा यानि ब्रेनवासिंग जो कि जापानियों और रूसियों द्वारा उप्योग में लाई जाती थी ये किसी की कल्पना के उपर लूटने जैसा कार्य है और दूसरे आदमी को ये दूसरी चीजे सोचना कल्पना कराना जिसे की पकड़ कराने वाला आपसे कल्पना कराना चाहता है ये पकड़ने वाले के दूआरा पकड़े जाने वाले व्यक्ति के उपर उसकी कल्पना के नियंतरन का एक तरीका है ताकि वह उन सब बातों को स्विकार कर ले जिनका स्विकार करना सैद उस बंदी के जीवन के मूले के वराबर हो सकता है नियंतरत कल्पना इस सब को हटा देती है क्योंकि सिकार जिसका मस्तस्क साफ किया जाता है अथवा जिसको कस्ट भी दिये जाते हैं कोई दूसरी चीज बदले में सोच सकता है और तब ये कटू अनभो साहिद इतना बड़ा नहीं होता निश्चिती सिकार इसके अधिन तो नहीं होता क्या आप कस्ट अनभो करने के विधी को जानते हैं चली हम आपकी उंगली में एक पिंच चुभाते हैं ठीक है हम सुई की नूँ आपके मांस के उपर रखते हैं और ठीक उश्चन जब सुई आपकी खाल में अंदर घुसेगी अनभो होने वारे छोटे से के लिए प्रतिक्षा करते हैं और मांस में हलकी सी खून की धारा बाहर निकल करके आएगी हम आपके सारी सक्तियों को उस बिंदो की परिक्षा करने के लिए यहां केंद्रिभुत कर दे यदि हमारे पैर में दर्द हो तो हम उंगली में सुई चुभाने के इस पूरे तरीक को भूल जाएंगे हम अपनी पूरी कल्पना को अपनी उंगली पर और उस पिन की नोग के उपर बना कर रखते हैं सब को छोड़कर हम उस दर्द की कल्पना करते हैं जो यह पैदा करेगी परंतो पूरो वाले प्रसिक्षित लोग ऐसा नहीं करेंगे वह अपनी उंगली के आसपास नहीं घुमता है और नहीं सुई चुभाने की उस क्रिया को जो इसके बाद आती है वह अपनी कल्पना को नियंत्रित कल्पना को नस्ट कर देता है पूरे सरीर के उपर ताकि दर्द जो वास्तों में उंगली में हुआ पूरे सरीर में फैल जाए और इस प्रकार ए ऐसी बात में ये बिलकुल नहीं महसूस होता ये नियंत्रित कल्पना है मैंने ऐसे लोगों को देखा है जिनके अंदर बंदूग के बूनट खुसाए गए हैं वे ना तो बेहूस हुई नहीं चिलनाएं क्योंकि वे जानते थे कि संगीन की नुख उनकी और आ रही थी और कि उस समय कुछ और ही सूच रहे थे फिर्शे नियंत्रित कल्पना और इस प्रकार दर्द एक स्थान पर केंद्री भूत होने के बज़ाए सरीर के पूरे छेत्र के उपर फैल गया ताकि सिकार उस बंदूग की नुख के घुशने के दर्द को सहने से बच गया हिपनोटीजम कल्पना का दूसरा अच्छा उधारन है इसमें जिस व्यक्ति को सम्मुहित किया जाता है वो अपनी सारी कल्पनाओं को उस व्यक्ति को दे देता है जो उसको सम्मुहित कर रहा है सम्मुहित होने वाला व्यक्ति कल्पना करता है कि वो दूसरे सम्मुहित करने वाले व्यक्ति के सामने कमजोर है जुका हुआ है परास्थ है वो कल्पना करता है कि उसे नीद आती जा रही है कि वो सम्मुहित करने वाले व्यक्ति के प्रभाव में आता जा रहा है इसलिए यदि समुहन करता प्रियापत रूप से पीछे पढ़ने वाला हो और मरीज की कलपना को संतुस्ट कर सके तो वह मरीज समर्पन कर देता है और आसानी से समुहन करने वाले के निर्देशों के बस में हो जाता है और ये सब यहां करना है उसी तरीके से जैसे कोई व्यक्ति स्वास्वा मुहन में जाता है वया महसूस करता है कि वो स्वैम के प्रभावों में आता जा रहा है इस प्रकार वो अपने स्वैम के विरिहद आत्मा के नियंतरन में आ जाता है कल्पना वास्तों में सभी विश्वास के इरादों की जड़ है लोग इसे पैदा करते हैं और पैदा करते हैं और कल्पना करते हैं कि यदि वी अमुक अमुक इस्थान की यात्रा करेंगे अथवा अमुक अमुक व्यक्ति के द्वारा उपचारित किये जाएंगे तो वे तुरंत ही उस इस्थान पर उपचारित हो जाएंगे उनकी कल्पना इस मामले में वास्तों में सरीर को आग्या देती है इसलिए इलाज प्रभावित होता है और वह इलाज इस्थाई होता है वहां तक जहां तक की कल्पना अपने आदीसों को बनाए रखती है वहां तक जहां तक की कल्पना में कोई दूसरा संदी अंदर नहीं घुज़ता ठीक एक छोटा सा घरीलो उदारन और क्योंकि ये नियंत्रित कल्पना का प्रकरण उन आवश्चक महत्वपून चीजों में से है जिसे कि आप हमीशा समझ सकते हैं नियंत्रित कल्पना का आसर हो सकता है सफलता और असफलता के बीच अंतर स्वास्त और बीमारियों के बीच अंतर परंतु ऐसा है क्या आपने कभी एकदम सीधी खुली सडक के उपर साइकल पर सवारी की है और अचानक ही आपने साइड अपने पहिये से कुछ फूट के दूरी पर आगे ही सामने एक बड़ा सा पत्थर देखा आपने सोचा होगा ओ, मैं उसे बचा नहीं सकता और निश्चित रूप से प्रियाप्त रूप से ऐसा नहीं कर सके होंगे आपका अगला पहिया डगमकाएगा और आप कितनी भी प्रत्न क्यों ना करें आप सीधे ही निश्चित रूप से पत्थर में जा भिडेंगे ठीक वैसे ही जैसे कि लुहा चुम्बक की और आकरशित किया जाता है इच्छा सकती कितनी भी क्यों ना हो आपको इस पत्थर से बचा नहीं सकती फिर भी यदि आप कल्पना करेगी आप उसे बचा सकते थे तो बचाए आप निश्चित रूप से ऐसा कर पाएंगे इस अत्यंत महत्यपूर नियम को याद रखे क्योंकि ये आपके सभी कामों में अंतर पैदा कर सकता है यदि आप अपने से कुछ करने के लगतार इच्छा करते रहे जबकि कल्पना इसका विरूद करती हो तो आपको अवसाद तनाव उत्पन हो जाएगा जो की पास्तों में अनेक मांसिक बिमारियों का कारण है आज की अवस्थाओं में परिसानिया बहुत अधिक है और कोई भी व्यक्ती उसे नियंत्रित करने के बज़ाए अपनी इच्छा सक्ती को उस पर लगाते अपनी कल्पना को दबाने के कुशिस करता है ऐसे में विचार में अंतर्दवन्द पैदा होता है और अंत में अवसाद उत्पन्न हो जाता है वह आदमी विच्छिप्त भी हो सकता है और पागल भी हो सकता है ऐसे बिमारों से जिन्होंने ऐसा कुछ करना चाहा परन्तु उनकी कल्पना कुछ दूसरा ही सोच रही थी पागल खाने पूरी तरह से भरे हुए हैं और फिर भी किसी आदमे के लिए वास्तों में नियंतृत कल्पना करना और इसका प्रभावसील होना एक साधारन मामला है ये uiकल्पना ही है नियंतृत कल्पना जो किसे वैकती को उचे पहाडों पर चठने के लिए या किसी तेज रफ़तार वाले हवाई जाज के उपर उड़ने के लिए और पुराने कीरती मानों को तोड़ने के लिए और इनमे से कोई भी कमाल दिखाने के लिए जो हमने अभी पड़े हैं योग्य बनाती है कोई व्यक्ति सूचता है कि मैं इसे कर सकता हूँ और उसे कर सकता हूँ और वह कर सकता है वो किसी व्यक्ति से बात करने की कर्पना कर सकता है और वास्तों में करता है और वो कुछ काम करने की इच्छा करता है उसका आस्य पूरी तरह से सफल होने में है इसलिए उसका अर्थ उसकी पूरी सफलता में है इसलिए यदि आप अपनी रास्ते को आसान बनाना चाहते हैं ठीक उसी प्रकार से जैसे कि पूर्व के लोग करते हैं तो अपनी इच्छा सक्ति के बारे में भोल जाएं ये वास्तों में एक फंदा मात्र और माया है केवल नियंतरित कल्पना को याद रखें आप जो सोचेंगे वैसा होगा कल्पना और विश्वास क्या दोनों एक ही नहीं है अगर आप इस ओडियो को यहां तक सुन रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि कही ना कही आपके अंदर बहुत जिग्यासा है कुछ खोजनी की, कुछ नया जानने की तो मैं आपको बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग तो बहुत पहले ही साथ 10 मिनट, 15 मिनट में ही वीडियो को छोड़ दिये होंगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस पुस्तक का आधा ही इस ओडियो बुक में यहाँ पे दिया गया है जैसा कि आप देख सकते हैं कि अध्याए एक, दो, तीन, चार, पांच में क्या क्या दिया गया है तो अगर ये वीडियो करीबन पांच से छे लाख लोग पसंद करते हैं अगर उन तक पहुँचता है तो फिर मैं आगी के भी पार्ट बना दूँगा यानि नेक्स्ट पार्ट में फिर मैं पूरा कंप्लीट बुक बना दूँगा और अगर आप लोगों को पसंद नहीं आता है तो फिर मेरा बनाना तो व्यर्थ ही है तो अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज और भी लोगों से सेर कीजिए, अगर उन्हें पसंद आएगा, तो मैं बहुत जल्द ही complete audiobook बना दूँगा, एक और प्राथना है आप लोगों से कि, जो भी आप वीडियो मेरा देखते हैं, प्लीज इसको like कीजिए, क्योंकि like करेंगे न, तो YouTube के algorithm में कहीं न कहीं, जो भी यहाँ पर वीडियो सें संतों के बारे में उसको promote किया जाएगा, तो बस एक छोटा साब से विनम रनिवेदन है, और आपके सहयोग और प्यार के लिए, मैं आप सबों को बहुत बहुत प्रणाम करता हूँ, डिस्कुप्शन में भी कुछ लिंक दिए गया है, अगर आप हमें सहयोग करना चाहते हैं किसी भी तरीके से, तो हमारा WhatsApp नमबर है, आप वहाँ से भी हमसे contact कर सकते हैं, बहुत बहुत प्रणाम,